Hello everyone, myself Kamlesh Chaudhary, team physics CLC Sikar। आज हम JEE ADVANCED 2023 का फिजिक्स का PAPER 1 जो है वो अभी डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके अंदर चार सेक्शन है PAPER 1 के अंदर। जिसका पहला जो सेक्शन है इसके अंदर वन और मोर देन वन करेक्ट के क्वेश्चन है। तीन इसके अंदर क्वेश्चन है फर्स्ट सेक्शन के अंदर, जिसके अंदर जो फर्स्ट क्वेश्चन है अपना वो क्वेश्चन दे रखा है कि एक स्लाइड जो है फ्रिक्शनलेस कर्व सरफेस दे रखा है और जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है लोअर एंड वो हॉरिजॉन्टल है इसका, और एक सरफेस एक बिल्डिंग की जिसकी हाइट थ्री एच है ग्राउंड से उसके ऊपर फिक्स है, और डायग्राम ये रहा, तो एच हाइट पर ये फिक्स है। यहाँ से ये एक ऑब्जेक्ट जो है, एक बॉल जो है उसको रिलीज कर दिया, यहाँ पे जब आ रहा है तो बॉल का वेलोसिटी दे दिया यू नॉट एक्स, और ये आगे जाके डी डिस्टेंस पे ये यहाँ पे जाके टकरा रहा है ग्राउंड से। ग्राउंड से टकराने के बाद ये भी वेलोसिटी से बाउंस हुआ और एच वन हाइट तक गया। ठीक, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी कंसीडर करना है और जो सरफेस के साथ कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन है वो one by root three consider करना है। तो कौन से कौन से ऑप्शन करेक्ट है वो पूछा हुआ है। तो देखो किन किन के लिए पूछा हुआ है, इसमें पहले पूछा हुआ है यू नॉट के लिए। यू नॉट मीन्स यहाँ पे वेलोसिटी ये कितनी है, तो इस वेलोसिटी को कैलकुलेट करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं कि इस वाले पॉइंट से रिलीज किया, यहां से यहां तक जब आ रहा है फ्रिक्शनलेस सरफेस है, फ्रिक्शनलेस सरफेस अगर है तो यहां से यहां तक हम वर्क एनर्जी थ्योरम या एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकते हैं, तो उससे यहां की वेलोसिटी निकाल लेंगे एनर्जी कंजर्वेशन से, M G H change in kinetic energy से। फिर उसके बाद अगले पार्ट के लिए या इससे अगले पार्ट के लिए यहां से जब बॉल आगे की ओर जाएगा तो ये एक तरह से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल हो गया इसका। अब इस हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल के अंदर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो चेंज होगी नहीं, तो थ्रू आउट इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सेम है। वर्टिकल में एक्सेलरेशन जी है, इससे हम ये निकाल सकते हैं कि कितना डिस्टेंस जाएगा, रेंज, हॉरिजॉन्टल रेंज का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, r equals to u root of two h upon g. और यहाँ पे वेलोसिटी निकाल सकते हैं वर्टिकल में कितनी होगी, तो वर्टिकल में वेलोसिटी फिर से एम जी एच करके हम निकाल सकते हैं, तो ये वेलोसिटी आ जाएगी root two g h vertical में, और एच मतलब कितनी हाइट से ये नीचे की ओर आ रहा है। तो कोलिजन से जस्ट पहले वेलोसिटी अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर जस्ट आफ्टर कोलिजन, कोलिजन अगर ये बोल रखा है इलास्टिक कोलिजन है, elastic collision sorry coefficient of restitution given है, तो कोएफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन गिवन है तो जो वर्टिकल में वेलोसिटी नॉर्मल के अलोंग जो वेलोसिटी है वापस रिबाउंड होगा तो ई टाइम्स वेलोसिटी इसकी हो जाती है, तो उससे हम रिबाउंड होने के बाद वाली वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो रिबाउंड होने के बाद वाली वेलोसिटी वर्टिकल में कैलकुलेट कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल एज इट इज है उससे वेलोसिटी निकालेंगे, एंगल थीटा निकालेंगे तो यहाँ पे वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल वाली चेंज होगी नहीं, वर्टिकल वेलोसिटी कैलकुलेट कर लेंगे तो उससे थीटा की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर अगले पार्ट में बोल रखा है कि यहाँ पे डी और एच वन का रेशियो क्या है, तो इस अगले प्रोजेक्टाइल की, अगले प्रोजेक्टाइल की मैक्सिमम हाइट निकाल सकते हैं अपन, ऑब्लिक प्रोजेक्टाइल, जिसको हम एच को बोल सकते हैं two, sorry U Y square upon two g के बराबर, यहां से कैलकुलेट कर सकते हैं। और डी ये डिस्टेंस इस वाले प्रोजेक्टाइल की रेंज थी, तो इस तरह से हम ये वैल्यूज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखें कैलकुलेशन इसका, इसमें सबसे पहले अपन ने क्या किया, इसके अंदर एनर्जी कंजर्वेशन लगाया, ये यहाँ से यहाँ तक का जो पार्ट था एनर्जी कंजर्वेशन लगाया, M G H equals to half M V square, उससे यहाँ की वेलोसिटी अपनी आ गई root two G H x. First option अपना यही था, तो फर्स्ट ऑप्शन अपना करेक्ट इससे हो जाता है। फिर वेलोसिटी बिफोर कोलिजन यहां से आगे गया इस वाले पॉइंट पे, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो चेंज होगी नहीं, horizontal velocity as it is, और वर्टिकल में वेलोसिटी हो जाएगी under root two G H से, एच हाइट से ड्रॉप हो रहा है एक तरह से, वर्टिकल वेलोसिटी जीरो थी, तो यहां वाली वेलोसिटी आ गई रूट टू जी एच। तो ओवरऑल वेलोसिटी आ गई इसकी, एक्स में वेलोसिटी हो गई ये यू एक्स, वाई में वेलोसिटी हो गई यू वाई। अब इससे एंगल निकालें कि कितने एंगल पे वेलोसिटी आ रही है, तो रिजल्टेंट वेलोसिटी का एक्स से एंगल निकालना है, तो tan theta equals to vertical velocity upon horizontal velocity, vertical velocity ये रही, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी, तो इससे एंगल की वैल्यू 60 डिग्री अपनी आ जाती है। ठीक, तो दूसरा पार्ट, तीसरा ऑप्शन ये दे रखा है अपन को, थर्ड ऑप्शन ये हो जाता है, तो ये अपना फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। फिर पूछा हुआ है कि वेलोसिटी जस्ट आफ्टर कोलिजन, तो after collision horizontal velocity change होगी नहीं, एज इट इज रहेगी। वर्टिकल वेलोसिटी ई टाइम्स हो जाएगी, अपवर्ड होगी, तो vertical velocity E times one by root three दे रखा है ई की वैल्यू, और ये वर्टिकल वेलोसिटी यहां से थी कोलिजन से जस्ट पहले, तो root two G H vertical velocity भी हो गई इसकी। तो आफ्टर कोलिजन इसकी vertical velocity root two G H और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी रूट टू जी एच हो जाती है। ठीक है, तो जो वेलोसिटी है उसको अगर देखोगे नेट वेलोसिटी ये हो गई कुछ कंपोनेंट एक्स में और एक कंपोनेंट जेड के अंदर है। तो जो अपना सेकंड ऑप्शन है बी, सेकंड ऑप्शन में देखोगे तो एक्स कंपोनेंट दे रखा है माइनस जेड दे रखा है, जबकि वेलोसिटी ऊपर की ओर होगी, इसलिए सेकंड ऑप्शन अपना गलत हो जाता है। फिर डी, डी के अंदर पूछा हुआ है इसमें डी और एच का रेशियो, तो देखें डी की वैल्यू, डी क्या था इस प्रोजेक्टाइल के अंदर रेंज, हॉरिजॉन्टल रेंज, तो हॉरिजॉन्टल रेंज बोल सकते हैं U under root two H upon G, U under root two H upon G, U की वैल्यू थी under root two G H, और upon H one, H one की वैल्यू हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। एच वन मतलब अगले प्रोजेक्टाइल में कितनी हाइट तक जाएगा, तो अगले प्रोजेक्टाइल की हाइट हो गई वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन टू जी, तो यहाँ पे वर्टिकल वेलोसिटी इसकी थी, यहाँ से आई थी ये vertical velocity root two G H, तो V square upon two G से ये हाइट एच आ गई, ये एच हाइट तक आगे और जाएगा, और हॉरिजॉन्टल रेंज जो है वो इस वैल्यू से हॉरिजॉन्टल रेंज की वैल्यू अपनी आ जाती है, ये रूट ट्वेल्व इंटू एच के बराबर, तो डी बाई एच का रेशियो अपना टू रूट टू के बराबर आ जाता है। तो ये अपना ऑप्शन था फोर्थ, तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन अपने करेक्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में एक प्लेन पोलराइज ब्लू लाइट जो है वो इंसिडेंट हो रही है एक प्रिज्म पे, और रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है यहाँ पे सरफेस ऑफ प्रिज्म से, इस वाली सरफेस पे जब लाइट इंसिडेंट हो रही है तो यहाँ से रिफ्लेक्शन को नेग्लेक्ट करने के लिए बोला हुआ है, या रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है ये बोला हुआ है यहाँ पे।
और एंगल ऑफ डेविएशन जो है वो यहाँ पे 60 डिग्री है। तो angle of minimum deviation red light के करस्पॉन्डिंग इस दूसरे पोर्शन में, सेम प्रिज्म है, दूसरी कंडीशन में इसके अंदर डेविएशन आ रखा है अपना 30 minimum. Refractive index of prism blue light के लिए ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रूट थ्री अपना गिवन है। तो कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है वो पूछा हुआ है। तो देखते हैं क्या क्या ऑप्शन बोल रखे हैं कि ब्लू लाइट जो है वो पोलराइज है प्लेन ऑफ इंसिडेंस के अकॉर्डिंग। तो देखो अगर पोलराइज्ड लाइट आ रही है तो रिफ्लेक्टेड लाइट के लिए बोल रखा है कि वो एब्सेंट है, नहीं मिल रही है। तो अगर ये नॉन पोलराइज्ड लाइट होती और ये जो एंगल है ये ब्रूस्टर्स अगर एंगल अगर होता तो जो रिफ्लेक्टेड लाइट होती वो प्लेन ऑफ इंसिडेंस के परपेंडिकुलर प्लेन में पोलराइज्ड होती। दोबारा सुनना, यहां पे ये अगर नॉन पोलराइज्ड लाइट है तो ब्रूस्टर्स एंगल पे अगर ये angle incident, angle of incidence है तो रिफ्लेक्टेड लाइट कंप्लीटली पोलराइज्ड होती है और प्लेन ऑफ पोलराइजेशन इसके परपेंडिकुलर होता। लेकिन अब यहां पे क्या बोल रखा है कि जो लाइट आ रही है वो खुद पोलराइज्ड आ रही है और इस प्लेन के अंदर आ रही है प्लेन ऑफ इंसिडेंस के अकॉर्डिंग। इसका मतलब ये होगा कि जो प्लेन ऑफ इंसिडेंस है उसी के अकॉर्डिंग लाइट जा सकती है, तो दूसरे प्लेन में तो लाइट है ही नहीं। तो इसलिए रिफ्लेक्टेड लाइट एब्जॉर्ब या कंप्लीट, नो रिफ्लेक्शन की कंडीशन तभी आएगी जब angle of incidence Brewster's angle के बराबर है। और ब्रूस्टर्स एंगल की कंडीशन क्या है कि एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन और एंगल और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों का सम 90 डिग्री के बराबर आता है। तो ये कंडीशन एक यहां से निकल के अपने पास आएगी, ठीक है। इस कंडीशन को यूज करेंगे अपन। इस कंडीशन को यूज करते हुए यहां पे एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालेंगे। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है, angle of refraction R one first surface पे कैलकुलेट करेंगे। आई पता है, आर वन पता है, तो फर्स्ट डेविएशन कैलकुलेट कर लेंगे। सेम ऐसे ही सेकंड सरफेस पे, सेकंड सरफेस पे angle of emergence E, angle of incidence R two, ये कंसीडर करेंगे तो यहां से सेकंड डेविएशन आएगा और दोनों डेविएशन से टोटल डेविएशन 60 है। तो इसको हम डेविएशन को यूज करते हुए कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे ए की वैल्यू कितनी है, प्रिज्म एंगल कितना है, ठीक है। तो ये अपना पहला पार्ट रहेगा। फिर और क्या क्या पूछा हुआ है, प्रिज्म एंगल, तो प्रिज्म एंगल कैलकुलेट करेंगे इस कैलकुलेशन से अपन। फिर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड के करस्पॉन्डिंग कितना वो कैलकुलेट करना है, और फाइनली जो रे इमर्ज हो रही है वो 60 डिग्री पे इमर्ज हो रही है, ये प्रूव करना है। तो देखें पहला पोर्शन तो यही हो गया कि यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है वो ब्रूस्टर्स एंगल है, उसके करस्पॉन्डिंग एंगल ऑफ इंसिडेंस या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, ये दोनों मिला के 90 डिग्री है, परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे के। तो ये लाइट एब्सेंट हो गई, ये कंडीशन तभी है जब आई की प्लस आर 90 डिग्री हो, तो वहां से आ जाता है Snell's law mu one sine I equals to mu two sine R, और आर की वैल्यू है 90 माइनस आई के बराबर। तो इससे ये वैल्यू आ जाती है tan I equals to mu. तो tan I equals to mu अपन ने यूज किया और tan I equals to mu के करस्पॉन्डिंग म्यू की वैल्यू अपन को गिवन है रूट थ्री, तो इससे अपन एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं 60 डिग्री। तो पहले प्रिज्म पे एंगल ऑफ इंसिडेंस की वैल्यू आ गई 60।
ये 60 आ गया तो mu one sine I mu two sine R, Snell's law लगा दिया, तो यहाँ पे ये 60 डिग्री, तो इस आर वन की वैल्यू आ गई यहाँ से 30 डिग्री, ठीक, स्नेल्स लॉ से आर वन थर्टी आ गया, पहले से डेविएशन हो गया आई माइनस ई थर्टी, और दूसरे से डेविएशन होगा इस तरह से आर टू माइनस ई ज्यादा है तो ई माइनस आर टू दूसरे से डेविएशन होगा, और दोनों से डेविएशन मिला के 60 डिग्री है, तो पहले से डेविएशन हुआ 30, तो दूसरे से भी डेविएशन 30 हुआ, तो दूसरे से भी डेविएशन 30 होने का मतलब मैं बोल सकता हूँ बिल्कुल सिमेट्रिक है, ये सिमेट्रिक है तो ये 60 है तो ये 60 आया होगा, या दूसरे पे भी स्नेल्स लॉ लगा के फिर सॉल्व कर सकते हैं, या सिमेट्री सीधा यूज कर सकते हैं, 60 है 60 पे जाएगा, ये 30 है ये 30 होगा, तभी डेविएशन की जो वैल्यू है 60 आ सकती है, दोनों से 30 30 बोलते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि ई की वैल्यू 60 है, आर की वैल्यू 30 है। अब प्रिज्म एंगल क्या होता है, तो प्रिज्म एंगल इन दोनों एंगल का सम होता है R one plus R two, तो R one plus R two equal to prism angle जो आ गया 60 डिग्री, ठीक है। तो कौन कौन सा ऑप्शन अभी तक सेट हो गए, तो उसके करस्पॉन्डिंग पहला था कि जो ब्लू लाइट है वो प्लेन पोलराइज्ड है इंसिडेंट प्लेन ऑफ इंसिडेंस के अकॉर्डिंग, तो प्लेन ऑफ इंसिडेंस में अगर पोलराइज्ड है इसलिए रिफ्लेक्टेड लाइट नहीं मिलेगी अपन को, क्योंकि रिफ्लेक्टेड मिलती है उसके प्लेन के परपेंडिकुलर होती लाइट। तो दूसरा प्रिज्म एंगल 45 नहीं है। तीसरा रेड के करस्पॉन्डिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालेंगे, लेकिन ब्लू के करस्पॉन्डिंग ये बोल रखा है कि जो लाइट बाहर निकलेगी वो 60 डिग्री पे निकलती है, ये सही है, ये हो गया। अब ये बचता है कि यहाँ पे रेड के करस्पॉन्डिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, तो रेड में मिनिमम डेविएशन की वैल्यू हमें गिवन है 30, प्रिज्म एंगल हमने कैलकुलेट किया 60, तो मिनिमम डेविएशन की कंडीशन के टाइम पर लिखते हैं mu equals to sine A plus delta minimum by two upon sine A by two, formula use किया 60 30 बाई टू और ये वैल्यू 60, तो यहाँ से म्यू की वैल्यू अपनी रूट टू आ जाती है। तो इसके करस्पॉन्डिंग अपना जो ऑप्शन थर्ड है वो करेक्ट हो जाता है, तो ए सी और डी इसके करेक्ट ऑप्शन है। Next question, question number three, इसके अंदर एक सर्किट गिवन है जिसमें एक कैपेसिटर जो इनिशियली अनचार्ज है, की के जो है वो इनिशियली ओपन है और करंट जो है इसके अंदर वन एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है वन ओम के अंदर। अब की को क्लोज कर दिया T equals to T naught पर, तो कौन से स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो पहले मैं क्या बोल रखा है, रेजिस्टेंस की वैल्यू। तो इस रेजिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि इसमें करंट की वैल्यू गिवन है तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस और इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल रहेगा। जब तक ये ओपन है उस कंडीशन में, बाद में भी इक्वल ही रहेगा। तो पहले इनके अक्रॉस पोटेंशियल इक्वल करते हुए हम इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद जैसे ही स्विच ऑन कर दिया, स्विच ऑन करने के बाद हम कोशिश ये करेंगे कि इन सब का इक्विवेलेंट एक बैटरी और एक रेजिस्टेंस कन्वर्ट कर लें। बैटरी और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस अगर कन्वर्ट कर देंगे तो उससे ये आ जाएगा कि हमारे पास एक कैपेसिटर, एक रेजिस्टेंस, एक बैटरी, एक रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट निकाल के सिंपल हम एक आरसी सर्किट की जैसे इसको कन्वर्ट कर सकते हैं।
ठीक, जिसके अंदर करंट की वैल्यू है वो हम बोल सकते हैं I equals to maximum current e raise power minus t by tau. और चार्ज जो कैपेसिटर पे होगा जब कंप्लीटली चार्ज हो जाएगा तो इसमें से पोटेंशियल ड्रॉप जीरो, पूरा पोटेंशियल ड्रॉप इस पे आएगा, तो करंट चार्ज की वैल्यू आ जाएगी Q equals to C V के बराबर, इतनी आ जाएगी। तो ये हम कैलकुलेशन करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं। तो पहले अपन ने क्या किया, वोल्टेज जो है वो दोनों के अक्रॉस, तीनों ब्रांच के अक्रॉस इक्वल कर रहे हैं, इसके अक्रॉस, इसके अक्रॉस और इसके अक्रॉस। यहाँ पे करंट अगर हम इधर की ओर कंसीडर करेंगे तो उसके अकॉर्डिंग अपने दो आंसर मैच होंगे। दूसरी पॉसिबिलिटी भी है लेकिन दूसरे ऑप्शंस नहीं है, इसलिए केवल ये ऑप्शन लेके अपन आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर इधर की ओर वन एम्पियर करंट है तो इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस हो गया five plus I R, I R की वैल्यू वन है, सिक्स वोल्ट है, तो इसके अक्रॉस सिक्स वोल्ट, सिक्स वोल्ट ही इसके अक्रॉस है, सिक्स वोल्ट है तो वी बाई आर से इसमें करंट की वैल्यू आ जाएगी। सिक्स वोल्ट इसके अक्रॉस है, फिफ्टीन ये है तो बाकी बचा हुआ नाइन इसके अक्रॉस है, ठीक। तो इससे हम कैलकुलेशन करेंगे अगर, तो फिफ्टीन माइनस आई आर ऊपर वाले में, फाइव प्लस आई आर बीच वाले में और आई आर लास्ट वाले में, तो इससे आई वन की ये वैल्यू हो गई सिक्स, आई की वैल्यू है वन, और दूसरे ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग दूसरी वैल्यूज और पॉसिबल है, जो ऑप्शन दे रखे हैं उनके करस्पॉन्डिंग ये वैल्यूज यहाँ पे अपन बोल रहे हैं। तो ये जब सिक्स है, आई वन की वैल्यू आ जाएगी टू, और जब ये सिक्स है, ये करंट की वैल्यू टू प्लस वन थ्री आ जाएगी, तो आर की वैल्यू यहाँ से कैलकुलेट होने पर थ्री ओम अपनी आ रही है। दूसरे ऑप्शन के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यूज पॉसिबल है। अब ये तो हो गया फर्स्ट और सेकंड का, तो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन अपने करेक्ट हो गए। फिर थर्ड के लिए अपन को इक्विवेलेंट बैटरी चाहिए इसकी, तो इसकी इक्विवेलेंट बैटरी, ये रेजिस्टेंस आ गया अपना थ्री, तो इक्विवेलेंट बैटरी लिखेंगे fifteen by three plus five by one, E one R one E two R two plus zero volt की बैटरी मान ली लास्ट, रेजिस्टेंस था three, divide by one by R one plus one by R two plus one by R three, तो इससे आ जाएगा ये वैल्यू, ऊपर आ गया ये value ten divide by five by three, तो ये आ जाएगा सिक्स वोल्ट की बैटरी अपनी इक्विवेलेंट है, equivalent battery six volt. Equivalent resistance इन तीनों का मिला के जो आ जाएगा ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो गया, वन बाई आर इक्विवेलेंट तो ये आया था फाइव बाई थ्री, तो equivalent resistance three by five आ जाएगा। तो ये वैल्यूज हमें ध्यान रखनी है सिक्स वोल्ट और थ्री बाई फाइव। अब इसके करस्पॉन्डिंग वैल्यूज है यहाँ पे, तो यहाँ पर ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो आ गया वो अपना आ गया थ्री बाई फाइव, जिससे ये प्लस थ्री अपन ने उस नीचे वाले रेजिस्टेंस को और कंसीडर कर लिया, तो एक हमने बैटरी बना दी इक्विवेलेंट सिक्स, एक इसकी जगह इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ले लिया थ्री बाई फाइव, और एक यहाँ पे कैपेसिटर और एक रेजिस्टेंस है थ्री ओम। तो इस आरसी सर्किट में टाउ की वैल्यू हम कैलकुलेट कर रहे हैं, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस सीरीज की वजह से three by five plus three किया, तो ये वैल्यू आ गई एटीन बाई फाइव के बराबर, ये फाइव है, तो eighteen by five into two, two capacitance given था, तो टाउ की वैल्यू है सेवन पॉइंट टू, और ये टाउ की वैल्यू ही हमें गिवन है यहाँ पे सेवन पॉइंट टू।
और इक्विवेलेंट बैटरी, ये इक्विवेलेंट बैटरी थी अपनी 6 की, तो जो करंट की वैल्यू है I E by R equivalent, E by R equivalent, E की वैल्यू ये आ गई, आ, ये वैल्यू थी 6 बाई आर इक्विवेलेंट आ गया eighteen by five into E raise power minus T by tau, ये करंट की वैल्यू लिखी हुई है जो आ जाती है वैल्यू अपनी 0.6। फिर लास्ट में कैपेसिटर पे चार्ज कितना आएगा, तो Q equals to C V finally, तो सी वी, वी की वैल्यू 6 आई थी, तो ये 12 माइक्रोकूलम ये चार्ज फाइनली आ जाएगा। तो ये अपने सेक्शन 1 के क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट सेक्शन पे चलते हैं।
Hello everyone, myself Pramod Dhaka, team physics CLC Sikar. तो डियर, मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं JEE ADVANCED 2023 का PAPER 1, और इस पेपर में पर्टिकुलरली दो पार्ट फिजिक्स के, सेक्शन 2 और सेक्शन 4 जो है मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो बेटा इस साल का जो 2023 का पेपर है वो थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का पेपर आया है। मतलब कुछ PAPER 1 में यदि अपन बात करें पर्टिकुलरली फिजिक्स में तो क्वेश्चंस काफी आसान है, लेकिन कुछ कुछ क्वेश्चंस काफी कैलकुलेटिव भी आए हैं। होप कि आपका पेपर इस साल का काफी अच्छा हुआ होगा। तो जिन बच्चों का अच्छा हुआ है उनके लिए बहुत बहुत बधाई है बेटा, और जिन बच्चों का अच्छा नहीं हुआ है बेटा वेट नहीं करना है बहुत लंबे समय तक, वापस लौट आओ, फिर से अपनी तैयारियों में लगेंगे, फिर से अगले साल के लिए तैयार करते हैं। अब आप बहुत ज्यादा वेट करेंगे केवल समय की बर्बादी है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। हम महीने दो महीने थकान उतारेंगे, फिर उसके बाद वापस से कोचिंग ज्वाइन करेंगे। उससे बेटर है कि हम अभी से वापस से स्टार्ट हो जाएं, ताकि हम अगले साल के लिए, अगले साल का हमारा जो एडवांस का पेपर है उसे बहुत अच्छे से फेस कर सके। चलिए सर, तो सेक्शन 2 जो है, इस सेक्शन में टोटल मिलाकर अपने पास 4 क्वेश्चन हैं। इनमें हर एक क्वेश्चन के लिए सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, हर एक क्वेश्चन के लिए प्लस थ्री और माइनस वन की मार्किंग कि करेक्ट क्वेश्चन यदि आपने सोल्व किया तो प्लस थ्री मार्क्स है, और यदि क्वेश्चन आपने रॉन्ग सोल्व किया तो माइनस वन मार्क्स है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 4 से डिस्कशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 जो है वो एक रोटेशनल मोशन का क्वेश्चन है, थोड़ा सा, uh, not so easy not so tough, moderate level का सा क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन अपन क्लासरूम में भी डिस्कस करते हैं। तो क्वेश्चन में बोला गया है that a bar of mass m is equals to 1 kg and a length 0.2 meter is lying on a horizontal surface. One end of the bar is pivoted at a point about which is which it is free to rotate. A small mass m is equals to 0.1 kg. देखिए यहां पर इन दोनों के मासेस में रिलेशन दिया हुआ है। इसका मास जो दिया हुआ ना 1 kg है और इसका मास जो दिया हुआ ना 0.1 kg है। और जनरली इस टाइप के क्वेश्चंस में अपन क्या करते हैं, डाटा पुट करना बहुत जल्दी इस टाइप के क्वेश्चंस में घातक हो सकता है। तो आपको करना क्या चाहिए, जैसे ये कैपिटल एम और स्मॉल एम है, इनके मास में रिलेशन निकालें। यदि मैं इस मास को एम कहूँ ना तो कैपिटल एम के मास को अपन चूज कर सकते हैं, दैट इज टेन एम, ताकि क्वेश्चन थोड़ा सा आसान हो जाएगा। लास्ट में डाटा पुट करिए इसमें।
आगे बोला गया is moving on the same horizontal surface with 5 metre per second speed on a path perpendicular to the bar. कि path perpendicular to the bar है, उस पर 5 मीटर पर सेकंड से चल रहा है। It hits the bar at a distance L by 2 from the pivoted and returns back to the same path with speed v। मतलब गया v u speed से मान लो और वापस रिटर्न हुआ v स्पीड से, पर इसके जो लाइन ऑफ मोशन है that remains same. After this elastic collision the bar rotates with angular velocity omega. इसके बाद जो है ना बार जो है, जो रोड है अपनी, वो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रही है और हमें इस क्वेश्चन में ओमेगा और वी डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए हम थोड़ा सा बेसिक थीम इस क्वेश्चन का डिस्कस करते हैं। पहले कुछ ऐसा है कि ये हॉरिजॉन्टल सरफेस पर यहां पर अपने पास एक रोड रखा हुआ है, एक पार्टिकल है जिसका मास m है और वो इधर आ रहा है इस डायरेक्शन में u स्पीड से। ये आया, इसके साथ टकराया और कोलिजन के बाद के जो हालात हैं वो कुछ इस टाइप से हैं कि ये जो पार्टिकल है सेम पाथ पर इधर v स्पीड से रिटर्न होता है और ये जो रोड है ये एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट करता है। तो यहां पर दो चीजें हैं अपने पास, है ना। हम यहां पर जो जो अप्लाई कर सकते हैं कोलिजन के केसेस में, जनरली अपन तीन चीजें अप्लाई करते हैं। हम linear momentum conservation, angular momentum conservation and the definition of coefficient of restitution, ये तीन चीजें अप्लाई करते हैं। अब इस वाले केस में देखें तो ये इस वाले पॉइंट पे हिंज्ड है, ये इस वाले पॉइंट पे हिंज्ड है, तो एक्सटर्नल फोर्स अवेलेबल है और यदि एक्सटर्नल फोर्स अवेलेबल है ना बेटा, तो हम लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन अप्लाई नहीं कर सकते। तो दो चीजें बची, first one is angular momentum conservation और second one is definition of coefficient of restitution. तो चलिए हमने थोड़ा सा, आप लोगों का भी टाइम बचे वीडियो देखने में, बहुत ज्यादा टाइम ना लगे, इस चीज को थोड़ा सा सिस्टमेटिक ड्रॉ कर लिया है। हमने कहा पार्टिकल यहां से u स्पीड से आ रहा है और यहां से इसकी जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस L बाई टू है। तो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम की बात करेंगे तो इसका initial angular momentum M U L by two आ जाएगा। अब कोलिजन के बाद ये जो रोड है, obviously this rod will rotate in this direction, rod इस डायरेक्शन में रोटेट होती है, तो रोड का angular momentum half M L square by three, लेकिन रोड के मास को हमने क्या कहा था टेन एम, तो M L square by three into में एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा माइनस में। अब इस पार्टिकल के बारे में बात करते हैं। ये जो पार्टिकल है, पार्टिकल के पास इस डायरेक्शन में स्पीड v है, तो इसका एंगुलर मोमेंटम जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में आएगा। तो डाटा मेरे पास जो निकल कर आ रहा है वो आ रहा है M U L by two equal to one by three into ten M into में L square omega minus M V L by two. ये तो पहली चीज होगी जहां हमने एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन अप्लाई किया। दूसरी चीज जो है that one is the definition of coefficient of restitution. तो जिस पॉइंट पर कोलिजन हो रही है मैं उसको लेकर बात करता हूं। देखो ये वाले पॉइंट की कोलिजन के बाद वेलोसिटी जो है वो ओमेगा एल बाई टू होगी यदि रोड एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से रोटेट कर रही है तो। ये अपने पास ओमेगा एल बाई टू आया, पार्टिकल जो है वो इस डायरेक्शन में वी स्पीड से जा रहा है, तो speed of separation will be omega L by two plus v. This will be the speed of separation. अब यहां से speed of separation upon speed of approach, coefficient of restitution की डेफिनेशन यही होती है। रोड रेस्ट में है तो उसके लिए u माइनस जीरो और दैट वन इज वन। यहां पर अपने पास दो इक्वेशंस बन रही हैं, यदि अपन इन दोनों इक्वेशंस को इक्वेट करके कैलकुलेट करेंगे तो स्पीड v की वैल्यू जो है that value comes as 4.3 और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा जो निकल के आती है that comes as 6.98 radian per second. So यदि इसके अकॉर्डिंग अपन क्वेश्चन को लेकर बात करें तो option A is the correct answer. Angular velocity is 6.98 and the speed of particle is 4.30 meter per second. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें। The next one is question number 5। Question number 5 में बोला गया है that a container has a base 50 into 5, ठीक है, ये कंटेनर है, इसका बेस है 50 इधर और 5 इधर, और हाइट दी हुई है 50 centimetre as shown in the figure. It has two parallel electrically conducting walls, each of area 50 into 50. यहां पर एक इलेक्ट्रिक प्लेट है, दूसरी इसके साइड में इधर पैरेलल एक इलेक्ट्रिक प्लेट है, जिनकी ये वाली विड्थ तो 50 है और ये वाली जो हाइट है that one is also 50। The remaining walls of the container are thin and non conducting. ठीक है, इसकी जो अगली वॉल्स हैं, ये वाली जो वॉल्स हैं, इनके बारे में ये बोला गया कि ये जो वॉल्स हैं ये नॉन कंडक्टिंग वॉल्स हैं। ठीक है, the container is being filled with a liquid of dielectric constant 3। इस कंटेनर को हमने फिल किया है दिस लिक्विड से, उस लिक्विड का डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो है वो 3 है, और इसे इस डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट से जो फिल किया जा रहा है वो यूनिफॉर्म रेट पर किया जा रहा है at a uniform rate of 250 centimetre cube per second. What is the value of capacitance of container after 10 second? 10 second के बाद इस कंटेनर का जो कैपेसिटेंस होगा उस कैपेसिटेंस की वैल्यू कैलकुलेट करके बतलानी। परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस की वैल्यू देखो, जनरली ये वाली वैल्यू 8.85 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व होती है। अगले ने कैलकुलेशन थोड़ी सी आसान करने के लिए ये वाला डाटा 9 इंटू टेन की power minus twelve coulomb square per newton metre square लिया। The effects of non conducting walls on the capacitance are negligible. Non conducting walls के इफेक्ट के बारे में हमें कोई डिस्कशन नहीं करना है, उनको नेग्लिजिबल मानना है। चलिए तो सबसे पहले बेसिक आइडिया लेते हैं क्वेश्चन के पीछे। जैसे ये इस साइड में कैपेसिटर है और इधर हमने क्या किया है, बेस से कुछ लिक्विड फिल करना शुरू किया और किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट तक मान लो लिक्विड जो है ना वो इस वाले एरिया में फिल हो गया। अब ये इस वाले एरिया में फिल हुआ तो यहां पर अपने पास दो टाइप के कैपेसिटर हो गए और ये जो दोनों कैपेसिटर्स हैं, एक तो ये जो अपर पार्ट वाला कैपेसिटर है ये वाला, और एक ये जो लोअर पार्ट वाला कैपेसिटर है ये वाला। इसके कैपेसिटेंस को मैं लेट सपोज C1 कहता हूं और इसके कैपेसिटेंस को लेट सपोज मैं C2 कहता हूं।
तो ये दोनों जो है ये पैरेलल कॉम्बिनेशन में हो गए। अच्छा, दूसरा, यदि मैं इस वाली हाइट को एल कहूं, वाई कहूंगा, मान लो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर एच कह दो, वाई कह दो, तो इधर जो डाटा बचेगा ये वाला डाटा मेरे पास एल माइनस वाई का बचेगा। अब दूसरा प्लेट कुछ इस टाइप से है, यदि प्लेट कुछ इस टाइप से है तो ये वाला जो पार्ट है डाइलेक्ट्रिक का, ये वाला, इस वाले पार्ट का एरिया जो होगा that will be height into this width, ये एल के इक्वल है, और ये अपने पास दोनों के बीच का सेपरेशन जो कि 5 सेंटीमीटर के इक्वल गिवन है। तो ये तो इसका हुआ बेसिक आइडिया। अब अपने को क्वेश्चन में पर्टिकुलरली बोला गया कि 250 सेंटीमीटर के ऊपर सेकंड से भरा जा रहा है और हम 10 सेकंड बाद बात कर रहे हैं। 10 सेकंड बाद बात कर रहे हैं तो मैंने कहा मान लो कि ये किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट में एच हाइट तक गया, तो वहां पर देखो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट है 5, ये वाला पार्ट है 50, तो इसके बेस का एरिया हो गया 250। ये वाली हाइट यदि इसकी एच है तो लिक्विड का वॉल्यूम किसी टाइम टी पर 250 इंटू में एच के इक्वल होगा, और हमें जो फिलिंग रेट बोली गई है वो बोली गई है 250 सेंटीमीटर के ऊपर सेकंड, और हमने जो बातचीत शुरू की है वो 10 सेकंड पे शुरू की है, तो 10 सेकंड बाद जो लिक्विड फिल होगा दैट विल बी 250 इंटू 10, और यदि हाइट अपन एच बोल रहे हैं तो 250 इंटू में एच, तो हाइट जो निकल कर आई वो 10 सेंटीमीटर निकल के आई, और 10 सेंटीमीटर को यदि मैं मीटर में कन्वर्ट करूं तो 10 की पावर माइनस वन मीटर आ गया। अब जिन दो कैपेसिटर्स की मैं बात कर रहा हूं बेटा, एक कैपेसिटर जो है वो तो यहां से एच हाइट तक है, तो इसके लिए मैंने पहला कैपेसिटर जिसका capacitance K epsilon naught A into D होगा, डी इन दोनों के बीच का सेपरेशन है, दैट डाटा इज 5 सेंटीमीटर, जिसे अपन एसआई में पुट करेंगे तो ये डाटा 0.05 सेंटीमीटर जाएगा। ये L इंटू एच इसका एरिया हो गया, L तो इस टाइप से, H ये वाली हाइट, तो ये L इंटू एच हो गया। दूसरा यदि मैं ऊपर वाले कैपेसिटर के लिए बात करूं तो ये जो हाइट इसकी रिमेनिंग रह रही है that height is L minus H, तो उसके लिए कैपेसिटेंस लिखा जाएगा epsilon naught L minus H into L upon में डी। अब ये दो कैपेसिटेंस पैरेलल कॉम्बिनेशन में है तो C equivalent comes as C one plus C two. Epsilon naught की वैल्यू मैंने कहा ना पहले से कि एडजस्ट करके ऐसे दिए कि कैलकुलेशन में आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। हम इसका डाटा पुट कर देते हैं, के की वैल्यू 3 है, एप्सिलॉन नॉट पुट किया, हाइट की वैल्यू 0.1 मीटर आ रही है एंड एल इज 50 सेंटीमीटर, तो मीटर में बोलेंगे तो 0.5। सिमिलरली इस वाले में बात करेंगे, L is 0.1, L is 0.5, तो L minus H is 0.4, so this is 9 into 10 की पावर माइनस 12 इंटू में 0.4 into 0.5 divided by 0.05। तो यहां से टोटल वैल्यू की बात करें तो the total value comes as 63 picofarad. तो इस वाले क्वेश्चन में यदि मैं बात करूं तो according to this the second answer B option is the correct answer. चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, देखिए इसमें बोला गया है one mole of an ideal gas expands adiabatically from an initial state TA comma V naught to final state TF comma 5 V naught. पहला जो एक्सपेंशन हो रहा है that expansion is adiabatic expansion. Another mole of the same gas, इसी सेम गैस का एक और mole expands isothermally from different initial state. Initial state different है, TB V naught to the same final state, same final state मतलब एडियाबैटिक की फाइनल स्टेट और आइसोथर्मल की फाइनल स्टेट सेम है, TF comma five V naught. अब देखो इसमें एक चीज है ना, बच्चे यहां पर इस चीज में कंफ्यूज हुए हैं थोड़ा सा कि उन्होंने आइसोथर्मल प्रोसेस देखा, टीबी वी नोट और टीएफ फाइव वी नोट क्यों दिया हुआ है। बेटा कुछ नहीं है, टीएफ की वैल्यू जो है वो टीबी के इक्वल है, सिंपल सी बात है। अच्छा, फिर इसमें बोला गया the ratio of specific heat at constant pressure and constant volume of this gas is gamma, what is the value of TA upon TB। मतलब इसके लिए specific heat at constant pressure और कांस्टेंट वॉल्यूम, इसको अपन एडियाबैटिक कोएफिशिएंट बोलते हैं। Specific heat at constant pressure और specific heat at constant volume, इसको अपन एडियाबैटिक कोएफिशिएंट बोलते हैं। और एडियाबैटिक कोएफिशिएंट की वैल्यू अगले ने गामा दी है, मुझे TA बाई टीबी की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करके बतलानी है। बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अपन कुछ बेसिक आइडिया यदि इस क्वेश्चन के पीछे बात करें, देखो एक प्रोसेस जो है ना वो आइसो थर्मल है और एक प्रोसेस एडियाबैटिक है। यदि एडियाबैटिक है तो आइसोथर्मल के बेसिस पर तो अपन ने ये कह दिया कि भाई साहब टीएफ जो है वो टीबी के इक्वल होगा। दूसरा, एडियाबैटिक प्रोसेस की general equation P V raise to the power gamma equal to constant होता है, ठीक है। यदि मैं प्रेशर को लिखना चाहूं तो I can write it like mu R T upon V into में वी की power gamma equal to constant, तो we can write it T V की power gamma minus one equal to constant. अपन इसको कुछ इस टाइप से लिख सकते हैं प्रोसेस की इक्वेशन। तो T V की power gamma minus one equal to constant, ये अपने प्रोसेस की इक्वेशन हो गई। अब देखो सिंपल सी बात है, किसी भी एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए T इनिशियल V इनिशियल की power gamma minus one equal to T final V final की पावर गामा माइनस वन। मेरे को बस इतना ही पुट करना है कि टी एफ की वैल्यू जो है वो टीबी के इक्वल है। तो यहां से TA मैंने पुट किया TA V नोट की power gamma minus one is equal to T F five V naught की पावर गामा माइनस वन। यहां से TA अपॉन टीबी की वैल्यू जो मेरे पास निकल के आ रही है that value is coming as TF की प्लेस पर टीबी पुट करो, TA upon TB V naught तो कैंसिल आउट हो गया, फाइव की पावर गामा माइनस वन बचा। तो इसमें यदि मैं बात करूं ना तो बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है ये, मान को कि मतलब केवल परोस के दिया गया है ये क्वेश्चन। इसमें एक ही बात का ध्यान देना ताकि टीएफ को टीबी के इक्वल पुट करना है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो option A is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद क्वेश्चन नंबर सेवन, ये भी एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में ये बोला गया कि दो सैटेलाइट हैं पी और क्यू, और दोनों डिफरेंट सर्कुलर ऑर्बिट्स में अर्थ के अराउंड रिवॉल्व कर रही हैं, और अर्थ की जो रेडियस है दैट इज कैपिटल आर।
The heights of P and Q from the earth surface is HP and HQ respectively. P और Q की अर्थ सरफेस से हाइट जो है HP और HQ है, जहां HP की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है कि R by three है। The accelerations of P and Q due to Earth's gravity are GP and GQ. कि P और Q जिस लोकेशंस पर है वहां पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की वैल्यू GP और GQ है, और वो कुछ इस टाइप से है कि GP और GQ का रेशियो 36/25 दिया गया और हमसे HQ पूछा गया है। यदि मैं इस क्वेश्चन के पीछे बेसिक आइडिया की बात करूं तो बेसिक आइडिया बहुत सिंपल सा है कि अर्थ सरफेस से यदि h हाइट पर मैं ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन डिस्कस करना चाहता हूं तो अर्थ सरफेस से h हाइट पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की value GM upon R plus H का होल स्क्वायर होती है। तो सैटेलाइट P के लिए इसको HP लिख देंगे और सैटेलाइट Q के लिए इसको HQ लिख देंगे, और इन दोनों का रेशियो जो दिया गया है that ratio is 36 raise to 25। तो यदि अपन उसके अकॉर्डिंग बात करें, देखिए GP अपॉन GQ लिखा है मैंने सीधा सीधा, तो GP is GM upon R plus HP का whole square and GQ is GM upon R plus HQ का होल स्क्वायर। और ये वाला रेशियो मेरे को 26 रेस टू 25, 36 रेस टू 25 गिवन है। यहां से मेरा GM तो कैंसिल आउट हो गया, ये डाटा R प्लस HQ का whole square divided by R plus HP का whole square, that raise to is 36 raise to 25, दोनों तरफ रूट ले लो तो ये आ गया R plus H Q upon R plus H P, that value is 6 raise to 5। देखिए यहां से यदि इस क्वेश्चन को सोल्व करें, 5r plus 5 H Q is equal to 6r plus 6 H P, तो 5 H Q comes as R plus 6 और HP की वैल्यू जो है वो R by 3 के इक्वल गिवन है। कैंसिल आउट हुआ 2 times R plus 2r, that comes as 3r। तो यदि मैं HQ की बात करूं तो HQ की वैल्यू जो मेरे पास निकल के आ रही है that is 3r by 5। So this is also very simple question. So according to this यदि मैं बात करूं तो जो JEE के अकॉर्डिंग गिवन क्वेश्चन है, A option is the correct answer.
Section 3, इसके अंदर टोटल 6 क्वेश्चंस है, नॉन नेगेटिव इंटीजर जिनके ऑप्शंस है। तो उसमें क्वेश्चंस देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में बोल रखा है कि एक हाइड्रोजन लाइक एटम जो है जिसका एटॉमिक नंबर Z फोटोन एमिट कर रहा है इलेक्ट्रॉन के ट्रांजिशन n इक्वल्स टू 4 से 3 में, तो इलेक्ट्रॉन 4 से 3 में आ रहा है, तो उसके करस्पॉन्डिंग अपन एनर्जी लिख सकते हैं फोटोन की। एनर्जी क्या लिखेंगे, 13.6 R sorry Z square 1 by N one square minus 1 by N two square, ये एनर्जी होगी। फोटोन वहां से आया, इतनी एनर्जी रिलीज करेगा और ये जो फोटोन है ये किसी टारगेट मेटल पे जा रहा है और उससे मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी का फोटोन 1.95 यूज हो रहा है, मतलब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट यूज किया। तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में क्या बोलते हैं कि अगर कोई फोटोन आ रहा है ई एनर्जी का, ये वाला फोटोन, ये वाला फोटोन आया तो इस फोटोन की वजह से कुछ तो उसको निकालने में एनर्जी लग गई, वर्क फंक्शन, प्लस बाकी एनर्जी इसके पास काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म में हो गई, ये बोल दिया।
अब इसमें मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, अब इसके बाद बोल रखा है कि यहाँ पे जो थ्रेशोल्ड वेवलेंथ है वो, अब थ्रेशोल्ड वेवलेंथ कहाँ वर्क फंक्शन के लिए यूज करते हैं, S C by lambda naught, तो यहाँ से वर्क फंक्शन की वैल्यू आएगी। तो पूछा है जेड की वैल्यू कितनी है, तो हम क्या कोशिश करेंगे, पहले वर्क फंक्शन निकालते हैं। फोटोन की वेवलेंथ दे रखी है, threshold wavelength, work function plus kinetic energy maximum, photon की एनर्जी जो इंसिडेंट हो रहा है उसकी, और उस फोटोन की जो एनर्जी है हाइड्रोजन लाइक एटम से बाहर आ रहा है, तो 13.6 Z square one by N one square minus one by N two square अपन यूज कर रहे हैं। तो कैलकुलेशन देखते हैं। तो अपन ने क्या किया, जो फोटोन जो इमिट हुआ उसकी एनर्जी क्या लिख सकते हैं, S C by lambda equals work function plus kinetic energy maximum, और इस एनर्जी को हम अभी ई कंसीडर कर रहे हैं, एस सी बाई लेमडा बोल दिया वर्क फंक्शन को, लेमडा नॉट की वैल्यू दे रखी है 310 नैनोमीटर और एस सी की वैल्यू गिवन है यहाँ पे 1240 इलेक्ट्रॉन वोल्ट नैनोमीटर, और काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम गिवन था, तो इससे ई की वैल्यू अपनी कैलकुलेट होकर आ रही है 5.95 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब ये फोटोन आया कहाँ से, हाइड्रोजन लाइक एटम से, तो equals to 13.6 Z square one by N one square minus one by N two square use कर रहे हैं। 4 से 3 में आया तो one by three square minus one by four square. इस कैलकुलेशन से जब हम जेड की वैल्यू निकालते हैं तो जेड 3 के इक्वल अपना आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, एक ऑप्टिकल अरेंजमेंट गिवन है जिसमें दो कॉन्केव मिरर है, एक कॉन्वेक्स लेंस है और इनका प्रिंसिपल एक्सिस कॉमन है। फोकल लेंथ इसका 10 गिवन है, रेडियस ऑफ कर्वेचर M1 और M2 का 20 और 24, मतलब फोकल लेंथ 10 और 12 गिवन है। डिस्टेंस इनके बीच की दे रखी है 20 सेंटीमीटर। एक ऑब्जेक्ट जो है वो प्लेस किया हुआ है इनके मिड पॉइंट पर S, तो distance between L and M1 N by seven है अगर, तो इमेज जो है वापस S पे कोइंसाइड हो रही है, कोई सी एक image, one of the image जो है वो कोइंसाइड हो रही है S पे, तो वैल्यू ऑफ एन बताना है कितना होगा। ठीक है, तो देखें क्या कर सकते हैं, इससे जो रेज इसकी तरफ जा रही है, फिक्स डिस्टेंस है 10, इसका फोकल लेंथ था अपना 12, तो ये इसके फोकस और पोल के बीच में हो गया ये ऑब्जेक्ट 12 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर पर रखा हुआ था, तो पीछे की ओर इमेज बनाएगा। पीछे की ओर जो इमेज बनाएगा उसकी कैलकुलेशन अगर देखें तो 1 by V plus one by U बराबर वन बाई एफ, जहाँ पे यू की वैल्यू है माइनस टेन, फोकल लेंथ है माइनस ट्वेल्व, उससे वी की वैल्यू आ जाएगी प्लस सिक्सटी। इट मीन्स ये जो इमेज है इससे जो रेज गई इसकी तरफ, उसने पहली इमेज यहां बना दी 60 पे। अब ये जब रेज रिफ्लेक्ट होके इसकी तरफ गई, लेंस की तरफ, लेंस से पास होगी, तो लेंस से पास होने पर अब इस लेंस से ये डिस्टेंस हो गई 20 प्लस 60 80, 80 सेंटीमीटर। अगर ये 80 सेंटीमीटर है तो ये लेंस इसकी इमेज बनाएगा, क्योंकि इसकी फोकल लेंथ है 10, 2F से भी पीछे रखी हुई है, तो ये इसकी image 1 by V minus one by U, इस आई वन की इमेज जो बना रहे हैं, आई फोर बोल रहे हैं इसको, 1 by V equals to one by F plus one by U के बराबर ये वैल्यू आ गई। तो वी की वैल्यू एट्टी बाई सेवन आ जाती है। एट्टी बाई सेवन मतलब इस डायरेक्शन में यहाँ पे कहीं मान लो एट्टी बाई सेवन पे इसने इमेज बना दी। अब ये पोजीशन कौन सी है, इस पे आते हैं, डिस्कस करते हैं। तो ये इसने इमेज यहाँ पे बना दी थी। अब दूसरा यहाँ से भी रेज जा रही होगी या रेज वापस रिफ्लेक्ट हो रही होगी, दोनों सिचुएशन में। ये रखा हुआ है, इससे टेन पर इसकी फोकल लेंथ है टेन, इसका मतलब ये जो रेज है ये इसके फोकस पे रखा हुआ ऑब्जेक्ट है, तो रेज जो जा रही है उसको ये पैरेलल कर देगा, पैरेलल कर देगा तो ये रेज इसके फोकस पे पास होगी, ठीक है। इसके फोकस मतलब इसका फोकस था टेन, टेन से ये पास होगी रेज, ठीक। अब क्या क्या पॉसिबिलिटी है कि अगर ये वाली इमेज और ये वाली इमेज एक ही जगह बन रही है तो ऐसे समझ के चलो कि यहाँ से कोई भी रेज आ रही थी वो यहाँ से पास हुई तो इसी पाथ को फॉलो करते हुए वापस जाएगी, यहाँ पे इमेज वापस बन जाएगी। तो अगर ये दोनों कोइंसाइड हो गई तो वापस इमेज यहीं बननी है, रेज इसी को रिट्रेस करेगी, या यहाँ से जो रेज गई वो इस पाथ को फॉलो करते हुए वापस यहीं आनी है, ठीक है, ये सिचुएशन आएगी। इसका मतलब एक ऑप्शन तो अपना ये हो सकता है कि ten plus eighty by seven ये डिस्टेंस हो जाए। दूसरा ये हो सकता है कि ये जो इमेज यहां बनी है, यहां बनने के बजाय इसी के पोल पे बन जाती, ये वाली लेंस से जो पास होकर एटी बाई सेवन पे बन रही है, ये अगर इसी के पोल पे बनती तो पोल पे बनने बनते टाइम पर क्या होता, रेज जैसी आती वैसी वापस भेज देता। तो ये रेज जैसी आ रही है वैसी वापस भेजता, तो इस लेंस के लिए एट्टी बाई सेवन पे ऑब्जेक्ट हो जाता, उसकी इमेज ये एट्टी पे बनाता और वो एट्टी इसके लिए सिक्सटी पे होता, वापस इमेज यहाँ बना देता। एक पॉसिबिलिटी। थर्ड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है कि ये जो है ये इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे होता, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे होता तो जैसी रेज आती वैसी वापस भेज देता, वैसी रेज वापस भेजता तो उसी रेज को फॉलो करते हुए अपन जाते तो वापस यहीं आते। तो यहाँ पे मल्टीपल ऑप्शंस है, उनमें से एक ऑप्शन जो है वो अपना आ जाता है n इक्वल्स टू वन फिफ्टी। अगर हम ये कंसीडर कर लेते हैं कि टेन ये जो इमेज बन रही थी ये इमेज दोनों एक जगह बन रही है, तो ten plus eighty by seven तो वन फिफ्टी बाई सेवन ही आ जाता है, और एन की वैल्यू पूछी थी तो ये अपनी वैल्यू आ जाती है वन फिफ्टी। दूसरी पॉसिबिलिटी इसी को पोल पे ले जाएंगे तो एट्टी बाई सेवन से दूसरी पॉसिबिलिटी एट्टी आ सकती है, और यही अगर इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बने ताकि रेज वापस रिट्रेस कर ले तो उससे one forty plus eighty two twenty by seven. तो मल्टीपल ऑप्शंस है, इसके अलावा पॉसिबिलिटी और हो सकती है एट्टी की, इसके अलावा और पॉसिबिलिटी है टू ट्वेंटी की, उनमें से एक ऑप्शन है one fifty. Next question number ten, इसमें एक कॉन्वेक्स लेंस जिसकी फोकल लेंथ कैलकुलेट करनी है और उसके लिए दे रखा है कि ऑब्जेक्ट जो है वो टेन प्लस माइनस पॉइंट वन पे है और रियल इमेज ट्वेंटी प्लस माइनस पॉइंट टू पे है, तो इसमें फोकल लेंथ में परसेंटेज एरर कितना है वो कैलकुलेट करना है अपन को। तो एक लेंस गिवन है जिसमें टेन पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है with error ten plus minus point one, और इसने रियल इमेज बनाया है तो इधर रियल इमेज ट्वेंटी पे बनाया होगा इसने, तो इसके करस्पॉन्डिंग फोकल लेंथ अगर इसकी कैलकुलेट करेंगे तो वन बाई वी Twenty minus one by U minus ten equals to one by F, इससे इसकी फोकल लेंथ यहाँ पे आ जाएगी अपनी, तो फोकल लेंथ की वैल्यू आ जाएगी twenty by three centimetre. Error पूछी हुई है तो एरर के लिए हम क्या कर सकते हैं, डिफरेंशिएशन का यूज करेंगे और डिफरेंशिएट करके फिर एरर कैलकुलेट की जा सकती है। तो देखते हैं, तो अपन ने पहले तो कैलकुलेट कर लिया इसका focal length one by V minus one by equals one by F से, तो फोकल लेंथ की वैल्यू आ गई ट्वेंटी बाई थ्री। फिर इस वाली इक्वेशन को डिफरेंशिएट किया, वन बाई वी स्क्वायर, वी का differentiation minus one by V square D V, one by U का differentiation minus one by U square D U, one by F का differentiation minus D F by F square, सारे माइनस कैंसिल कर दिए तो ये रिलेशन फाइनली आ गया था। अब यहाँ पे इनकी values D V means small V, जो वी में जो चेंज हुआ वो एरर पॉइंट टू की, डी यू, यू के अंदर एरर प्लस माइनस पॉइंट वन की, डी एफ, एफ के अंदर जो एरर आएगी, तो एफ को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें अगर, तो ये हो गया D V by V square minus D V by U square into F, percentage चाहिए था इंटू हंड्रेड कर दिया, D V point two by twenty का square, D U plus minus point one है, माइनस है, एरर मैक्सिमम चाहिए तो यहाँ पे प्लस करने के लिए अपन ने इसको माइनस पॉइंट वन ले लिया, टेन का square into focal length twenty by three into hundred, तो यहाँ से मैक्सिमम एरर जो आ जाएगी इसके अंदर वो वन परसेंट की एरर आ जाएगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में एक क्लोज कंटेनर है, होमोजीनियस मिक्सचर, दो मिक्सचर ऑफ दो mole an ideal monatomic gas और एक मोल है आइडियल डायटोमिक गैस, गामा का वैल्यूज गिवन है इसमें, और यहाँ पे गैस मिक्सचर जो है वो वर्क है उस पर 66 जूल का कांस्टेंट प्रेशर पे, चेंज इन इंटरनल एनर्जी पूछा हुआ है, ठीक है। तो देखें कांस्टेंट प्रेशर पे अगर वर्क है तो कांस्टेंट प्रेशर पे वर्क की वैल्यू आती है एन आर डेल्टा टी के बराबर, ये वर्क की वैल्यू आएगी। N number of mole, two mole इसके हैं, वन मोल इसके हैं। फिर डेल्टा यू की वैल्यू, डेल्टा वी यू दोनों गैसेज है तो डेल्टा यू की वैल्यू हम यूज कर सकते हैं N C V delta T, दोनों गैसेज है तो दोनों के लिए यूज करना है, लेकिन दोनों एक ही कंटेनर के अंदर तो दोनों का टेम्परेचर राइज तो सेम ही होगा और वही सेम टेम्परेचर राइज यहाँ पे। तो यहाँ पे अगर हम इनका रेशियो ले लें तो हम क्या कर रहे हैं, वर्क की वैल्यू बोल रहे हैं N R delta T, N R delta T, delta U की value N one C V one delta T plus N two C V two delta T, temperature change same है, तो डब्ल्यू बाई डेल्टा यू ये वैल्यू आ जाएगी, डेल्टा टी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे डब्ल्यू की वैल्यू 66 जूल, एन की वैल्यू 3 मोल्स थे, एन वन मोनोटॉमिक गैस थी तो two times three by two R, N two one mole diatomic gas थी तो one times five by two R, ये सी वी की वैल्यू, तो यहाँ से डेल्टा यू की वैल्यू अपनी आ जाती है 121 जूल के इक्वल। क्वेश्चन नंबर 12, एक पर्सन की हाइट 1.6 मीटर है, वॉक कर रहा है एक लैम्प पोस्ट जिसकी हाइट 4 मीटर है, उसके अलोंग एक स्ट्रेट पाथ पे, फ्लैट ग्राउंड पे। लैम्प पोस्ट और पर्सन जो है वो परपेंडिकुलर है ग्राउंड के, स्पीड दे रखी है पर्सन की 60 सेंटीमीटर पर सेकंड, तो speed of tip of the person shadow on the ground with respect to person, मतलब उसके हेड की जो इमेज बन रही होगी, शेडो बन रही होगी, उसकी वेलोसिटी पूछी है। तो देखो अपन क्या कर सकते हैं, डायग्राम बनाए तो ये लैम्प पोस्ट 4 मीटर, पर्सन की हाइट 1.6, यहां से लाइट आ रही होगी, बाकी सारी लाइट जो है ऊपर वाली पास होगी, यही कवर होगी, तो ये शेडो हो गई, शेडो का टिप ये हो गया। इसकी वेलोसिटी पूछिए तो मैन के रिलेटिव पूछिए, मैन से डिस्टेंस इसकी वाई कंसीडर कर लेते हैं, और लैम्प पोस्ट से मैन की पोजीशन कंसीडर कर लेते हैं एक्स, ठीक है। D x by D T बताएगा मैन की velocity, D Y by D T बताएगा मैन के रिलेटिव इसके हेड की वेलोसिटी। यहां से पोजीशन मार्क कर रहे हैं तो यहां से वेलोसिटी बताएगा। अब इनमें रिलेशन क्या होगा, ज्योमेट्री से दिख रहा है tan theta, height by base, 4 by x plus y, 1.6 by y यहां से, तो y और x में यहां से रिलेशन आ गया, y equals to two by three x, differentiate करेंगे वेलोसिटी में रिलेशन आएगा। तो वेलोसिटी शेडो हेड वो two by three times velocity of man, 40 centimetre per second आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, थर्टीन के अंदर दो पॉइंट लाइक मास 20 और 30 ग्राम के, दो एक रिजिड मासलेस रॉड के दोनों एंड पर है, रॉड का लेंथ है 10 सेंटीमीटर, सस्पेंड, सस्पेंड किया हुआ है इस पूरे सिस्टम को वर्टिकल में वायर से, सेंटर ऑफ मास से, इससे, तो इसके सेंटर ऑफ मास से इसको लटका दिया ताकि बैलेंस रहे। अब resultant torsional pendulum small oscillate कर रहा है, तो टॉर्शनल कांस्टेंट की वैल्यू गिवन है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑसिलेशन की बतानी है। तो टॉर्शनल पेंडुलम की angular frequency omega equals to होता है रूट सी बाई आई के बराबर, I moment of inertia point of suspension के अबाउट, इसके अबाउट। तो moment of inertia centre of mass के अबाउट किसी सिस्टम का होता है म्यू आर स्क्वायर, म्यू हम बोल सकते हैं M one M two by M one plus M two, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया बोल सकते हैं, ठीक है। तो सीधा इससे आएगा, सी की वैल्यू दे रखी है टॉर्शनल कांस्टेंट की, एम वन एम टू दे रखे हैं, डिस्टेंस दे रखी है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा। तो यहां से ओमेगा की वैल्यू कैलकुलेट करें, सी बाई आई का root moment of inertia M one M two by M one plus M two into L square. तो इन वैल्यूज को पुट करेंगे, वैल्यूज गिवन थी 20 30 ग्राम, सी की वैल्यू गिवन है यहाँ पे one point two into ten power minus eight, तो इससे अपनी जो ओमेगा की वैल्यू आ जाती है ten into ten power minus eight radian per second. पूछा हुआ था अपन से इस एन की वैल्यू, तो एन की वैल्यू यहाँ पे अपने 10 आ जाएगी, ठीक है।
ओके डियर, तो अपन अपने नेक्स्ट सेक्शन की तरफ बात करते हैं, सेक्शन 4। इस सेक्शन में चार मैच द कॉलम वाले क्वेश्चंस थे। तो JEE ने आजकल है ना मैच द कॉलम के क्वेश्चंस का थोड़ा सा ट्रेंड बदल दिया है। मैच द कॉलम में दोनों साइड में पैराग्राफ है, दोनों साइड में लिस्ट दी हुई है और लिस्ट की मैचिंग के बेसिस पर आपको एक ऑप्शन चूज करना है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा आसान भी हो जाता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक या दो पूरा मैच कर लो तो उसके बाद चारों ऑप्शंस मैच करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अब इसमें है कुछ ऐसा, कि दो लिस्ट गिवन है, लिस्ट एक में PQRS ऑप्शन है और लिस्ट सेकंड में 1 2 3 4 5 5 एंट्रीज है। उनमें चार मल्टीपल जो चार ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन दिए गए जिनमें से कोई एक करेक्ट है जिसको हमें चूज करना है। क्वेश्चन के लिए प्लस थ्री दे मार्किंग है, करेक्ट पे जीरो नॉन अटेम्प्टेड और माइनस वन नेगेटिव के केस में। तो चलिए सर पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। पहला क्वेश्चन जो है मॉडर्न फिजिक्स से आया हुआ, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। इसमें list first shows different radioactive decay processes. List first में कुछ डिफरेंट रेडियो एक्टिव डीके प्रोसेस दिखाए गए हैं और लिस्ट सेकंड में प्रोवाइड मतलब कितने पार्टिकल्स एमिट हुए उनका नंबर दिखाया हुआ है। और match entry in list first with an appropriate entry from list second and choose the correct options. List first और लिस्ट सेकंड में मैच करने के बाद करेक्ट ऑप्शन को चूज करना। तो चलिए पहले तो इस क्वेश्चन का एक बेसिक सा थीम अपन डिस्कस करते हैं। बेसिक सा थीम कुछ ऐसा है कि जैसे मान लो ये कोई एलिमेंट है एक्स, एटॉमिक नंबर इसका जेड है और एटॉमिक मास नंबर जो है वो ए है। तो यदि मैं इसमें बात करूं ना, देखो यदि इसमें से एक अल्फा पार्टिकल रिलीज होता है, यदि इसमें से एक अल्फा पार्टिकल रिलीज होता है, अल्फा पार्टिकल का मास नंबर टू, मास नंबर फोर होता है और एटॉमिक नंबर टू, हीलियम का न्यूक्लियस है इन द सेंस। तो इस वाले केस में ये जो एलिमेंट Y है इसके लिए एटॉमिक नंबर जो होगा वो दो से डिक्रीज होगा और मास नंबर जो होगा वो चार से इंक्रीज होगा। तो साथ में कुछ एनर्जी रिलीज होती है। तो ये एक बेसिक फंडा है कि यदि पार्टिकल अल्फा पार्टिकल को एमिट करता है तो एमिशन के बाद वो किस टाइप की सिचुएशन में जाएगा। उसके बाद यदि मैं बात करूं दूसरा कि यदि कोई पार्टिकल बीटा प्लस पार्टिकल का एमिशन करता है, चलिए तो पहले बीटा प्लस पार्टिकल की बात करते हैं। देखिए बीटा प्लस पार्टिकल का एमिशन यदि होता है तो एक प्रोटॉन जो है वो ब्रेक होता है एक न्यूट्रॉन में, एक इलेक्ट्रॉन में, और इसके साथ एक न्यूट्रिनो पार्टिकल का एमिशन होगा। ये एमिशन होता है जब बीटा प्लस पार्टिकल का एमिशन होता है। और यदि मैं बीटा माइनस पार्टिकल के लिए बात करूं तो इस वाले केस में एक न्यूट्रॉन जो है वो प्रोटॉन में ब्रेक होगा, एक इलेक्ट्रॉन एमिट होगा और साथ में एक एंटी न्यूट्रिनो एमिट होगा। तो इस वाले केस में यदि मैं जैसे पहले बीटा प्लस की बात करता हूं, देखिए प्रोटॉन यदि न्यूट्रॉन में ब्रेक हो रहा है तो इसके एटॉमिक मास नंबर में चेंज होने का कोई सवाल नहीं है। तो इस वाले सिचुएशन में ये Z और ये A, मास नंबर जो है ना उसमें चेंज नहीं होगा, पर इसके एटॉमिक नंबर में जो है ना वो चेंज होगा। एटॉमिक नंबर में चेंज क्या होगा, प्रोटॉन न्यूट्रॉन में ब्रेक हो रहा है तो Z में एक का डिक्रीमेंट होगा। So this will be Z minus one, mass number remains same, plus में यहां पर अपने पास एक बीटा प्लस पार्टिकल रिलीज होगा और एक न्यूट्रिनो रिलीज होगा। सिमिलरली यदि मैं बीटा माइनस पार्टिकल के लिए बात करता हूं तो बीटा माइनस पार्टिकल के केस में प्रोटॉन जो है, न्यूट्रॉन जो है वो प्रोटॉन में और इलेक्ट्रॉन में जा रहा है। सिमिलरली मास नंबर जो है उसमें कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि एक न्यूट्रॉन में डिक्रीमेंट हो रहा है तो एक प्रोटॉन में इंक्रीमेंट हो रहा है। तो हाँ, एटॉमिक नंबर जो है that will increases by 1। तो इस वाले केस में ये जो y है this will be z plus one, this will be a, साथ में एक इलेक्ट्रॉन का एमिशन होगा और साथ में एक एंटी न्यूट्रिनो पार्टिकल एमिट होगा। तो ये इस क्वेश्चन के पीछे की बेसिक थ्योरी है। अब इसमें यदि अपन बात करें मास नंबर को लेकर बात करनी है तो अल्फा पार्टिकल, बाकी एटॉमिक नंबर में चेंजेस देखने केवल तो बीटा पार्टिकल, बीटा प्लस और बीटा माइनस। बीटा प्लस के केस में एक का डिक्रीमेंट होगा, बीटा माइनस के केस में एटॉमिक नंबर में एक का इंक्रीमेंट होगा। चलिए अब अपन क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है जिसमें यूरेनियम 230, यूरेनियम 92 टू 38 जो है वो पीए 91 टू 34 में जा रहा है। अब यदि आप ऊपर की तरफ गौर करो तो इसका जो मास नंबर है 92 टू 38, this is breaking into PA 91 to 34, तो इसका मास नंबर 4 से डिक्रीज हुआ है और मास नंबर जो अल्फा पार्टिकल के केस में 4 से डिक्रीज होता है। तो अल्फा पार्टिकल, यदि मैंने एक अल्फा पार्टिकल का एमिशन किया तो यूरेनियम यू नो 92 टू 38 जो है वो अपने पास किसी पार्टिकल में ब्रेक होगा, ये 90 आ गया अपने पास एलिमेंट, ठीक है। एटॉमिक नंबर में 2 का डिक्रीमेंट करना, मास नंबर में 4 का डिक्रीमेंट करना, सो दिस इज 234। लेकिन हमारे पास जो है ना वो अब इसके बाद एटॉमिक नंबर में एक का इंक्रीमेंट हुआ हुआ है, एटॉमिक नंबर में मास नंबर सेम है, तो इस वाले केस में ऑब्वियसली बीटा पार्टिकल का एमिशन होगा। यदि बीटा पार्टिकल का एमिशन होगा, बीटा भी कौन सा, यदि बीटा प्लस निकलेगा तो एटॉमिक नंबर में एक का डिक्रीमेंट, बीटा माइनस निकलेगा तो एक का इंक्रीमेंट, तो इस वाले केस में एक बीटा माइनस पार्टिकल निकलेगा, ये 91 टू 34 आ जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करता हूं तो देखिए यूरेनियम एक अल्फा पार्टिकल निकला है और एक बीटा माइनस पार्टिकल निकला है, एक अल्फा और एक बीटा माइनस पार्टिकल। तो पी वाले के अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो पी वाले में जो करेक्ट मैचिंग आ रही है, एक अल्फा पार्टिकल और एक बीटा माइनस पार्टिकल, तो पी के अकॉर्डिंग जो मैचिंग आ रही है दैट वन इज द फोर्थ। तो ऑप्शन या तो ए करेक्ट होना या बी करेक्ट होना है, ठीक है। बाकी अपन बात कर लेंगे कैसे मैच होना है, पर ऑप्शन दोनों में से कोई एक करेक्ट होना है, या तो पी करेक्ट होना है, या तो ए करेक्ट होना है या बी करेक्ट होना है, क्योंकि पी में 4 इन दो में दी है। जैसे क्यू सोल्व करोगे क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया पूरा। दूसरे वाले की तरफ यदि अपन बढ़ते हैं तो दूसरे वाले में दूसरे वाले में PB 82 214 है और ये PB 82 210 में जा रहा है। यदि ऐसी सिचुएशन है तो हमने कहा सबसे पहले तो देखो PB 82 214 और ये जा रहा है PB 82 210। तो सबसे पहले मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट है, और यदि मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट आता है तो वो तभी पॉसिबल है जब एक अल्फा पार्टिकल का एमिशन हो। तो जैसे ही अपन ने कहा कि PB 82 214, यहां से मैंने एक अल्फा पार्टिकल का एमिशन किया, एमिशन किया तो ये वाला डाटा 80 210 आ गया। अब देखो मेरे को ना मास नंबर में इंक्रीमेंट करना है, सॉरी एटॉमिक नंबर में इंक्रीमेंट करना है, मास नंबर तो सेम है, एटॉमिक नंबर में इंक्रीमेंट के लिए बीटा माइनस चाहिए होता है, और यहां पर दो का इंक्रीमेंट हो रहा है 82 210, तो यहां से दो बीटा माइनस पार्टिकल का एमिशन होगा। तो इस वाले केस में आंसर जो आएगा one alpha and two beta particle. तो यदि अपने अपने अपन अपने ऑप्शंस के साथ बात करें, one alpha and two beta minus particles, one alpha and two beta minus particles, दो बीटा माइनस कण और एक अल्फा कण। So third one is the correct answer. तो क्यू के साथ थर्ड वाली जो मैचिंग है वो किसमें आ रही है, ए में आ रही है, तो करेक्ट आंसर इज ए। चलिए अगले दो पार्ट भी डिस्कस करेंगे, पर आप एग्जाम दे रहे हो यदि तो एग्जाम में यहीं तक रुक जाओ, बात खत्म। आर वाले ऑप्शन में बात करते हैं। आर वाला जो ऑप्शन है उसमें टीएल 81 210 है और ये मेरे पास पीबी 82 206 में जा रहा है। मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट है। जैसे ही मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट आया, सबसे पहले 81 210 मास नंबर में चार का डिक्रीमेंट केवल अल्फा पार्टिकल के थ्रू हो सकता है। This one is 206 and 81 का 79 हो गया। अब जब मैं 79 से फाइनल एलिमेंट देख रहा हूं तो फाइनल एलिमेंट में मेरे को 82 चाहिए, तो एटॉमिक नंबर में इंक्रीमेंट देना है। एटॉमिक नंबर में इंक्रीमेंट देना है कितने का, तीन का, तो तीन बीटा माइनस पार्टिकल इससे एमिट होंगे। तो इस वाली सिचुएशन में एक अल्फा और तीन बीटा माइनस पार्टिकल, तो उसके अकॉर्डिंग यदि अपन बात करें तो आर में टू गिवन है, तीन बीटा माइनस और एक अल्फा पार्टिकल। फोर्थ वाले ऑप्शन में बात करें पी ए 91 228 और ये ब्रेक हो रहा है 88 214 में। देखो अब इसमें यदि मैं बात करूं पीबी 91 228, ये थोड़ा सा यहां गलत लिखा गया बेटा, this one is R A 88 224 में जा रहा है। आप मास नंबर में देखोगे फिर वही चार का डिक्रीमेंट है, मास नंबर में डिक्रीमेंट केवल अल्फा पार्टिकल की वजह से आता है और चार का डिक्रीमेंट है इसका मतलब एक अल्फा पार्टिकल निकलेगा। ठीक है सर, तो यहां से यहां में सबसे पहले हमने कहा सर ये 91 है, ये 228 है, ये इधर गया, ये गया किसमें 70, 89 में, और ये चला गया 224 में। अब इससे आगे यदि बात करें तो मास नंबर में कोई चेंज नहीं है, एटॉमिक नंबर में एक का डिक्रीमेंट है। एटॉमिक नंबर में डिक्रीमेंट जो होता है वो केवल और केवल बीटा प्लस पार्टिकल के थ्रू हो सकता है। तो बीटा प्लस पार्टिकल के थ्रू ये 88 224 में जाएगा, तो एक अल्फा पार्टिकल निकल रहा है और एक बीटा प्लस पार्टिकल निकल रहा है। अपन अपने ऑप्शन में चेक करना चाहें तो एस में वन करेक्ट आ रहा है, एक अल्फा और एक बीटा पार्टिकल। तो according to this first one is the correct answer. Explanation में मेरे को हो सकता है थोड़ा सा टाइम लगा इसमें, पर ये क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है मॉडर्न फिजिक्स का। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 के बाद the next one is question number 15। 15 में बोला गया कि match the temperature of a black body given in list first with appropriate statement in list second, choose the correct options. कि दो लिस्ट है, एक में ब्लैक बॉडी का टेम्परेचर दिया हुआ है और दूसरे में कुछ उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग कुछ ऑप्शंस गिवन है जिनकी अपने को मैचिंग करनी है। तो देखो वीन्स कांस्टेंट की वैल्यू इसमें गिवन है और इस वीन्स कांस्टेंट की वैल्यू जो है वो 2.9 point nine into ten की पावर माइनस थ्री मीटर पर केल्विन है। अब वीन्स कांस्टेंट और टेम्परेचर और wavelength corresponds to maximum emission में यदि मैं किसी ब्लैक बॉडी के स्पेक्ट्रम की बात करता हूं तो ब्लैक बॉडी में ई लैम्डा वर्सेस लैम्डा का जो ग्राफ आता है that graph is something like this, है ना, और ये wavelength corresponds to maximum emission होती है। ब्लैक बॉडी के टेम्परेचर और wavelength corresponds to maximum emission में रिलेशन होता है lambda m into T is equals to B, where B is the Wien's constant, और इस वीन्स कांस्टेंट की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, that one is 2.9 into ten की power minus three metre into kelvin. और इसके अकॉर्डिंग मुझे कुछ ऑप्शंस जो है वो मैच करने हैं जो गिवन है। तो चलिए सर वन बाय वन शुरू करते हैं। सबसे पहले वाले ऑप्शन को लेकर बात करते हैं। सबसे फर्स्ट ऑप्शन में टेम्परेचर जो लिया गया वो 2000 केल्विन का लिया गया। देखिए टेम्परेचर जितना लो होगा wavelength corresponds to maximum emission उतना ही हाई होगा। यदि मैं इन सारे ऑप्शंस को देखूं, एक तो अच्छी चीज ये कि सिंगल मैचिंग है तो बढ़िया वाली बात है। अब सिंगल मैचिंग में बात करें तो जैसे इन तीन ऑप्शंस में लिस्ट सेकंड में मैं थर्ड ऑप्शन की बात करूं, थर्ड ऑप्शन ये कहता है radiation radiation at peak emission wavelength will result in the widest central maximum of single slit diffraction, कि जो मैक्सिमम एमिशन पीक एमिशन के करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ है उसकी वजह से सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन पैटर्न में मैक्सिमम विड्थ मिलेगी। तो सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन पैटर्न जो होता है उसमें मैक्सिमा की जो विड्थ होती है यहां से लेकर यहां तक की, ये two lambda capital D divided by small D है। अब बाकी सारे ऑप्शंस के लिए हम lambda capital D by small D को तो कांस्टेंट मानेंगे, जिसके लिए लैम्डा हाईएस्ट है, जिस वाली सिचुएशन के लिए लैम्डा हाईएस्ट है उस वाली सिचुएशन के लिए सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ जो आएगी वो हाईएस्ट आएगी। अब लैम्डा जिसके लिए हाईएस्ट है उसके लिए टेम्परेचर लोवेस्ट है। तो यदि अपन इस वाले केस में पी ऑप्शन में देखते हैं तो टेम्परेचर लोवेस्ट है 2000 केल्विन, टेम्परेचर लोवेस्ट है 2000 तो वेवलेंथ हाईएस्ट होगी, वेवलेंथ हाईएस्ट होगी तो सेंट्रल मैक्सिमा की विड्थ भी हाईएस्ट होगी। तो पी के साथ थर्ड वाला करेक्ट मैच करेगा। अब पी के साथ थर्ड वाला करेक्ट मैच जो कर रहा है वो ए में भी कर रहा है, बी में भी कर रहा है, ए में भी कर रहा है, बी में भी कर रहा है और सी में भी कर रहा है, पर तो ए बी सी में से कोई एक होगा। अब क्यू वाले ऑप्शन पे जब आप बात करते हो ना तो क्यू में तीनों में अलग अलग है, इसका मतलब क्यू सोल्व होते क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, ठीक है। अब क्यू वाले ऑप्शन में टेम्परेचर दिया हुआ तीन, थ्री थाउजेंड केल्विन। अब इधर एक ऑप्शन दिया हुआ क्वेश्चन नंबर फोर में, the power emitted per unit area is one by sixteen of that emitted by a black body at a temperature six thousand kelvin. Black body यदि सिक्स थाउजेंड केल्विन है तो उसके कंपैरिजन में power emitted per unit area जो होगा वो वन बाई सिक्सटीन होगा। देखिए ब्लैक बॉडी जो है ना उसके लिए टेम्परेचर जो है, जैसे अपना थ्री थाउजेंड केल्विन गिवन है, यदि मैं ये सिक्स थाउजेंड डिवाइडेड बाई फोर है, अब ब्लैक बॉडी के लिए पावर एमिशन जो होता है ना वो सिग्मा इंटू टी की पावर फोर से दिया जाता है। तो यदि मैं P two अपॉन P one की बात करूं then that value will be T two upon T one raise to the power four. तो P two is equal to P one, T two is three thousand and T one is six thousand raise to the power four. So this one is P one और साथ में one by two raise to the power four. तो ये डाटा जो मेरे पास निकल कर आ रहा है, this data is coming as P one divided by sixteen. मतलब सिक्स थाउजेंड केल्विन के कंपैरिजन में थ्री थाउजेंड केल्विन पर ब्लैक बॉडी का जो पावर एमिशन होगा वो वन बाई सिक्सटीन टाइम होगा। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो क्यू वाले में फोर्थ ऑप्शन करेक्ट मैच करेगा और क्यू, क्यू वाले में fourth option correct match option C में कर रहा है, तो C is the correct answer. चलिए बाकी दो की भी बात करते हैं। आ, एग्जाम में खत्म बात। आर वाला जो ऑप्शन है उसमें टेम्परेचर गिवन है फाइव थाउजेंड केल्विन और इसके करस्पॉन्डिंग यदि मैं वेवलेंथ कैलकुलेट करूंगा तो देखिए फाइव थाउजेंड केल्विन के corresponding wavelength lambda M into T is equal to Wien's constant. वहां से लैम्डा एम की वैल्यू कैलकुलेट की तो लैम्डा एम मेरे पास लगभग फिफ्टी एट हंड्रेड एंगस्ट्रॉम आ रहा है और फिफ्टी एट हंड्रेड एंगस्ट्रॉम जो है वो विजिबल रेंज में आता है, थर्टी सिक्स हंड्रेड से सेवेंटी सिक्स हंड्रेड या अड़तीस सौ से अठहत्तर सौ जो अपन अज्यूम करते हैं उसमें फिफ्टी एट हंड्रेड जो आता है वो इंक्लूड हो रहा है। तो ये जो है ये विजिबल में आ रहा है, तो ये ह्यूमन आई जो है उसको उससे देखा जा सकता है। तो आर का जो करेक्ट ऑप्शन है वो सेकंड वाला हो जाएगा। उसके बाद यदि मैं एस के करस्पॉन्डिंग बात करूं तो एस पे टेम्परेचर है टेन थाउजेंड केल्विन और इसमें करेक्ट आंसर फर्स्ट दिया हुआ है, बाकी तो मैच कर ही नहीं रहे तो अपन एक से ही बात कर लेते हैं। अब एस वाले में टेम्परेचर टेन थाउजेंड केल्विन है, यदि टेम्परेचर 10,000 केल्विन है तो उसके करस्पॉन्डिंग मैं वेवलेंथ कैलकुलेट करता हूं तो उसकी वेवलेंथ की वैल्यू जो है वही lambda m into T equal to B. Lambda m की वैल्यू 2.8 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन मीटर आ रही है। अब यदि ये वेवलेंथ है और यहां से मैं किसी फोटोन की एनर्जी कैलकुलेट करता हूं तो फोटोन की एनर्जी कैलकुलेट होती है H C divided by lambda से। एच सी की वैल्यू 1.24 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में निकाल रहा हूं मैं एनर्जी को, क्योंकि अपने पास एच सी बाई ई की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको यही वाला डाटा लेना है। एच सी बाई ई यदि अपन क्वेश्चन वाला डाटा पुट करते हैं तो इसमें फोटोन की जो एनर्जी निकल के आती है उस फोटोन की एनर्जी आ रही है 4.27 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और that is more than 4 electron volt. तो किसी भी मेटल सरफेस का वर्क फंक्शन यदि 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है और आप उस पर 4.27 का फोटोन इंसिडेंट कर सकते हैं, करते हैं, so then there will be a possibility कि उससे फोटो इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो सकता है। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो एस वाला जो है उसमें करेक्ट मैचिंग जो है वो फर्स्ट आ रही है। So according to this question C option is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो डियर क्वेश्चन नंबर 16 में बोला जा रहा है कि a series LCR circuit is connected to a 45 sine omega t volt source. ये एक वोल्टेज सोर्स से कनेक्टेड है जिसका ईएमएफ का हमने कोई इक्वेशन गिवन है 45 साइन ओमेगा टी और resonance the resonant angular frequency of the circuit is 10 की पावर 5, मतलब ओमेगा नोट की वैल्यू जो कि 1 बाई रूट एल सी होती है वो 10 की पावर 5 गिवन है। Current amplitude at resonance is I naught. Resonance पर करंट एम्पलीट्यूड जो है वो कैपिटल आई नोट है। When the angular frequency of the source is, जब सोर्स की एंगुलर फ्रीक्वेंसी 8 इंटू टेन की पावर 4 रेडियन पर सेकेंड है, करंट एम्पलीट्यूड जो सर्किट में है that is 0.05 I naught. If L inductance is 50 millihenry, match each entry in the list first with an appropriate value of list second and choose the correct options को चूज करना है। ठीक है, देखिए बेसिक आइडिया यदि इसका मैं बात करूं तो रेजोनेंस के ऊपर सर्किट में करंट की वैल्यू मैक्सिमम होती है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की वैल्यू जो होती है वो वन बाई रूट एल सी होती है। इस टाइम पर मैक्सिमम करंट जो होता है वो वी नोट बाई आर होता है। यदि फ्रीक्वेंसी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से डिफरेंट होती है तो सर्किट के लिए Z की value under root of R square plus omega L minus one by omega C का होल स्क्वायर, ये Z होता है। और सर्किट में मैक्सिमम करंट जो होता है उस टाइम पर वो V naught by Z से गिवन है, that is V naught divided by under root of R square plus omega L minus one by omega C का स्क्वायर। अब ओमेगा नोट की वैल्यू अपने को गिवन है 10 की पावर 5। हमें सर्किट में क्या क्या कनेक्ट करना है, रेजोनेंस पर आई नोट बतलाना है, सर्किट का क्वालिटी फैक्टर बतलाना है। क्वालिटी फैक्टर किसी भी सर्किट में शार्पनेस को डिफाइन करता है और सर्किट में क्वालिटी फैक्टर की वैल्यू जो है वो one by R root L C पर होती है। एक अपने को सर्किट की बैंडविड्थ निकालनी है। देखिए बैंडविड्थ जो होती है ना, यदि मैं फ्रीक्वेंसी वर्सेस करंट का ग्राफ ड्रॉ करता हूं तो कुछ ऐसा आता है, और ये दोनों जो है ये हाफ पावर फ्रीक्वेंसीज होती हैं। Omega one omega two angular frequency के साथ ग्राफ बना लेते हैं करंट का। तो यहां पर जो करंट होता है वो I R M S max, मतलब आर एम एस करंट जो है वो I R M S max divided by root two होता है। सर्किट की बैंडविड्थ कैलकुलेट करनी हो तो। तो चलिए अब अपन अपने बेसिक आइडिया हो गया, अब उसके बाद आगे बढ़ाते हैं। तो सर्किट की एंगुलर फ्रीक्वेंसी जो है वो वन बाई रूट एल सी है, जिसकी वैल्यू टेन की पावर फाइव है। यहां से यदि मैं सर्किट का कैपेसिटेंस कैलकुलेट करता हूं, स्क्वायर कर लो one by omega square L, इसमें वैल्यू पुट करके यदि अपन चेक करेंगे तो इस सर्किट के लिए मेरे पास जो वैल्यू आ रही है कैपेसिटेंस की, that capacitance is two nanofarad. Maximum current V naught by R, V naught की वैल्यू 45 गिवन है। अब उस टाइम पर सर्किट में करंट जब एंगुलर फ्रीक्वेंसी 8 इंटू टेन की पावर 4 है, उस टाइम पर सर्किट में मैक्सिमम करंट जो है वो आई नोट इंटू 0.05 है। तो मैंने वैल्यू पुट कर दी, I naught is 45 by R 0.05, और इधर आई की वैल्यू मैक्सिमम की value V naught divided by Z put कर दिया। यदि इस इक्वेशन में ओमेगा एल और सी की वैल्यू पुट करके अपन आर कैलकुलेट करते हैं तो आर की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली 112.5 निकल के आती है। ठीक है, अब उसके बेसिस पर सर्किट में maximum current that is 45 divided by R, the R is 112.5, तो यहां से मैक्सिमम करंट जो निकल के आती है that current is 400 milli ampere. Circuit का quality factor 1 by R root L C, तो इसकी वैल्यू आती है 44.4। Delta omega that is the bandwidth, bandwidth की value R by L that is 2250। और सर्किट में मैक्सिमम पावर पूछा गया रेजोनेंस में, तो मैक्सिमम पावर जो है वो आई मैक्स स्क्वायर इंटू में आर से कैलकुलेट होगा। आई मैक्स अपना 400 मिली एम्पियर आ रहा है, रेजिस्टेंस की वैल्यू 112.5 आ रही है। तो मैक्सिमम पावर जब मैं कैलकुलेट करता हूं तो इसकी मैक्सिमम पावर मेरे पास 18 वोल्ट निकल के आ रही है। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं, देखो मैक्सिमम करंट जो है दैट इज 400 मिली एम्पियर, तो P के साथ 3 को मैच करवाना। अब P के साथ 3 केवल इसी में मैच है और कहीं है नहीं, पहला ऑप्शन बात खत्म। <clears throat> बाकी मेनली इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन जो थी ना वो आर की ही थी, जैसे ही आई नोट आएगा बाकी सारे डाटा अपने आप आ जाएंगे। Q के साथ क्वालिटी फैक्टर जो बोला गया सर्किट का दैट इज 44.4, रेजिस्ट तीसरा बैंडविड्थ जो है सर्किट की दैट इज 2250 और मैक्सिमम जो पावर है रेजोनेंस में वो 18 वोल्ट। तो इसके अकॉर्डिंग करेक्ट मैचिंग जो है that B is the correct matching. चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पेपर का लास्ट क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 में बोला हुआ है कि एक थिन कंडक्टिंग रोड है, एमएन, उसका मास 20 ग्राम है।
उसकी लेंथ 25 सेंटीमीटर है, रेजिस्टेंस 10 ओम है, उसको एक frictionless long perfectly conducting vertical rails पे रखा गया, जैसा डायग्राम में दिखाया हुआ है। और यहाँ पर एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड जो है वो 4 टेस्ला का है और वो प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, आउटवर्ड डायरेक्शन में है। रोड को t इक्वल टू 0 पे छोड़ा, तो जैसे ही रिलीज करोगे it will fall in downward direction due to gravity. Gravity की वजह से फॉल करेगा, तो मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में मूविंग कंडक्टिंग रोड एक ईएमएफ जनरेट होगा। ईएमएफ जनरेट होगा तो करंट फ्लो करेगा, और करंट फ्लो करेगा तो मैग्नेटिक फोर्स फील्ड की वजह से फोर्स लगेगा, magnetic force. Rod is released from rest at t equal to 0 and moves along the rails. Assume air drag is negligible, air drag negligible है और कुछ प्रॉपर्टीज को मैच करवाना है। चलिए तो देखिए क्वेश्चन के में ईएमएफ पूछा गया है, मैग्नेटिक फोर्स पूछा गया है, पावर पूछा गया है और टर्मिनल वेलोसिटी पूछी गई है। देखिए इसमें एक बेसिक आइडिया की यदि मैं बात करूं क्वेश्चन को लेकर, हमने रोड को रिलीज किया तो रोड ऑब्वियसली डाउनवर्ड डायरेक्शन में फॉल करेगी, रोड की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, मैग्नेटिक फोर्स आउटवर्ड डायरेक्शन में है, तो इसमें एक ईएमएफ जनरेट होगा और उस ईएमएफ की वैल्यू किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर बीवीएल के इक्वल आएगी। ईएमएफ आ गया तो इसमें से करंट फ्लो करेगा और उस करंट की वैल्यू जो होगी वो मेरे पास बीवीएल डिवाइडेड बाई आर के इक्वल आएगी। और करंट फ्लो कर रहा है तो वायर पर मैग्नेटिक फोर्स तो अपवर्ड डायरेक्शन में आईएल भी लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में ग्रेविटेशनल फोर्स एमजी लगेगा। यदि मैं यहां से एक्सेलरेशन की बात करूं तो एक्सेलरेशन डिवाइडेड बाई एम निकल कर आ रहा है। करंट की value EMF divided by resistance that is BVL by R. तो एक्सेलरेशन को मैं डीवी बाई dt रख के सोल्व करूं, this is g minus B square L square V divided by M R. और यहां से यदि मैं इस इक्वेशन को सोल्व करके वेलोसिटी कैलकुलेट करता हूं तो इसकी वेलोसिटी टाइम के बेसिस पर मेरे पास कुछ इस टाइप से v equal to m g r divided by b square L square 1 minus e raise to the power minus b square L square t divided by M R निकल कर आ गई। ये रोड की वेलोसिटी आई है टाइम के बेसिस पर। देखो यदि मैं टर्मिनल वेलोसिटी की बात करूंगा ना तो रोड की टर्मिनल वेलोसिटी तो मेरे पास M G R upon B square L square आएगी। दूसरा, किसी पर्टिकुलर टाइम पे यदि मैं बात करूं, देखो इस क्वेश्चन में एक चीज बहुत अच्छी है, बी का डाटा 4 टेस्ला गिवन और लेंथ 25 सेंटीमीटर गिवन है, तो जहां पे मैं बी इंटू एल करूंगा ना तो बी इंटू एल की वैल्यू 25 centimetre 1 by 4 metre, B into L की न्यूमेरिकल वैल्यू 1 आ रही है, तो कहीं परेशान होने की जरूरत नहीं। जैसे इस वाले केस में सीधा सीधा M G R is the terminal velocity. अब मेरे को वेलोसिटी कैलकुलेट करनी है t इक्वल टू 0.2 सेकेंड पर। 0.2 सेकेंड पर यदि मैं वेलोसिटी कैलकुलेट करूंगा तो टाइम के प्लेस पर 0.2 रख दो, मेरे पास वेलोसिटी की वैल्यू जो निकल के आ रही है that value is coming as 1.2 metre per second.
वेलोसिटी आ गया तो ईएमएफ आ जाएगा। ईएमएफ इज बीवीएल। बीवीएल के बेसिस पर ईएमएफ निकाला तो ईएमएफ 1.2 आया। सर्किट में उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर करंट की वैल्यू ईएमएफ अपॉन रेजिस्टेंस, तो सर्किट में करंट की वैल्यू आई 0.12। ये डाटा थोड़ा सा गलत पुट हो गया यहाँ पे। फोर्स जो होता है उसकी वैल्यू आईएलबी होती है, मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू। तो मैग्नेटिक फोर्स जो है करंट 0.12 और बी इंटू एल तो बनाना है, तो मैग्नेटिक फोर्स मेरे पास 0.12 निकल के आ गया। पावर की बात करें तो पावर जो है वो आई स्क्वायर आर आएगा। आई की बात करें 0.12 तो this one is 0.12, sorry current is 0.12, तो 0.12 into 0.12 into the resistance, the resistance is 10। तो यहां से यदि मैं बात करता हूं तो ये वाला डाटा मेरे पास 12 12 144, तो ये 10 से मल्टीप्लाई हुआ तो 0.14 अपने पास पावर निकल कर आ गया। चलिए तो मैच करते हैं। देखो सबसे पहले अपने से ये पूछा गया कि इंड्यूस्ड ईएमएफ, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू 1.2 के इक्वल आ रही है। इंड्यूस्ड ईएमएफ 1.2 आया तो पी में थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। पी में थर्ड ऑप्शन या तो इसमें इसमें क्यू वाले में बोले तो मैग्नेटिक फोर्स चाहिए, मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू 0.14 आ रही है, तो क्यू के अकॉर्डिंग करेक्ट ऑप्शन जो मेरे पास आ रहा है वो फोर्थ आ गया। डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया दो में ही। फिर थर्ड और फोर्थ को और मैच करके देख लेते हैं। आर में यदि बात करें तो पावर चाहिए, पावर की वैल्यू 0.12, तो ये आर के अकॉर्डिंग एस सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। और टर्मिनल वेलोसिटी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो M G R upon B square L square आएगा टी टेंड्स टू इन्फिनाइट पर, तो इसकी टर्मिनल वेलोसिटी जो निकल के आएगी that one is 5। Okay dear, so that's all from my side in this discussion. बाकी ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं हमारे, उनसे एक ही बात कहना चाहूंगा, बेटा आपका पेपर अच्छा हुआ है, बहुत अच्छी बात है, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। यदि आपका पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो इस चीज को लेकर बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। हमारे पास फिर अपना साल पड़ा है, हम इसे प्रॉपरली यूटिलाइज करेंगे। आपकी रैंक बहुत पीछे भी जा रही है तो मैं कहूंगा कि एक बार इंप्रूवमेंट के लिए जाना चाहिए, क्योंकि ब्रांच और कॉलेज दोनों ही बहुत ज्यादा मैटर करते हैं। बाकी चॉइस आपकी है। ठीक है डियर, गुड बाय।
हाँ बच्चों नमस्कार, मैं नीरज गट्टानी, टीम मैथमेटिक्स CLC, और आज हम लोग एक ब्रीफ सा डिस्कशन लेने वाले हैं JEE ADVANCED 2023 के मैथमेटिक्स के पेपर वन में सेक्शन वन और सेक्शन थ्री का। ठीक है सर, तो लेट्स स्टार्ट। सेक्शन वन में, सेक्शन वन में हमारे पास तीन क्वेश्चंस हैं और तीन के तीनों कैसे हैं, वन और more than one correct choice. ठीक है सर, तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? पहला क्वेश्चन हमारा बोलता है कि भाई let S is equal to open interval 0 से 1, यूनियन 1 से 2, यूनियन 3 से 4 and T is equal to 0, 1, 2, 3। तो इतनी बात तो क्लियर है, ये जो हमारा सेट S है ये आपका कैसा हुआ, इनफाइनाइट सेट। इसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने होंगे, इनफाइनाइट होंगे, फाइन। और T कैसा है आपका, फाइनाइट सेट है जिसमें टोटल 4 एलिमेंट्स हैं। तो फॉर श्योर इसमें Total number of function set S से सेट टी में कितने होंगे? इनफाइनाइट होंगे। अरे सिंपल सी बात है, यूं समझ लीजिए आप बात को कि आपके पास ये सेट एस है और ये आपका सेट टी है। तो सेट टी तो आपका खूबसूरत सा है 0 1 2 और ये 3, लेकिन इसमें जो है हमारे पास 0.01, 0.02, 0.03, 0.04 और ऐसे ऐसे इनफाइनाइट एलिमेंट्स हैं और हर एलिमेंट के पास कितनी चॉइसेस हैं? 4। तो total number of functions will be 4 की पावर एन, 4 की पावर एन है, but n the number of elements in set A tending to infinity, तो definitely the number of function will also tending to infinite. Fine, तो पहला ऑप्शन 100% सही है। If once the first option is correct तो सेकंड ऑप्शन ऑटोमेटिक क्या हो गया आपका? गलत हो गया, मोनोटोनोसिटी की कोई बात ही नहीं होगी। अब थर्ड वाले की बात करें अपन, the number of continuous function, तो अगर अपन नंबर ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन की बात करें तो नंबर ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन कितने होंगे भाई? ऑफ कोर्स 64 होंगे। कैसे, वो बात कर लेते हैं अपन। <clears throat> हर इंटरवल में जितने भी एलिमेंट्स हैं 0 से 1 में जितने भी, हर इंटरवल में जितने भी एलिमेंट्स हैं सबके पास कितनी चॉइसेस हैं? 4 हैं। तो जाहिर सी बात है total number of continuous function कितने होंगे? 4 into four into four, it comes out to be 64। और ऑप्शन में क्या बोल रहा है? The number of continuous function from set S to set T is at most 120। At most 120 यानी 120, ज्यादा से ज्यादा 120। So third option is also correct. Now proceeding for the fourth option. अब जितने भी हमारे कंटिन्यूअस फंक्शन है वो piece wise constant continuous function है, ठीक है ना, piece wise constant continuous function है, ठीक है ना। हर इंटरवल में जो आ रहे हैं वो यहाँ तो सारे के सारे क्या लेंगे, चॉइस लेंगे 1, या फिर लेंगे कितना 0, भाई 0 और इसके बीच में, या फिर क्या ले लेंगे, ऐसा ले लेंगे, और या फिर क्या ले लेंगे, ऐसा ले लेंगे। तो पीस वाइज कंटिन्यूअस फंक्शन है, and once the function is piece wise continuous then definitely it is differentiable also, तो this is also correct choice. Fine, तो ये आपके तीन ऑप्शन इसके सही होते हैं, ठीक है साहब। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, पॉइंट टू बी नोटेड, इनके सॉल्यूशंस भी आपके पैरेलल हैं, तो आप जब चाहें तब स्क्रीन को पॉज करके आप इनको देख सकते हैं कैलकुलेशन। इसमें तो हालांकि सिर्फ थ्योरेटिकल ऑप्शन थे। अगला देखते हैं, सेकंड का ऑप्शन टू डी से है, बहुत ही स्मूथ है, बड़ा ही मतलब इसकी हम बड़ी श्योरिटी लेते हैं कॉमन टेंजेंट की, वो वाला क्वेश्चन है। तो T1 और T2 be the two distinct common tangent to the ellipse, ठीक है ना। T1 और T2 दो कॉमन टेंजेंट है एलिप्स के लिए और parabola P y square equal to twelve x के लिए। Suppose that the tangent T1 touches P and E at the point A1 and A2 respectively and T2 touches the parabola and ellipse at the point A4 and A3 respectively, then which of the following statement is slash true? ठीक है साहब, तो बेसिकली हमें दो चीजों पे काम करना है, एरिया ऑफ द क्वाड्रिलेटरल पे, और हमें काम करना है किस पर, T1 और T2 कहां पर मिलती हैं, ठीक है साहब। तो लेट्स स्टार्ट। अगर अपन बात करें तो सिनेरियो कुछ ऐसा है कि भाई ये तो हो गया हमारा एक खूबसूरत सा एलिप्स, ठीक है, और ये हो गया हमारा एक पैराबोला, ठीक है, और ये रही इनकी दो कॉमन टेंजेंट। तो ऑब्वियस सी बात है, सिमेट्री को अगर अपन देखते हैं तो इनकी जो कॉमन टेंजेंट है वो ऑफकोर्स कहां पर आके मीट करेंगी, वो आकर मीट करेंगी आपकी एक्स एक्सिस पर। ठीक है, तो यहां पर इसका मीटिंग पॉइंट होगा, ये एक्स एक्सिस आपकी और ये आपकी वाई एक्सिस। ठीक है साहब, अब जरा देखें हमारे पास जो पैराबोला है P, उसका इक्वेशन ऑलरेडी दिया हुआ है, सिंपल सा y square equal to twelve x, और इसमें अगर मैं देख पा रहा हूं तो a is equal to कितना होगा, ऑफकोर्स थ्री होगा। ठीक है साहब, उसके बाद ये आपका एलिप्स, ये दिया हुआ है हमें इक्वेशन x square upon six और प्लस का वाई स्क्वायर अपॉन थ्री और equal to one. Now let's start. नामकरण कर देते हैं, इनमें से एक है टी वन और इनमें से दूसरी वाली जो टेंजेंट है उसका नाम है टी टू, और साथ में बोला है जो पहली वाली टेंजेंट है वो इसको और इसको कहाँ आके मिल रही है, ए वन पर और ए टू पर टच कर रही है। और ये थोड़ा सा ये ले लीजिए ना, ये टेंजेंट ले लीजिए, और इसको कहाँ आकर मिल रही है, ए टू, ए थ्री और ए फोर पर। फाइन, तो पहली चीज तो हमें ये पता करना है, दो ऑप्शन हमारे यही हैं, और तीसरा, तीसरा ऑप्शन ये बनने वाला जो क्वाड्रिलेटरल है A one, A two, A three, A four, ये जो क्वाड्रिलेटरल है आपका, उसका एरिया पता करना है। तो जाहिर सी बात है, simply we have to go for the condition of tangency. तो कॉमन टेंजेंसी पैराबोला के लिए क्या होगा भाई, c is equal to a by m, और इसके लिए क्या होगा, c is equal to root over plus minus root over a square m square और प्लस का बी स्क्वायर। ठीक है साहब, तो कॉमन टेंजेंट के लिए दोनों को बराबर करना होगा, है ना। तो क्या होगा, ये होगा आपका a बाई एम, मतलब थ्री बाई एम और का भी स्क्वायर कर लो और इज इक्वल टू कितना, ए स्क्वायर एम स्क्वायर, तो बोले तो सिक्स एम स्क्वायर और प्लस का थ्री। ठीक है, इसको आप सॉल्व करते हैं तो बाइक्वाड्रेटिक बनेगी, जहां से आपको एम के दो वैल्यूज आएंगे प्लस माइनस वन। निश्चिंत रहे, कंप्लीट डिटेल सॉल्यूशन आपको अभी आगे दिखा दूंगा मैं। फाइन, नो दो इमेजिनरी रूट आएंगे और दो आपके रियल रूट आएंगे। यहां से आप लोगों को कॉमन टेंजेंट का इक्वेशन मिल जाएगा। कॉमन टेंजेंट क्या होगा, इसका कॉमन टेंजेंट होगा y is equal to m x और प्लस का a बाई एम, तो कितना थ्री बाई एम। तो m का एक बार वैल्यू रख दें अपन वन और एक बार रख दें माइनस वन, तो equation of common tangent will be y is equal to x plus three और दूसरा हो जाएगा y is equal to minus का x और प्लस का थ्री। ये आपके दो कॉमन टेंजेंट हो गए और इनको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो ये आपका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएगा वो कितना आएगा भाई, y is equal to three, तो ये आपका कैंसिल हुआ, two y is equal to six. ठीक है साहब, तो माइनस वन, एक बार आपने रखा वन, अच्छा ओके, ये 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 आपकी वन और माइनस वन है ना, और उसके बाद ये देखें आप कंप्लीट डिटेल सॉल्यूशन देख सकते हैं, y is equal to this, ठीक है साहब। तो यहाँ हमारी दो इक्वेशन आ गई, y is equal to x plus three और y is equal to minus x minus three, fine. अब देखें जरा ध्यान से, इन दोनों को अगर अपन सॉल्व करते हैं, किस किस को, y is equal to x plus three को और y is equal to minus x minus three को, इन दोनों को सॉल्व करते हैं तो point of intersection minus three comma zero, perfect. तो हमारा यहाँ पर एक जो ऑप्शन है यहीं के यहीं करेक्ट हो जाता है। ये देखिए आपका पहला ऑप्शन जो है, सॉरी तीसरा ऑप्शन क्या बोल रहा है, the tangents T one and T two meet x axis at the point minus three comma zero, तो this is the right choice. तो ऑफकोर्स ये वाला आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो चौथा ऑप्शन गलत है। Now let further proceed for the area of quadrilateral A one, A two, A three, A four. तो इसमें भी कोई बहुत ज्यादा दम वाली बात नहीं है। अगर अपन बात करें हम्म तो अगर अपन बात करें एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल की, है ना, तो मुझे लगता है एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल के लिए कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल है ना, तो एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल के लिए हमको क्या चाहिए, ए वन और ए टू, है ना, सॉरी एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल सो, हो, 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 ये बना गया है ना, और यहाँ पर हमारा एलिप्स था जो गायब हो गया, हम फिर से बना देते हैं, नॉट अ बिग डील, ठीक है साहब। तो ये हमारा A one, A two, A three और ये ए फोर, ठीक है। तो अब जरा देखें पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, अगर आप पैराबोला के लिए तो अपन क्या यूज कर लेंगे, पैराबोला का जो एम पॉइंट होता है स्मूथली निकाल लें आप, कितना होगा, A upon M square comma two A upon M, ठीक है। तो यहां से आपको क्या मिलेगा, पैराबोला के लिए ए टू और ए फोर के कोऑर्डिनेट मिल जाएंगे। फर्दर एलिप्स के लिए, एलिप्स के लिए क्या करें आप, माइनस थ्री कॉमा जीरो के रेस्पेक्ट में, माइनस थ्री कॉमा जीरो के रेस्पेक्ट में या तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट निकाल लें, और ये आपकी कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का इक्वेशन क्या होगा आपका t इक्वल टू जीरो, ठीक है ना। तो कॉर्ड ऑफ कॉन्टैक्ट का इक्वेशन निकालें अपन t equal to zero, तो it will comes out to be x x one upon x x one upon कितना है, सिक्स है, और plus y y one upon three और इक्वल टू वन। तो यहाँ से कितना आया भाई आपके लिए, ये तो हो गया जीरो, तो x is equal to, x is equal to आ गया आपका माइनस का टू, ठीक है। तो इसके x कोऑर्डिनेट आ गए आपके एलिप्स के लिए। इसको उठा के रख देते हैं अपन एलिप्स की इक्वेशन में, तो आपको क्या मिल जाएगा, y कोऑर्डिनेट, ठीक है। तो y कोऑर्डिनेट के लिए भी कोई बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं है। It comes out to be minus two का स्क्वायर और अपॉन का सिक्स और प्लस का y स्क्वायर और अपॉन का कितना थ्री और इक्वल टू वन। तो ये कितना हो गया फोर बाई सिक्स, तो ये हो गया आपका y स्क्वायर अपॉन थ्री और इज इक्वल टू कितना हुआ ये four by three, two by three, तो it comes out to be three. ये और ये कैंसिल हुआ तो ये कितना हो गया y is equal to plus minus one. तो फाइनली हमें एलिप्स का भी मिल गया और पैराबोला का भी मिल गया। एंड सिंपली अगर आप ऑब्जर्व करते हो तो ये आपका क्या बन रहा है, ट्रेपीजियम। तो ट्रेपीजियम का एरिया आप कैसे निकालोगे, ट्रेपीजियम का एरिया निकालने के लिए कुछ नहीं करना है आपको। ट्रेपीजियम का एरिया निकालने के लिए twice of this plus this और into the distance between these two, ठीक है ना। तो ये आपको बेहतरीन सा कैलकुलेशन देता है और इसमें आपका जो 35 है वो आपका एक आंसर फाइनल होता है। तो this is also correct choice. तो इसमें दो ऑप्शन सही है और बट ऑब्वियसली दो क्वेश्चन, दो ऑप्शन गलत हैं, ठीक है सर। और आप आराम से पिक्चर परफेक्ट देख सकते हैं, कंप्लीट कैलकुलेशन है, ठीक है सर। ये आपका three minus six and the area of quadrilateral comes out to be thirty five, ठीक है। चलिए आगे बढ़ाते हैं बात को। तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन ऑफ कोर्स अनडाउटली काफी महँगा क्वेश्चन था, एक एवरेज स्टूडेंट इसको अटेम्प्ट करने में काफी दिक्कतें मशक्कतें हुई होंगी। पढ़ लेते हैं एक बार। Let f such that close 0 से 1 tending to close 0 से 1 be the function defined by f of x is equal to x cube by 3 minus x square plus 5 by 9 x plus 17 by 36. Consider the square region. Square region है जीरो से 1 क्रॉस 0 से 1. G, अब ये G क्या है वो देखें और R क्या है वो देखते हैं ना। तो देखें G क्या बोलता है, x comma y belongs to S, ठीक है ना। Y greater than f of x be called green region और R, तो ग्रीन रीजन किसको बोला है और रेड रीजन किसको बोला है वो इन्होंने मेंशन करा है। X कॉमा y तो एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला है ना, तो एक को बोल दिया ग्रीन रीजन और एक को बोल दिया रेड रीजन। आगे बोला गया है लेट एल एच, अब ये एल एच क्या है, x comma h belongs to S such that x belongs to 0 से 1 be the horizontal line drawn at a height of, ठीक है ना, 0 से 1 के बीच में आपको हॉरिजॉन्टल लाइन खींचनी है, that is called L H. Then which of the following statement is true, ठीक है साहब। तो सबसे पहला काम क्यूबिक है, ठीक है ना। तो अगर अपन इसके रफ ग्राफ की बात करें तो ऑफकोर्स इसका रफ ग्राफ जो होगा वो कैसा होगा, इसका जो रफ ग्राफ होगा वो ऑफकोर्स ऐसा ही होगा, लीडिंग कोएफिशिएंट आपका पॉजिटिव है, लेकिन हमें पूरे की बात ही नहीं करना, हमें तो सिर्फ कितने में बात करना है, जीरो से वन में, ठीक है सर। तो इसके लिए Best आपका क्या है, point of maxima, point of minima, और सारी बातें निकाल लेते हैं। तो शुरू करते हैं अपन। तो अगर अपन इसको डिफरेंशिएट करते हैं तो एफ डैश कितना आ जाएगा भाई, एफ डैश आ जाएगा आपका three x square upon three, मतलब एक्स स्क्वायर और माइनस का टू एक्स और प्लस का फाइव बाई नाइन, ये आ गया आपका क्या, एफ डैश, है ना। तो ये हो गया आपका एफ डैश ऑफ एक्स। अब f dash of x is equal to zero पटकते हैं, ठीक है ना। तो ये कितना होगा भैया, ये हो जाएगा आपका एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर और माइनस वन करा तो माइनस का फोर बाय नाइन, ठीक है ना, इक्वल टू जीरो। तो ये आपको क्या दे जाएगा, ये अपने को दे जाएगा एक्स इज माइनस वन, है ना। तो एक्स माइनस वन यहाँ कर देता हूँ मैं, फिर चलते हैं अगले पक्ष पे। तो x minus one is equal to कितने आ जाएंगे, दो आ जाएंगे, एक तो आ जाएगा टू बाई थ्री और एक आ जाएगा टू बाई थ्री और एक आ जाएगा फाइव बाई थ्री। तो पॉइंट टू बी नोटेड, इस फाइव बाई थ्री को तो इग्नोर करें बिकॉज हमें जीरो से वन में ही खेलना है, तो एक्स के इस वैल्यू को तो अपन इग्नोर कर सकते हैं ना। ये वन हटा देता हूं तो एक्स के दो वैल्यू और इसको हम रख लेते हैं because it belongs to zero से वन, ठीक है सर। अच्छा, point to be noted, x is equal to two by three है ना, तो पहले आने वाला of course point of maxima होगा, यहाँ पर हमें मैक्सिमा अचीव होने वाला है। और साथ में अब इसका एक रफ सा फोटो बना लेते हैं ना, रफ सा फोटो अपन बनाए, इससे बेहतर होगा हमारे पास। इसका एक रफ सा फोटो कुछ ऐसा बन जाएगा, है ना। ये देखिए जीरो से वन में ये आपको पूरा कैलकुलेशन दे दिया है, दिस इज एफ डैश, है ना, एफ डैश ये आपका कैलकुलेशन। अच्छा, पॉइंट टू बी नोटेड, अगर अपन एफ ऑफ जीरो का वैल्यू निकालें, f of one by three का निकालें, तो जीरो पे और वन बाई थ्री पे, तो जीरो पे आ रहा है सेवनटीन बाई थर्टी सिक्स और एफ ऑफ वन कितना आ रहा है थर्टीन बाई थर्टी सिक्स, और एफ ऑफ वन बाई थ्री निकालते हैं तो one eighty one by three twenty four, है ना। ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव भी था, कंसेप्चुअल तो था ही था। So further this is all about the actual figure, है ना। तो जीरो से वन में ये हमारे पास ये आ गया, है ना। तो this is the red region और this is the green region, green और दिस इज रेड, जैसा कि उन्होंने बोला था। अब बात करते हैं अपन वन बाय वन एक एक करके, है ना। तो सबसे पहले तो रेड रीजन का अगर अपन एरिया निकालें तो it comes out to be कितना, जीरो से one f of x d x, zero से one f of x d x निकालते हैं तो कितना आ रहा है ये वन बाई टू। और इसका टोटल एरिया अपन देखें तो वन आएगा, है ना, one into one length breadth. तो ध्यान से देखिएगा, अगर ग्रीन एरिया आपका वन बाई टू आ रहा है तो ऑफकोर्स बचा हुआ कितना होगा, रेड एरिया। तो ये दोनों ही आपके कैसे आएंगे, बराबर, same with one by two, one by two. अब ये क्या बोल रहा है, अब पूरा खेल हो रहा है किसका, लाइन का, है ना। अब लाइन को वन बाय वन डिस्कस करते हैं अपन। तो देखें अब जरा, हाँ जी, अब वन बाय वन अपन एक एक करके ऑप्शन देखते हैं ना। तो पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है, there exist an H between one by four to two by three such that area of the green region above the line LH equals to equals to the area of the green region below the line LH, है ना। तो ये क्या बोल रहा है, लाइन के ऊपर वाला ग्रीन एरिया और सॉरी थोड़ा कंफ्यूजिंग है, आराम से पढ़िएगा। There exist H belongs to one by, एक ऐसा एच होगा, एक ऐसी लाइन होगी, एक ऐसी लाइन होगी, ये हमारा ग्राफ था, ठीक है ना, एक ऐसी लाइन होगी, ये हमारा कुछ ऐसा ग्राफ आया था ना ये, तो एक ऐसी लाइन होगी वन बाय फोर और टू बाई थ्री के बीच में, such that area of the green region above the line, है ना, ये हमारा ग्रीन रीजन था। तो एक लाइन ले लेते हैं अपन जिसके ऊपर का ग्रीन रीजन और इसके नीचे का जो रेड रीजन है वो कैसा होगा, इक्वल होगा, ठीक है ना। तो क्या ये पॉसिबल है? तो यार बहुत सीधी सी बात है, हमारा जो लाइन होगा वो कहाँ होगा, ये देखिए। अब एग्जैक्टली ये क्या चाहते हैं, ऑप्शन ए की बात कर लें अपन, ठीक है ना। तो हम क्या कर रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि इक्वल एरिया होना चाहिए। तो जाहिर सी बात है अगर मैं कहीं पर भी एक लाइन लेता हूँ ना, कहीं लाइन ले लेता हूँ, ठीक है ना, तो ये वन है, अगर इसे मैं यहाँ से हाइट ले लेता हूँ तो एरिया कितना होगा, one by H into one, ठीक है ना। और एरिया इक्वल हो तो यार जाहिर सी बात है ये टोटल एरिया ग्रीन वाला कितना है, वन बाई टू, अब इसका भी आधा कितना होगा, वन बाई फोर, है ना। तो ये कितना हो जाएगा आपका वन बाई, ये चाहते हैं कि वन माइनस एच इंटू है, ये वाला एरिया कितना हो, वन बाई फोर, यहां से कितना आएगा एच, थ्री बाई फोर, लेकिन वो वन बाई फोर और थ्री टू बाई थ्री को बिलोंग नहीं कर रहा, क्योंकि वो तो बोल रहा है पॉइंट टू फाइव और पॉइंट सिक्स के बीच में, and it comes out to be three by four. तो पहला ऑप्शन तो आपका गलत हो गया। अब दूसरे ऑप्शन की बात करें अपन, दूसरा ऑप्शन, दूसरे ऑप्शन में देखें तो दूसरा ऑप्शन हमारा बोलता है, दूसरा ऑप्शन बोलता है there exist h belongs to one by four to two by three such that the area of the red region above the line L H equals the area of the red region below the line L H, है ना। तो इस बार ये बोलता है कि भाई क्या कहीं पर एक ऐसी, कहीं पर क्या कोई ऐसी लाइन होगी जिसके लिए ये वाला एरिया और ये वाला एरिया कैसा हो, सेम हो। तो सेम, टोटल रेड एरिया हो चाहे टोटल ग्रीन एरिया हो, दोनों का एरिया तो वन बाई टू आया, तो उसका भी आधा कितना हो जाएगा, वन बाई फोर, है ना। तो एच इंटू हम ले लेते हैं लाइन, तो ओरिजिन से यहाँ तक हमने एक एच डिस्टेंस पर लाइन ली, तो h into one is equal to कितना होना चाहिए, वन बाई फोर। तो एच इज इक्वल टू कितना आया, वन बाई फोर, ठीक है ना। तो ऑफकोर्स ये क्लोज इंटरवल है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखें तीसरा और चौथा, तीसरा और चौथा ऑप्शन, पहला ऑप्शन और दूसरे ऑप्शन में से फाइनलाइज करना फिर भी काफी आसान था, पार्शियल मार्किंग के आपको नंबर मिल सकते थे, लेकिन थर्ड और फोर्थ ऑप्शन, ठीक है ना, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन को थोड़ा सा अच्छे से देखना होगा। ध्यान से देखें, there exist an h belongs to one by four से two by three such that the area of the green region, है ना, area of the green region above the line L H equals the red region below the line L H। ध्यान से देखिएगा, तो सबसे पहले हम काम करेंगे इनके लिमिटिंग पॉइंट पर काम करते हैं, वन बाय फोर पर और टू बाई थ्री पर, वन बाय फोर पर और टू बाई थ्री पर, है ना। तो वन बाय फोर और टू बाई थ्री पे अगर अपन काम करें तो ये क्या बनेगा भाई, ध्यान से देखिएगा, वन बाय फोर और two by three limiting points पर अगर अपन बात करें तो लिमिटिंग पॉइंट्स पर <clears throat> देखिएगा, आप कैलकुलेशन से फ्री रहिए, ये तो सिर्फ एक प्रोटोकॉल था, हमें कुछ ना कुछ तो देना ही था। अब सिर्फ आप लॉजिकल कॉन्सेप्ट को पकड़ने की कोशिश करिएगा, है ना। तो गौर फरमाइएगा, ये बोल रहा है कहीं तो भी एक दूर तलक खूबसूरत सी एक लाइन होगी, है ना। तो one by four, one by four क्या होगा, ये हमारा आ रहा था कितना, ये हमने निकाला था मैक्सिमम वन बाई थ्री और इस पर वैल्यू आ रहा था पॉइंट फाइव से ऊपर। वन बाई फोर यानी कहीं तो भी एक लाइन रही होगी, वन बाई फोर, हमारा वन बाई फोर जो है यहीं कहीं रहा होगा ना, ये वाली लाइन। तो अब जरा ध्यान से देखिए, अगर मैं इस वाली लाइन के ऊपर देखूं और नीचे देखूं तो ऑफकोर्स यहां पर ग्रीन एरिया तो कंप्लीट है, तो ग्रीन एरिया ज्यादा होगा रेड रीजन वाले एरिया से। इस लाइन के नीचे जो रेड रीजन है और इसके ऊपर जो ग्रीन रीजन है, तो ऑफकोर्स ग्रीन रीजन की कैप्चरिंग तो पूरी है, ऑल दो रेड और ग्रीन दोनों कैसे हैं, इक्वल है एरिया वाइज, ठीक है सर। तो हम क्या चाह रहे हैं, ये चाहते हैं तो अगर अपन वन बाय फोर पे बात करें, वन बाय फोर पे बात करें, यहां पर कहीं पर होगा, तो वन बाय फोर पर अगर हम बात करें तो ये हमारे पास क्या होगा, ये सबसे ग्रीन एरिया ज्यादा होगा, है ना, ज्यादा होगा किससे, ग्रीन एरिया ज्यादा होगा हमारे लाइन के नीचे रेड से। और अगर मैं दूसरी एक्सट्रीमिटी पे बात करूं किस पर, टू बाई थ्री पर, अगर मैं टू बाई थ्री पे बात करूं तो टू बाई थ्री तो काफी ऊपर आएगा, टू बाई थ्री तो काफी ऊपर आएगा। तो इस बार इसके ऊपर वाला ग्रीन एरिया कम होगा, इसके नीचे वाले, क्योंकि इस लाइन के नीचे अगर मैं सेकंड एक्सट्रीम लिमिटिंग वैल्यू पे काम करता हूं तो इसके नीचे जितना भी रीजन होगा वो रेड वाला ज्यादा होगा, ठीक है ना। तो मैं वापस ऑप्शन पे आता हूं, मैं वापस ऑप्शंस पे आता हूं, तो एक बार देख लेते हैं अपन क्या बोल रहा है ये। तो ये बोल रहा है there exist this such that the area, तो हमने क्या देखा था, अगर मैं वन बाय फोर वाले पे काम करता हूं तो ये वाला एरिया ज्यादा होगा, ठीक है ना, और line L H area of the red region, और जब मैं टू बाई थ्री वाले पे काम करता हूं तो इस बार कौन सा होगा, रेड रीजन ज्यादा होगा। तो यार कहीं तो इन दोनों लाइनों के बीच में, तो यूं देखिएगा, मैं वन बाय फोर से, मैं वन बाय फोर से, मैं वन बाय, यूं देख लें, यहां एक नया फिगर देख लेते हैं। अगर मैं वन बाय फोर से वन टू बाई थ्री पर आता हूं, ठीक है ना, तो वन बाय फोर से चलते में ग्रीन रीजन ज्यादा था और टू बाई थ्री पर पहुंचते तक क्या हुआ, रेड रीजन ज्यादा हो गया। तो कहीं तो भी इस लाइन को मैं जैसे जैसे ऊपर ले जाऊंगा तो एक जगह तो ऐसी आएगी जहां पर रेड और रेड और ग्रीन रीजन क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और शायद ये हमको कहां से इंडिकेट होता है, आईवीटी इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम से, ठीक है ना। तो इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम हमको बोलती है कि अगर मैं यहां से इस लाइन को चलाना शुरू करता हूं ऊपर की ओर, है ना, टिल थ्री बाय फोर, तो बीच में एक जगह ऐसी पक्का आएगी वन बाई टू और three by, sorry one by four और टू बाई थ्री के बीच में, जहां पर ये दोनों एरिया क्या होंगे, सेम होंगे। And same is the concept goes for the option four. तो ये दोनों के दोनों ऑप्शन आपके क्या होंगे, ओके होंगे। तो correct answer sir all these three, है ना। चलिए आगे बढ़ाते हैं बात को। तो ये क्वेश्चन अपने आप में खूबसूरत था, ठीक है। अब मैं आ रहा हूं सेक्शन थ्री पर, सेक्शन थ्री पर, है ना।
हेलो बच्चों, अपने पास सेक्शन जो सेकंड है वो बच्चों अपन स्टार्ट करते हैं। Myself Pradeep Takhar, T mathematics, CLC Sikar बच्चों। तो बच्चों अपने पास जो पेपर का पैटर्न है वो सेक्शन बी के अंदर हमारे पास बच्चों है। इसमें बच्चों टोटल आपके पास चार सवाल हैं और बच्चों एक सवाल आपके पास तीन मार्क्स का सवाल है बच्चों, प्लस थ्री और माइनस वन बच्चों इसमें पैटर्न का बच्चों दिया हुआ है, ठीक है बेटा। तो ये आपके पास जस्ट एक single type, single choice type के बच्चों सवाल हैं। तो बेटा इसका पहला सवाल देखिएगा, नेक्स्ट, ठीक है ना, ये बच्चों देखिएगा, आप बच्चों सवाल को ढंग से पढ़िएगा। बच्चों अपने पास क्या है, एफ बच्चों जीरो, डोमेन इसका है जीरो कॉमा वन से लेके बेटा आर में दिया है, ठीक है ना। और बच्चों फंक्शन को आपके पास ऐसे डिफाइन किया है, एफ एक्स बराबर under root of N, right. And बच्चों एक्स आपके पास बिलोंग कर रहा है one upon one by N plus one से लेके बच्चों वन अपॉन एन, जहां बच्चों एन आपका बेटा नेचुरल नंबर से आ रहा है, ठीक है। तो बेटा आप लोग एफ एक्स को गेस कर सकते हो कि बच्चों एफ एक्स तुम्हारे पास कैसा टाइप का फंक्शन बच्चों बनने वाला है, ठीक है ना। आप जैसे देखो बेटा एफ एक्स तुम्हारे पास आपने देखा कि बच्चों जब मैंने एन को एक रखा तो बच्चों ये बनेगा वन बाई टू से लेके बेटा वन बनेगा, बच्चों वन बाई टू से लेके वन में बच्चों आपके पास आंसर क्या आएगा, रूट एन बच्चों, मीन्स वन आएगा। फिर बच्चों एन को मैंने दो रखा तो मेरे पास आएगा वन बाई थ्री से लेके वन बाई टू, मीन्स बच्चों एक बटा तीन से लेके एक बटा दो के अंदर मेरे पास ये क्या आने वाला है, ये बच्चों मेरे पास बनेगा रूट टू बच्चों बनेगा ना, root two will be like, like something here. और बच्चों वन बाई थ्री से वन बाई फोर के अंदर बच्चों ये टू बनेगा, ऐसे करके बच्चों बनेगा। सो आप बच्चों बोल सकते हैं कि तुम्हारे पास जो एफ एक्स फंक्शन है ना वो बेटा कैसा टाइप का फंक्शन है, that is like one by root x type बच्चों फंक्शन बनेगा, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि बच्चों if n is very very large, so बच्चों ये क्या बनेगा, लगभग आपके पास इनफाइनाइट को टेंड करेगा, और बच्चों इनफाइनाइट कहां पे जाएगा अभी, one upon infinite will be zero, ठीक है ना। तो बच्चों एफ एक्स आपके पास one upon root x type का एक फंक्शन बनने वाला है, राइट। तो बेटा हमने एफ एक्स को ऑब्जर्वेशन से देख लिया कि बेटा एफ एक्स मेरे पास क्या है, बेटा एफ एक्स मेरे पास एक बटा रूट एक्स है, ठीक है ना। अब बच्चों सैंडविच थ्योरम से अपन सवाल को डायरेक्टली बच्चों कर सकते हैं, ठीक है ना। अब यहां देखिए बेटा एफ एक्स बच्चों मैंने ये कंसिडर कर लिया, राइट। तो बच्चों अब यहाँ पे ना आपको लिमिट फाइंड करना है, बच्चों आपको फाइंड करना है then limit x tends to zero f of x into बच्चों जी एक्स फाइंड करना आपको। तो बेटा सिंपली कुछ भी नहीं करना आपको, आप बच्चों यहां से क्या कर दो इसको, यहां बेटा आपको इसको एफ एक्स से गुणा कर दो, और बच्चों एफ एक्स आपके पास क्या है, वन बाई रूट एक्स है बेटा, तो वन बाई रूट एक्स, और बच्चों यहां पर भी क्या कर दो आप one by root x apply कर दीजिए आप। अब बच्चों आपने कैलकुलस के अंदर जो आपका चैप्टर लिमिट वाला चैप्टर बच्चों, उसमें आपके पास एक सैंडविच थ्योरम बच्चों नाम से एक थ्योरम आती है, आप बच्चों उस थ्योरम को यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो तुम्हारे पास बच्चों ये वाला पार्ट कैंसिल आउट। अब बच्चों लिमिट आप लगाएंगे यहाँ पे लिमिट x tending to zero, और बच्चों यहाँ पर भी limit x tending to zero, बच्चों यहाँ पर भी limit x tending to zero बेटा, तो ये टू पे जा रहा है बेटा। आप इंटीग्रेशन करेंगे बेटा यहाँ पे आप सिंपली वन माइनस टी को बच्चों यू स्क्वायर पुट करके आप इसका लिमिट निकाल सकते हो, ये भी बच्चों तुम्हारे पास टू पे जाएगा। सो भाई सैंडविच थ्योरम हमारे पास limit x tending to zero f x into g x बच्चों कहां पे जा रहा है, बच्चों टू पे जा रहा है, ठीक है ना, कहां पे जा रहा है बच्चों, टू पे जा रहा है। सो इक्वल टू बेटा टू पे आ जाएगा ना। बिल्कुल मतलब एक थोड़ा सा अच्छा सवाल था जिसमें सैंडविच थ्योरम का डायरेक्टली बच्चों यहाँ पे एप्लीकेशन आपके पास था। बच्चों इसमें सबसे मेन जो चीज है वो तुम्हें ये देखना है कि बच्चों एफ एक्स को आपको ढंग से यहाँ पे कंसिडर बच्चों करना होगा, ठीक है ना, right. So option will be C will be correct option. Next सवाल पे आ जाओ बच्चों, नेक्स्ट सवाल बच्चों, नेक्स्ट सवाल तुम्हारे पास वही है ना, थ्री डी का सवाल बच्चों है। बच्चों नेक्स्ट सवाल हमारे पास थ्री डी का सवाल है। इसमें सवाल दिया let cube with the cube है ना, with the set of vertex x one x two x three बच्चों, मींस एक क्यूब बच्चों बन गया।
और जहां बच्चों x one x two x three zero comma one से आ रहे हैं, ठीक है ना। Let F be the set of all twelve lines, ठीक है। एक बच्चों क्यूब बन गया, उसमें ट्वेल्व लाइंस वाला, मतलब उसके डायगोनल्स बच्चों उसके साइड सब मिला के ट्वेल्व लाइंस को बच्चों कंसिडर कर रहा है, containing the diagonals of six faces of the cube, cube बेटा। Let S be the set of all four lines containing the main diagonals, ठीक है ना बच्चों, मेन डायगोनल्स का सेट आपके पास बच्चों एस है, ठीक है ना। For instance the line passing through the vertex zero zero and one comma one, बेटा वो ऑब्वियस बात आपके पास एस में होगा, क्योंकि बच्चों जीरो जीरो एंड बच्चों वन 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 से है ना, जो लाइन पास करेगी वो आपके पास मेन डायगोनल बच्चों बनने वाला है। And for lines L one and L two बच्चों डिस्टेंस को उसने नोट किया है, है ना, the shortest distance between them, ठीक है। Then the maximum value of D one D of L one comma L two बच्चों, है ना। एल वन बच्चों आपके पास सेट वहां से एफ से है और बच्चों एल टू बच्चों आपके पास सेट एस से भी, ठीक है ना। तो बेटा आप इसका डायग्राम बना सकते हो, बिल्कुल सिंपल सा इसका डायग्राम बनेगा बेटा। देखिएगा ये आप बच्चों डायग्राम यहाँ पे बना सकते हो, ठीक है ना। जैसे देखिएगा ये बच्चों तुम्हारे पास क्या अभी zero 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 बेटा, ये पी तुम्हारे पास वन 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 बेटा। तो बेटा ये तुम्हारे पास किसमें आ गया बोलो भाई, दिस इज बेटा इन एफ, क्योंकि एफ में क्या भाई बच्चों उसमें आपके डायगोनल्स हैं, उसमें बच्चों साइड्स है ना, उसमें कंप्लीट जो लाइंस का सेट है वो बच्चों किसमें आपके पास बच्चों एफ में है। और बच्चों ये आपके पास बच्चों क्या बनने वाला भाई, एक मेन डायगोनल बन गया। आप बेटा इसको ले सकते हो या बच्चों आप इसको भी ले सकते हो यहाँ से ना, ये वाला डायगोनल बच्चों आप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो, ठीक है ना, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सही में आंसर आएगा। अब बच्चों आप है ना इस ओपी डायगोनल का समीकरण क्या आएगा बोलो बच्चों, ओपी डायगोनल में क्या बोलो भाई, एक बच्चों यहाँ पे वर्टेक्स जीरो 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 और बच्चों पी वर्टेक्स हमारे पास क्या भी वन कॉमा वन कॉमा वन बेटा। तो ओपी जो लाइन है इसका बच्चों आपके पास जो इक्वेशन बनेगा वो क्या बनने वाला है बेटा, कोई एक पॉइंट मान लीजिए ले लिया आपने, इसके डी आर बनेंगे बेटा वन वन वन, तो बेटा ओपी लाइन का समीकरण हमारे पास बन गया ये वाला, ठीक है। इसी प्रकार से बच्चों है ना, लेट से इस एबी लाइन का इक्वेशन हमारे पास क्या बन गया बेटा, किसी एक पॉइंट से इसको पास करवा दीजिए आप, एंड बच्चों इसके डी आर क्या बनेंगे बोलो बेटा, D R will be like zero and one and बच्चों माइनस वन है ना, जीरो वन माइनस वन, एंड बच्चों पास करवा सकते हो इधर पॉइंट ए से एंड बच्चों पॉइंट बी से। मैंने बेटा इसको पॉइंट ए से पास करवा दिया है, so x minus one upon zero, y minus one, y minus zero upon one and बच्चों z minus one upon minus one. अब बच्चों आपको ना शॉर्टेस्ट जो डिस्टेंस है बच्चों ना मैक्सिमम वैल्यू बच्चों फाइंड करना भी डिस्टेंस का, तो बच्चों ऑब्वियसली बात यार सिंपल है बेटा, ओपी लाइन और बच्चों तुम्हारे पास एबी लाइन, इन दो लाइंस के बीच का बच्चों आपको है ना स्क्यू लाइन है यार ये, इनका बच्चों डिस्टेंस का बीच का फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए यार, वो तुम्हारे पास क्या होता भाई आप जानते हैं यार, x two minus x one, y two minus y one और बच्चों जेड टू माइनस का जेड वन, इसका मोड, और बेटा ए वन है ना, बी वन, सी वन और बच्चों ए टू, बी टू और सी टू बेटा, और डिवाइड किससे करना आपको बेटा इसको A vector cross B vector का होल का मोड बच्चों, आप बेटा ये फॉर्मूला लगाएंगे तो तुम्हारे पास वन अपॉन रूट सिक्स बच्चों आंसर आ गया, ठीक है ना, one by root six will be the answer, ठीक है। तो बच्चों इस सवाल का जो हमारे पास आंसर आ रहा है बच्चों आपके पास आएगा वन बाई रूट सिक्स। तो बच्चों तुम्हारे पास ये पहला पार्ट बच्चों इसका सही आंसर हो गया वन बाई रूट सिक्स, ठीक है, यस बढ़िया, ठीक है। तो बच्चों JEE के अंदर ये थोड़ा सा एक आपके पास अच्छा सवाल था, बहुत बढ़िया सवाल था बच्चों, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर हमारे पास बच्चों सिक्स है। बच्चों इस सवाल को आपको ढंग से बनाना है, ठीक है। लेट एक्स बच्चों आपके पास क्या है भाई, x comma y belongs to Z cross Z. बच्चों इस बात का अर्थ आपके पास क्या है कि बच्चों ये सेट एक्स है वो तुम्हारे पास इंटीग्रल पॉइंट्स का बच्चों कलेक्शन है, ठीक है। क्यों बच्चों, क्योंकि एक्स आपका जेड से और वाई भी कहां से बच्चों आपका जेड से आ रहा है, ठीक है। एंड बच्चों इसी रीजन एक्स के अंदर है ना, x square upon eight plus y square upon twenty less than बच्चों वन है। एंड वाई स्क्वायर क्या है, y square is less than five x. Three distinct points P, Q and R are randomly chosen from X. बच्चों इस सेट एक्स से है ना अपन थ्री रैंडमली बच्चों पॉइंट्स को चूज कर रहे हैं। Then the probability that P, Q and R form a triangle whose area is a बच्चों पॉजिटिव इंटीजर। ये वाली बात बच्चों आपको ढंग से बच्चों फोकस करना है, ठीक है ना। इज तो बच्चों आपके पास एक रीजन एक्स बनेगा है ना, और बच्चों रीजन एक्स किससे हो रहा है, that is bounded by that ellipse and parabola, right. And बच्चों उस सेट एक्स के अंदर है ना आपको तीन पॉइंट्स को ऐसे चूज करना है so that that area of that triangle becomes an integer, ठीक है, बिकम्स इंटीजर, पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। तो यार इसके लिए आपके पास है ना सवाल तो प्रोबेबिलिटी का है, लेकिन बच्चों आपके पास जो कंसेप्ट है वो किससे लगेगा भाई, बच्चों आपके पास इलिप्स और पैराबोला से बच्चों आपको यूज करके आपको इसको सोल्व करना होगा, ठीक है। तो आपके पास ये वाला डायग्राम बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। लाइक <clears throat> ये बच्चों मेरे पास यहाँ पे इलिप्स बन गया, ये वाला बेटा आपके पास ऐसा करके इलिप्स बन गया, ठीक है, ठीक है। और बच्चों ये पॉइंट क्या आएगा, एक्स स्क्वायर अपॉन एट है ना, तो बच्चों ये पॉइंट बनेगा तुम्हारे पास रूट एट कॉमा जीरो, ठीक है। और बच्चों पैराबोला तुम्हारे पास क्या बोलो भाई, ये बच्चों पैराबोला है, दैट इज वाई स्क्वायर बराबर पांच एक्स, ठीक है भाई। बच्चों इलिप्स हमारे पास है x square upon eight plus का वाई स्क्वायर अपॉन ट्वेंटी बराबर बेटा एक आ रहा है, ठीक है ना। ये चीज हमारे पास बच्चों आ रही। आप बच्चों यहाँ पे क्या कर सकते हो भाई, आप बच्चों यहाँ पे ये पॉइंट निकाल सकते हो। इसको मैंने पॉइंट ए मान लिया, इसको बच्चों पॉइंट यहाँ पे बी मान रहा हूँ, ठीक है। अभी बी पॉइंट बच्चों कैसे फाइंड करेंगे यार, वहां वाई स्क्वायर की जगह बच्चों आप फाइव एक्स रख दीजिए आप, तो तुम्हारे पास बनेगा x square by eight plus का फाइव एक्स अपॉन ट्वेंटी बराबर बच्चों एक, तो ये बन गया ट्वेंटी बच्चों यहाँ पे, या फिर आप बच्चों यहाँ पे फोर से कैंसिल कर दो, एट बच्चों एलसीएम ले लीजिए आप, तो एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स इक्वल टू बेटा एक वन, है ना। तो बन गया एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस का एट बराबर जीरो बच्चों। तो इसके फैक्टर सभी कर लीजिए यार, एक्स स्क्वायर प्लस का चार एक्स माइनस का दो एक्स माइनस का आठ बराबर जीरो। एक्स बच्चों कॉमन आ गया, एक्स प्लस का चार माइनस का दो इंटू एक्स प्लस का चार बराबर जीरो। तो बच्चों एक्स का मान एक तो आ गया दो और एक बच्चों मान का माइनस चार, ठीक है। तो बच्चों आपके पास क्या भाई बेटा, ये जो पॉइंट आपके पास बन रहा है ये बन रहा है बच्चों एक्स बराबर दो वाला पॉइंट बनेगा ही, ठीक है भाई। तो बच्चों एक्स को दो रखा मैंने यहाँ पे, यदि बेटा एक्स को मैंने दो रखा तो वाई मेरे पास क्या आएगा भाई, रूट टेन बच्चों आएगा, रूट टेन। तो बच्चों ये तुम्हारे पास रीजन आ गया ना बच्चों, ये तुम्हारे पास एग्जैक्ट बच्चों ये तुम्हारे पास रीजन आ गया, ये वाला रीजन, ठीक है ना। ये बच्चों इसकी बात कर रहा हूं। तो यार इसके अंदर बच्चों मुझे देखना पड़ेगा कि है ना इंटीग्रल पॉइंट्स कौन कौन से आ सकते हैं भाई, ठीक है ना। इस बाउंडेड रीजन के अंदर मुझे देखना पड़ेगा कि बच्चों मेरे पास इंटीजर्स है ना, इंटीग्रल पॉइंट्स कौन कौन से आ रहे हैं, ठीक है। क्योंकि बेटा उसने साफ साफ सवाल में लिखा है कि तुम्हारे पास जो कैपिटल बच्चों एक्स है ना उसमें क्या भाई बच्चों स्मॉल एक्स स्मॉल वाई दोनों कहां से आने चाहिए बताओ, they from, they are from set of integers, ठीक है। तो अब देखिए आपके पास, अब बच्चों अपन एक बार इसको देखें तो हमारे पास ये बच्चों पॉइंट बनेगा आपके पास, ठीक है ना। ये बच्चों मैंने यहाँ पे डायग्राम है ना ड्रॉ कर रखा है। तो अब बेटा आपके पास ये पॉइंट्स आ गया, तो आप पॉइंट्स को भी यहाँ पे, अब बच्चों पॉइंट्स को आप यहाँ पे ना काउंट कर सकते हो यार। देखो आपके पास बच्चों ये रीजन था यार, बच्चों इस रीजन के अंदर आपके पास देखेंगे आप तो बेटा आपके पास है ना ये पॉइंट क्या लगभग बच्चों रूट टेन, लगभग थ्री पॉइंट बच्चों टू के आसपास आएगा। और प्यारे बच्चों ये पॉइंट लगभग तुम्हारे पास टू इंटू रूट टू, तो टू इंटू वन पॉइंट फोर, तो टू पॉइंट एट के आसपास आएगा ये। So this is like two point eight के आसपास बच्चों, ठीक है ना। तो बेटा इसी के अंदर आपको बस है ना इंटीग्रल पॉइंट्स काउंट करने भी। तो बच्चों पहले मैंने मान लीजिए यहाँ पे वन कोमा जीरो रखा तो वन कॉमा वन भी आपके पास इनसाइड ही आएगा, इस रीजन के इनसाइड ही आएगा। बेटा वन कोमा टू भी क्या भी इनसाइड में ही आएगा, ठीक है ना। क्या बच्चों वन कोमा थ्री आएगा क्या बोलो इसमें भी बच्चों वन कोमा थ्री इसमें आ सकता है क्या भाई बच्चों वन कोमा थ्री तो इस पैराबोला से बाहर निकल गया, ठीक है ना। आपने एक्स को थ्री रखा तो बच्चों आपके पास ये इनसाइड में नहीं आएगा, ठीक है ना। अब बच्चों मैंने यहाँ पे क्या भी वन कोमा माइनस वन और आपके पास वन कोमा माइनस का टू बच्चों, ठीक है, ओके ना। जब बच्चों आपने एक्स को देखो यार, जब आप लोगों ने एक्स को एक रखा तो बच्चों तुम्हारे पास ये वाली बात क्या बन जाएगी यार भाई, एक को बच्चों टू तक जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। अब बच्चों आपके पास दो कमा जीरो वाला पॉइंट अपन देखेंगे तो बच्चों दो कमा जीरो वाले पे क्या कर आएंगे बताओ भाई, एक्स को दो तो वाई को जीरो बेटा, फिर तुम्हारे पास दो कमा एक बेटा यहाँ पे आ जाएगा भाई, ठीक है, और दो कमा तीन तक बच्चों जा सकते हो आप, क्यों, क्योंकि ये वाला कोऑर्डिनेट तुम्हारे पास क्या दो कमा तीन पॉइंट दो बेटा, है ना, तो दो कमा एक, फिर बच्चों दो कमा दो और फिर बच्चों दो कमा तीन, फिर बच्चों यहाँ पे दो कमा माइनस एक, दो कमा माइनस का दो बच्चों और दो कमा माइनस का तीन। तो बच्चों टोटल तुम्हारे पास इंटीग्रल पॉइंट्स जो यहाँ पे इस रीजन के अंदर आ रहे हैं बच्चों वो कितने बन गए यार, दे आर फाइव बच्चों यहाँ पे, सात यहाँ पे, तो टोटल बच्चों बारह पॉइंट ऐसे आ गए जो बच्चों क्या बोलो they are from set of integers, means बच्चों उनके दोनों जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या है बोलो भाई, दे आर इंटीजर्स एंड बच्चों इनसाइड इस रीजन के बच्चों इनसाइड में आ रहे हैं वो, ठीक है ना। तो अब मुझे बच्चों इन पॉइंट से बनने वाले है ना उन ट्रायंगल्स की बच्चों प्रोबेबिलिटी निकालनी है जिनका एरिया क्या बनेगा बच्चों, एक इंटीजर बनेगा। अब देखो यार बच्चों आपने पॉइंट्स है ना दो पॉइंट यहाँ पे लिए, ऑब्वियसली ट्रायंगल कब बनेगा, जब दो पॉइंट एक साइड में आएंगे बच्चों तीसरा पॉइंट दूसरी साइड में आएगा तभी तो बनेगा। जैसे आपके तीन पॉइंट एक साइड में आ गए तब तो ट्रायंगल बनेगा नहीं। तो प्यारे बच्चों यहां से क्या भी दो पॉइंट बच्चों एक साइड में, तीसरा पॉइंट एक साइड में, तो बेटा इनके बीच की दूरी क्या बोलो भाई, इनका एल्टीट्यूड क्या बनेगा, वन बनेगा। तो बच्चों एरिया आपके पास आएगा one by two base into height. तो बच्चों हाइट तो तुम्हारे पास ऑलवेज वन ही होगी, तो बच्चों एरिया आपके पास बन गया बी बाई टू, ठीक है ना। अब बच्चों मुझे इसको इंटीजर बनाना भी, तो इसके लिए बी तुम्हारे पास क्या आएगा, b has to be an even number. तो बच्चों बी इवन नंबर कब कब आ सकता है बोलो भाई, मतलब उनकी डिस्टेंस बच्चों इवन आना चाहिए यार बेस की, है ना। तो मान लीजिए ये पॉइंट लिया मैंने, तो एक दो और बच्चों आपके पास तीन चॉइस, मतलब तीन बच्चों ऐसे मतलब मेरे पास पॉसिबिलिटी है जिसे मैं बेटा डिस्टेंस टू बना सकता हूं। और बेटा तीन डिस्टेंस कब आएगी भाई, मतलब बच्चों अगला इवन नंबर क्या चार, तो बच्चों चार किससे आएगा भाई, एक दो तीन चार, तो बच्चों मेरे पास एक ही पॉसिबिलिटी है। इनटू बच्चों बेटा हर एक पेयर के लिए तुम्हारे पास सात चॉइस यहाँ पे यार, यहाँ पे सात पॉइंट है, यहाँ पे सात चॉइस बन गई यार, ठीक है, तो गुणा सात और प्लस। अब बच्चों यहाँ पे देखो भाई आपके पास है ना इवन डिस्टेंस कब कब बन सकती है भाई, जैसे इसको पकड़ा तो एक दो तीन चार, सॉरी एक एक, फिर दो बच्चों, फिर तीन, फिर चार और फिर बच्चों पांच, तो पांच तो यहां से आ गए यार। अब बच्चों देखो भाई चार डिस्टेंस कब कब बन सकती है भाई, जैसे मान लीजिए बेटा इसको मैंने लिया तो इसके लिए एक दो तीन चार, तो बेटा एक तो ये वाला, फिर दो, फिर बच्चों तीन, तो यहाँ पे तीन चॉइस। एक बच्चों छह डिस्टेंस कब बनेगा भाई, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है। तो बच्चों पहला और लास्ट पॉइंट अपन ले रहे हैं तो उनके बीच की जो डिस्टेंस है वो छह बच्चों यूनिट आएगी, है ना, and that is even number. तो बच्चों एक चॉइस इनटू बेटा हर एक दो बच्चों पेयर के लिए यहाँ पे क्या पांच चॉइस है, किसके लिए, फॉर द थर्ड वर्टेक्स, तो बच्चों गुणा पांच, ठीक है। अपॉन डिवाइड किससे करना प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए बेटा, रेंडमली बच्चों आप यहाँ से क्या है बारह में से आप कोई भी पांच पॉइंट आप सॉरी तीन पॉइंट बच्चों आप सेलेक्ट कर सकते हो यार। तो डिवाइड कैसे करना आपको बोलो, डिवाइडेड बाई बारह सी थ्री बच्चों, तो तुम्हारे पास बच्चों कैलकुलेट करने के बाद आएगा सेवेंटी थ्री अपॉन दो सौ बीस, ठीक है ना बच्चों। ये आपके पास सवाल का आंसर बच्चों बनने वाला है, ठीक है, सेवेंटी थ्री अपॉन दो सौ बीस, ठीक है। तो प्यारे बच्चों इस सवाल का आंसर हमारे पास हो गया सेवेंटी थ्री अपॉन दो सौ बीस, है ना। बी पार्ट बच्चों आपके पास सवाल का बिल्कुल करेक्ट बच्चों आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल बच्चों आ जाओ नेक्स्ट सवाल पे। बच्चों नेक्स्ट सवाल भी तुम्हारे पास बिल्कुल है ना, ये तो बहुत सिंपल सवाल है, कॉनिक सेक्शन का सवाल है। इसमें बच्चों आपको नॉर्मल की डायरेक्टली इक्वेशन पुट करनी है और बहुत ही सिंपल सा सिंपल बच्चों प्रॉब्लम है। मेरे हिसाब से बच्चों ये मैक्सिमम बच्चों ने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। बच्चों पी एक पॉइंट है पैराबोला के ऊपर, तो बच्चों पैराबोला हमारे पास कैसे बनेगा बच्चों, ये पैराबोला तुम्हारे पास आ गया, ठीक है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, ठीक है ना बच्चों। यहाँ पे क्या एफ बच्चों फोकस है, तो फोकस आपके पास आप जानते हो बेटा फोकस क्या होता है ए कोमा जीरो। अब बच्चों आपके पास क्या भाई the normal to the parabola at point P बच्चों, एक पॉइंट कोई पॉइंट पी तुम्हारे पास है, यहाँ पे पॉइंट पी है ना बच्चों, ये पॉइंट पी आपने मान लिया, यहाँ बच्चों आप नॉर्मल बनाया आपने, वो बच्चों क्या कर रहा भाई normal meet the x axis at a point Q बच्चों, है ना, ये पॉइंट बच्चों उसने क्यू बोल दिया भाई। तो नॉर्मल का समीकरण तुम्हारे पास क्या होता भाई, वाई बराबर एम एक्स माइनस का टू ए एम और माइनस का बच्चों ए एम क्यू बेटा, ठीक है ना। ये आपके पास बच्चों नॉर्मल का समीकरण है ना, राइट, ठीक है भाई। अब बच्चों ये वाला पॉइंट आपके पास क्या आएगा, एक्स को आपने जीरो कर दिया, सॉरी वाई को जीरो कर दिया बच्चों, तो आपके पास ये आ जाएगा टू ए प्लस बच्चों एम स्क्वायर कोमा जीरो बच्चों, है ना, ये पॉइंट आपके पास आ गया। अब बच्चों ये तुम्हारे पास ट्रायंगल बना रहे हैं, ये वाला बच्चों अपन ट्रायंगल बना रहे हैं, ठीक है ना। ये बच्चों आपका इसका डिस्टेंस, ये पॉइंट आपके पास क्या है A M square comma minus का टू ए एम बच्चों। स्लोप आपके पास क्या होता है इसका भाई माइनस एम होता है भाई, तो बेटा ये फुट है ना, फुट ऑफ द नॉर्मल आपके पास आता ही है A M square comma minus का टू एम। तो बच्चों यार ये वाई जो कोऑर्डिनेट बच्चों ना यहाँ पे, इसको डी पॉइंट मान सकते हो आप। तो बच्चों वाई कोऑर्डिनेट आपके पास क्या बन गया इसका, इस बच्चों इस ट्रायंगल का हाइट बन गया अभी। तो बच्चों पी डी आपके पास यहाँ पे क्या बन गया अभी, that is the height two M. और बच्चों इसका बेस एफ क्यू तुम्हारे पास क्या अभी बच्चों, बेस तुम्हारे पास इसका आएगा two A plus M square minus का ए बच्चों, तो बनेगा ए प्लस एम स्क्वायर भी, है ना। तो बेटा इस ट्रायंगल का जो एरिया आपके पास आ रहा है वो बोला भी बेटा है ना, the area of the triangle PFQ where F is the focus of the parabola is 120 बच्चों, then the slope m of the normal and a are both positive integers, then their pair a comma बच्चों m। तो यहाँ पे बच्चों बस सिंपल आपको है ना डिस्टेंस एरिया फॉर्मूला लगाना, one by two base into height. Base तुम्हारे पास क्या है a plus M square into बच्चों हाइट आपके पास क्या है टू ए एम बराबर बच्चों आपके पास करना चाहिए वन ट्वेंटी बेटा ये तुम्हारे पास से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब बच्चों देख लीजिए आप यहाँ से यार, है ना, मेरे पास a plus m square, sorry मेरे पास बच्चों a plus a plus m square into बच्चों ए एम, ये मेरे पास बच्चों आंसर आना चाहिए वन ट्वेंटी, है ना। अब देख लीजिए यार इसमें डायरेक्टली आप बच्चों पुट करके देख सकते हो यार कि ए को मैं क्या रखूं, जैसे मान लीजिए ए को मैंने टू रखा, बी को मैंने एम को थ्री रखा, तो बेटा यहाँ पे मेरे पास एम थ्री है ना बच्चों, तो यहाँ पे थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन प्लस का टू इलेवन, और बच्चों इलेवन इंटू टू इंटू बेटा, ठीक है, कुछ मिस्टेक बेटा इसमें होगा क्या, ए प्लस ए एम स्क्वायर आएगा ना, ए प्लस बच्चों ए एम स्क्वायर, यहाँ बच्चों आपके पास ये आएगा आपके पास two a plus a m square, ठीक है ना, अच्छा ठीक है राइट, हाँ यहाँ से बच्चों आपके पास एम कम हो जाएगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे हमने एक एम को मिस कर दिया, ठीक है ना, सॉरी ए बच्चों यहाँ पे साथ में आएगा, ठीक है ना, so it will be a plus बच्चों ए एम स्क्वायर, ठीक है ना। तो बच्चों यहाँ पे ए भी तुम्हारे पास साथ में रहेगा, ठीक है ना, ये बच्चों यहाँ पे आएगा आपके पास, ठीक है भाई। तो बच्चों अब इसको देख लीजिए आप, यहाँ पे आ जाएगा, देखो ना ये आंसर आपके पास, ठीक है ना, वन बाई टू ये रहा बच्चों, ठीक है ना, ए एम स्क्वायर इंटू बेटा वन प्लस एम स्क्वायर, ठीक है ना। बच्चों उसने ए को बाहर निकाल लिया तो यहाँ पे ए स्क्वायर बाहर आ गया, ठीक है, टू से टू बच्चों कैंसिल आउट हो गया, तो बन गया a square into m into बच्चों वन प्लस एम स्क्वायर बराबर बच्चों वन ट्वेंटी। तो आप देख लीजिए बेटा इस समीकरण के लिए भी बच्चों यदि मैं ए को दो रख रहा हूं और एम को तीन रख रहा हूं भाई, तो मेरे पास क्या बनेगा, ये चार, चार तीन बारह, और बच्चों यहाँ पे एम को तीन रखा तो नौ और एक दस, तो बच्चों आपके पास दस गुणा बारह भी क्या बन गया बेटा, एक सौ बीस बन गया भी। तो बेटा ये तुम्हारे पास बिल्कुल सही चॉइस है, कौन सी वाली, ये वाली बच्चों ना, a has to be two comma three, है ना, जो ए आपके पास दो कोमा तीन आपके पास बिल्कुल डायरेक्टली यहाँ पे सवाल का आंसर बच्चों आ रहा है। तो ये बच्चों तुम्हारे पास सेक्शन बी था पेपर वन का, जिसमें चार सवाल थे, हर एक सवाल बच्चों तीन मार्क्स का था, और बच्चों इसमें मार्किंग पैटर्न जो था वो प्लस थ्री और बच्चों माइनस वन था, ठीक है ना। टोटल बच्चों बारह मार्क्स के यहाँ पे सेक्शन बी के अंदर बच्चों सवाल आए हुए थे, ठीक है ना, राइट।
तो सेक्शन थ्री में आपके हैं छह नॉन नेगेटिव इंटीजर टाइप, मतलब अगर नहीं भी बन रहा है तो आप लगा सकते हैं जीरो या जीरो से ज़्यादा मिलेगा, है ना। करेंगे तो कुछ मिल जाएगा, सही करेंगे तो, नहीं करते हैं तो कुछ कटेगा नहीं, है ना। चलो भाई, तो शुरू करें पहला वाला क्वेश्चन। ये बड़ा स्मूथ सा क्वेश्चन है। ये बोलता है tan inverse tan x for all x belongs to, ये स्टैंडर्ड दिया हुआ है, for all x belongs to this, the number of real solution of the equation. तो जाहिर सी बात है यार, बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। इनफैक्ट बच्चों ने अपने घर से करके गए होंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है सर। तो ये आपका कितना होगा, ये हो जाएगा आपका रूट टू और मॉड कॉस एक्स, और ये वाला रूट टू, तो ये रूट टू और ये रूट टू गया, दोनों के सिर्फ आपको ग्राफ ड्रॉ करने हैं ना, दोनों के अपन को ग्राफ ड्रॉ करने हैं। तो ये हो गया आपका ऐसा, एक इधर बना लेता हूँ और एक इधर बना लेता हूँ, ठीक है साहब। ये आपका माइनस पाई बाई टू से ये मॉड कॉस एक्स का बना दिया पाई बाई टू, और ये हो गया आपका कितना थ्री पाई बाई टू, और ये हो गया आपका कितना माइनस का थ्री पाई बाई टू, फाइन। उसके बाद टेन इनवर्स टेन एक्स, तो पहली इसकी जो प्रिंसिपल ब्रांच आएगी कहाँ से कहाँ आएगी, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, है ना, तो ये एक आ गया, ऐसे ही यहाँ पर दूसरा आ जाएगा, ठीक है साहब, यह आपका दूसरा और ये आपका तीसरा। तो जाहिर सी बात है ये लाइन जो है, ये दोनों कर्व एक दूसरे को कितनी जगह इंटरसेक्ट करेंगे, तीन, तो of course the number of solutions are three. तो ये क्वेश्चन एकदम पके हुए आम की तरह था, हर बच्चा कर सकता था इसको। चलिए आगे बढ़ाते हैं बात को, और ये इसका सॉल्यूशन है ना। चलिए अगला देखिए, ये भी काफी सुंदर सा क्वेश्चन था, स्मूथ था, हर बच्चा कर सकता था इसको। ये बोलता है n greater than equal to two, be a natural number f such that zero से one, r be the function defined by this. ये फंक्शन है। अब अगर अपन ध्यान से देखते हैं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी चार की चारों स्ट्रेट लाइन है, x के अलग अलग वैल्यूज के लिए चार स्ट्रेट लाइन है। आप देखें जरा ध्यान से, अगर ऑब्जर्व कर पा रहे हैं तो x आपके सारे के सारे फंक्शंस में कैसा लीनियर है, ठीक है साहब। और n is such that the area of the region bounded by, area किस किस से बाउंड है, ये x is equal to zero और x is equal to one, y equal to zero and y is equal to f of x, और ये एरिया कितना है टोटल फोर। तो यार बहुत सीधी सी बात है, अगर अपन इसका रफ फिगर बनाते हैं, ठीक है ना, रफ फिगर बनाते हैं तो जीरो से जीरो या जीरो, तो जीरो पे कितना होगा, ये n होगा, तो x is equal to zero पे y equal to कितना है n, ठीक है। एक लाइन बनाई देता हूं आपके लिए, ठीक है, ये आपका x एक्सिस, तो ये जीरो पे ये आ गया आपका कितना n, ठीक है। अच्छा वन बाई टू एन पे कितना आ जाएगा ये, वन बाई टू एन अगर अपन यहाँ रखते हैं तो ये कितना हो जाएगा, वन बाई टू एन, है ना। तो ये आपकी लाइन है, नेगेटिव स्लोप है, ठीक है। तो जीरो पे ये रही आपकी, यहाँ से पॉइंट ये यहाँ पर आ गया वापस, तो ये पहली लाइन। इसी तरह से आप वन बाई टू एन पे लेंगे तो ये आपका आ जाए ये वन बाई टू एन, फिर ये दूसरी वाली लाइन आ जाएगी ब्रांच, और थ्री बाई फोर एन तक, और थ्री बाई फोर एन से है ना ये वाला हो जाएगा आपका कितना थ्री बाई फोर एन। उसके बाद थ्री बाई फोर एन पे वापस वन बाई एन तक, तो ये लो भाई, ये लो, ये आपकी तीन ब्रांचेस हो गई, ये हो गया आपका वन बाई एन और ये आ गया आपका वन। तो इन्होंने बोला क्या है, एरिया कौन सा चाहिए, एरिया दिया हुआ है हमको ये, ये, ये और ये। तो यार एक दो तीन चार, चार राइट एंगल ट्राइंगल है, इनका एरिया कोई भी निकाल सकता है, कोई भी निकाल सकता है ना। तो हाफ बेस इंटू हाइट करके आप जब निकालेंगे तो आपको एन का वैल्यू मिलेगा और it comes out to be eight, जो कि आपके फंक्शन की क्या है, मैक्सिमम वैल्यू खुद है। तो the correct answer for this question is also eight. और आप देखें इसका कैलकुलेशन भी एकदम स्मूथ है, ठीक है सर। ये आपका एरिया दिया हुआ है फोर गिवन है क्वेश्चन में, और ये आपका हाफ बेस इंटू हाइट, ये मैक्सिमम वैल्यू एट। एकदम सिंपल और स्मूथ सा क्वेश्चन है, चाहते तो आप कर सकते थे। चलिए साहब अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन ऑफ कोर्स बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव था, बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव था, ठीक है। इस क्वेश्चन को करने के हमारे पास टोटल दो तरीके हैं। देखते हैं क्या बोल रहा है, लेट सेवन फाइव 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 टिल सेवन, और इसको क्या बोल रहा है, denote R plus two digit number the where the first and the last digits are seven and the remaining R digits are five, ठीक है ना। तो पहली और आखिरी क्या है आपकी सेवन है। तो ये बताना चाह रहा है this is complete R plus two digit number, जिसमें पहला और आखिरी वाला जो है कितना है, सेवन है। उसके बाद consider the sum S is equal to this much. अब ये एस दिया हुआ है एक बढ़िया सा और एस को अलग से दिया हुआ है, तो बात सीधी सी है, हमको इस वाले कार्यक्रम को इस फॉर्मेट में लेके आना है। तो इसके कैलकुलेशन के दो तरीके हमारे पास है ना। अनडाउटली एग्जाम हॉल में बैठ के देखना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन एरर देखा जा सकता है। देखें इधर सेवेंटी सेवन, तो मेथड वन अगर अपन कैलकुलेशन से देखें तो एक सीरीज बन सकती है सेवेंटी सेवन। इसको आप लिखें कितना, सेवन इंटू टेन और प्लस का कितना भाई सेवन, जो पहला थॉट बच्चे के दिमाग में आता है। देन सेवन फिफ्टी सेवन, सेवन फिफ्टी सेवन को अपन क्या लिख सकते हैं, सेवन फिफ्टी सेवन को लिख सकते हैं सेवन इंटू टेन का स्क्वायर, है ना। आ, कितना हो गया सात सौ और प्लस का <clears throat> आ, कितना भाई सात सौ और ये प्लस का एक कर देते हैं सात, ठीक है। तो सात सौ सात और ये पचास, तो पाँच इंटू दस। ऐसे ही आप सेवन डबल फाइव सेवन को क्या लिख सकते हैं, सेवन इंटू टेन का क्यूब और प्लस का फाइव फाइव और इंटू टेन और प्लस का सेवन एंड सो ऑन। तो ऐसे ही अगर आप कॉपी कैट करते हुए जाते हैं तो ये आपके पास बीच वाले में कितने नाइनटी एट, ठीक है। तो, तो आप आराम से देख सकते हैं। इसके बाद दो डिजिट हैं तो यहाँ पर क्या लगा स्क्वायर, इसके बाद तीन डिजिट हैं तो इसमें क्या लगा क्यूब। तो जब आप इसको लिखना कोशिश करेंगे तो आप इसको क्या लिख पाएंगे, इसको आप लिख पाएंगे सेवन इंटू टेन की पावर कितना भाई, दो पर दो, तीन पर तीन, तो इसके बाद कितने होंगे नाइन्टी नाइन डिजिट्स होंगे। तो सेवन इंटू टेन की पावर नाइन्टी नाइन, इसको आप क्या लिख पाएंगे, इसको आप लिख पाएंगे सेवन इंटू टेन की पावर नाइन्टी नाइन और प्लस का डबल फाइव इंटू टेन की पावर अब देख लें, अच्छा फाइव कितनी बार आएगा, यहाँ पर एक है, ठीक है ना, उसके बाद यहाँ पर तीसरे में दो आ गए, है ना, तो ऐसे कर देंगे तो आप यहाँ आ जाएगा 98 और यहाँ पर प्लस का सेवन, फाइन। उसके बाद आप जरा देखिएगा, एक सीरीज तो ये बन गई, सेवन कॉमन निकल के ten plus ten square plus ten cube plus एक सीरीज ये बन गई फाइव, टेन कॉमन लेके फाइव प्लस, भाई एक सीरीज तो आपकी बन गई, सेवन कॉमन लिया और अंदर ही अंदर टेन प्लस टेन का स्क्वायर और प्लस सो ऑन, और उसके बाद दूसरा क्या बन गया, टेन कॉमन लिया तो अंदर ही अंदर कितना पांच प्लस डबल फाइव प्लस का सो ऑन, ये आपका एक स्टैंडर्ड से आ गया जो इन जनरल बच्चे घर पे सभी कर लेते हैं। पांच कॉमन निकाल के वन, नाइन का मल्टीप्लिकेशन, नाइन का division, and the last but not least ये कितना आया भाई आपका सेवन, ठीक है, और जितने भी टाइम से हमारा। अब आगे देखिए जरा कैलकुलेशन को, ये रहा आपका, ये स्मूथ सी सीरीज बन जाएगी, ये 98 टाइम्स और ये 99 इंटू सेवन, फाइन। इसको आप कैलकुलेट करते हो और पहुंचाते हैं तो आप कंपैरिजन करते हो उस एस के साथ, तो आपको क्या मिलेगा, ये आपका मिलेगा एम और ये आपको मिलेगा एन, ठीक है, तो एम प्लस एन दिस। इसका एक और तरीका था जो थोड़ा सा स्ट्राइक करना मुश्किल था, है ना। अल्टरनेटिव तरीका क्या बोलता है, हम एस को पकड़ा, एस को, है ना, और हमने क्या करा अल्टरनेटिव सॉल्यूशन में, यूं देख लीजिए आप, ये एस था आपका, अब <clears throat> सॉरी एक स्टेप आगे पीछे हो गया, ये देखिएगा S is equal to how much 77, और यहां पर मैं क्या करूं, पूरे में 10 का मल्टीप्लाई कर दूं, 10 का मल्टीप्लाई करा तो it comes out to be ये, ये हो गया आपका 770, ये हो जाएगा आपका कितना 7 5 7 0 एंड सो ऑन। पूरी सीरीज को एक टर्म आगे सरका दिया जाए तो अब देखो जरा सब्सट्रैक्ट करो तो ten S minus S S nine S, ठीक है साहब, और उसके बाद ten S minus S S this much, उसके बाद zero minus seventy seven, seven seventy minus seven fifty seven thirteen, सबके साथ यही रहेगा सेवन फाइव सेवन जीरो माइनस का seven five five seven, again comes out to be thirteen, और करते करते जाएंगे नाइनटी एट टाइम्स, और ये आखिरी वाला एज इट इज, ठीक है साहब, और यहां से लेके यहां तक। अब जरा देखिएगा जरा, अब अगर मैं प्लस थर्टीन और माइनस थर्टीन कर देता हूं तो ये तो हो गया आपका, ये नो प्रॉब्लम, ये नो प्रॉब्लम। अब मैंने क्या करा, प्लस थर्टीन और माइनस थर्टीन कर दिया इसमें, तो माइनस थर्टीन करा तो वापस वही फॉर्मेट आ गया विथ वन मोर फाइव, तो ये कितना हो गया 98 से 99 और प्लस का 13। और अब आप इसको देखते हैं तो बड़ा स्मूथली कर पाएंगे, S is equal to this much. तो दो दो तरीके थे इसके ट्रिकी कैलकुलेशन के, जो भी आप फॉलो करना चाहें।
हाँ जी, अगला क्वेश्चन एकदम एकदम सरल था, कॉम्प्लेक्स नंबर से, बस इसके डाटा जो थे वो थोड़े ब्यूटीफुल नहीं थे, लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा भी दिमाग लगाते, क्योंकि JEE जब भी आपका गंदा सी शक्ल वाला कैलकुलेशन देगी तो ऑफकोर्स उसमें कुछ ना कुछ ट्रिकी अप्रोच देगी। करना कुछ नहीं था, इन्होंने बोला let capital A is this much, A contain exactly one positive integer n, then value of n is. तो कुछ नहीं करना है आपको, इमेजिनरी पार्ट को जीरो करना है रैशनलाइजेशन करके, इसका रैशनलाइजेशन करना है, ठीक है ना। रैशनलाइजेशन करेंगे तो seven plus three i iota cos theta और नीचे b seven plus three iota और कितना भाई कॉस थीटा, ठीक है। तो ये आप करेंगे और इसके इमेजिनरी पार्ट को देखेंगे तो ये आपका, ये देखिए, तो capital A is equal to this much, ठीक है ना। सेम का ऊपर नीचे कॉन्जुगेट का मल्टीप्लीकेशन करा और इसमें ब्यूटी यही है, ये दोनों ही आपके कॉमन निकाला आपने 281 ले लिया बाहर, ठीक है साहब। तो नीचे वाला हो गया 49 a plus b a minus b, तो a square plus b square iota square का वैल्यू माइनस वन और positive integer imaginary part, imaginary part यानी इमेजिनरी पार्ट यानी 281 इंटू दिस और कितना भाई दिस इंटू दिस, सॉरी ये वाला नहीं, ये तो रियल पार्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 281 मतलब 7 इंटू दिस और ये आपका दिस, दोनों का मल्टीप्लाई करो और इक्वल टू जीरो करो तो यहाँ से बड़े स्मूथली हमारा टेन थीटा का वैल्यू आता है minus one by two. Tan theta आ गया तो Pythagoras theorem right angle triangle से आप साइन थीटा और कॉस थीटा निकाल सकते हैं। अब इन दोनों के वैल्यू के लिए ना पॉजिटिव इंटीजर री उसमें रख दें अपन, तो ये आपका आ गया टेन थीटा इतना, ठीक है ना। तो साइन टू थीटा की मेरे हिसाब से कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना, कॉस स्क्वायर थीटा की भी कोई जरूरत नहीं है, आप रियल पार्ट में डायरेक्टली रख सकते हैं। तो रियल पार्ट इसका कितना 281 और ये रख दें अपन रियल पार्ट में, तो ये आपका रियल पार्ट ये रहा, ये यहाँ ब्रैकेट ले लेते हैं, रख दें तो 49 माइनस नाइन इंटू थर्टी सिक्स बाई फाइव, ठीक है ना, और नीचे ये रहा, ठीक है। और ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक सा कैलकुलेशन है, तो ये ऊपर ये वाला और ये वाला सेम कैंसिल आउट, तो ये आपका कितना आ जाएगा आंसर 281, ठीक है सर। चलिएगा और आगे बढ़ाते हैं। हाँ सर, तो अगला क्वेश्चन आपका बारहवां अनडाउटली काफी, अ, अच्छा क्वेश्चन है, एक इसको अटेम्प्ट करने के लिए अच्छा खासा एक आपको वेक्टर थ्री डी के कॉन्सेप्ट चाहिए, स्पेशली थ्री डी के ना। तो देखते हैं जरा क्या बोल रहा है। Let P be the plane है ना, एक प्लेन है, root three x plus two y plus three z is equal to sixteen and let S is equal to this much, alpha square plus beta square plus gamma square equal to one and the distance of alpha beta gamma from plane P is this, ठीक है ना। U V W तीन डिस्टिंक्ट वेक्टर है इसी सेट में, और such that u minus v का modulus is equal to v minus w और is equal to w minus u, इन सब का मैग्नीट्यूड सेम है। V is the volume of the parallelepiped determined by the vectors this and this, then value of this is. तो शुरू करते हैं साहब, एक्चुअली क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है वो बात कर लेते हैं ना।
एक्चुअली क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि भाई एक तो है आपका ये प्लेन और एक है आपका यहाँ प्लेन, है ना। अब जरा देखिएगा, ये तो हो गया आपका कौन सा गिवन प्लेन पी, ठीक है, जिसका इक्वेशन ऑलरेडी दिया हुआ है कितना, रूट थ्री एक्स प्लस का टू वाई और प्लस का थ्री जेड और इक्वल टू सिक्सटी, फाइन। और इसके और इसके बीच में जो डिस्टेंस दिया हुआ है वो कितना है, सेवन बाय टू, कितना दिया है, सेवन बाय टू। अब आगे बात बढ़ाते हैं, यहां पर आपका देखिए, अगर मैं बात करूं ओरिजिन से ना, तो ओरिजिन से इन दोनों की डिस्टेंस कुछ ना कुछ तो होगी, तो लेट इट बी। अगर मैं इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस की बात करूं और इसकी ओरिजिन के डिस्टेंस की बात करूं, है ना, तो गौर फरमाइएगा, जो अल्फा बीटा गामा है इसके हर पॉइंट से इसकी डिस्टेंस कितनी है, सेवन बाई टू। ऐसा मैं नहीं बोलता हूं, ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ है ना, आप देख सकते हैं आराम से, ठीक है। तो S is equal to this much and let distance of alpha beta gamma from the plane P is seven by two, है ना। अब जरा देखें तो अल्फा बीटा गामा हमारे दूसरे वाले प्लेन में है, ठीक है ना, और वो जो प्लेन है वो ऑफकोर्स इसके पैरेलल होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, ठीक है ना। तो इसके सारे पॉइंट अल्फा बीटा गामा, तो डिस्टेंस कितनी है, सेवन बाई टू। अब u v और w जो है तीन डिस्टिंक्ट वेक्टर हैं और इन तीनों के मैग्नीट्यूड का डिफरेंस जो है, मतलब u minus v, v minus w, w minus z, ये सब कितना है, सेम है। तो देखते हैं जरा, अब अगर मैं ओरिजिन से डिस्टेंस देखता हूं ना, ओरिजिन से डिस्टेंस, तो ओरिजिन से इस वाले प्लेन का डिस्टेंस और ओरिजिन से इस वाले प्लेन का डिस्टेंस, तो ओरिजिन से इस वाले प्लेन का डिस्टेंस कितना आएगा, 16, निकाल लेते हैं, कोई बड़ा काम नहीं है। 16 अपॉन रूट ओवर 3 प्लस का 4 और प्लस का कितना 9, तो 9 और 4 13, सॉरी 3 और प्लस का 4 और प्लस का 9, root A square plus B square plus C square, magnitude तो ले ही लेते हैं अपन। तो ये हो गया आपका 9 और 4 13, 13 और 3 16, 16 और अपॉन रूट सोलह, यानी ये हो गया आपका कितना 4 हो गया, है ना, 4 हो गया। तो ओरिजिन से ये वाला जो डिस्टेंस है इसका कितना है, इस वाले प्लेन का 4 है, ठीक है। तो इस वाले प्लेन का कितना डिस्टेंस हुआ है, वन बाई टू, है ना। तो ये आपका देखें जरा, यहां पर ओरिजिन है जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो, ठीक है ना। अब जरा देखें जीरो कॉमा जीरो कॉमा ये, अब इस पर सारे पॉइंट से, इस बात को ध्यान रखिएगा, इस प्लेन पर रहने वाले हर पॉइंट से डिस्टेंस नहीं होगी इसकी, है ना, हर पॉइंट से डिस्टेंस नहीं होगी बराबर, है ना। तो मैं क्या कर रहा हूं, अगर ये वाला डिस्टेंस मैं देख पा रहा हूं तो ये वाला डिस्टेंस है ना, ये वाला डिस्टेंस तो हमारा आ गया कितना, फोर, और ये कितना आया, यहाँ से लेके यहाँ तक फोर है और ये सेवन बाई टू है, तो it comes out to be one by two. ठीक है साहब। अब इन्होंने क्वेश्चन में दिया हुआ है alpha square plus beta square plus gamma square equal to कितना है, वन। अब इस कंडीशन को भी सस्टेन करना पड़ेगा हमको। ठीक है साहब। अब alpha square plus beta square plus gamma square equal to one है, ठीक है, और ये ऑलरेडी कितना है, वन बाई टू। तो जाहिर सी बात है मुझे अपने पेन को यू करना पड़ेगा, ठीक है ना, तभी ये वन होगा। और अगर मैं इसको पूरा रोटेट करता हूं तो ये खूबसूरत सा फोटो बनता है, सर्कल। ये बात चमकी आपको। अब जरा देखिएगा, इसी पर हमारे वो तीन पॉइंट हैं, इसी पर हमारे कहीं वो तीन पॉइंट हैं, ठीक है ना। इनको जो भी नाम देना चाहते हैं आप, ए इसका अल्फा बीटा और ये गामा, ये बी और ये सी ले लीजिए, ठीक है ना। अभी तीनों पॉइंट की ये वाला डिस्टेंस, ये वाला और ये है ना, और देखिए एक ट्राइंगल भी बनता है ना, तो ये आपका एक सुंदर सा, बस अब यहाँ से खेल हमारा खत्म हो गया। अब जरा अपन कैलकुलेशन की बात करें तो गिवन प्लेन ये रहा, ओ से लेके पी तक का डिस्टेंस है ना, यही वो है जो आपके गिवन प्लेन में है, बस इतनी सी बात है। अब आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब जरा देखिएगा, पी आपका ये रहा, ओ से लेके पी तक की डिस्टेंस कितनी, चार, ओरिजिन है ना, जीरो जीरो और ये जीरो। और यहां से लेके यहां तक की डिस्टेंस कितनी है, ओ से लेके क्यू तक की वन बाई टू, ठीक है सर। अब जरा देखें, ओ क्यू आपकी कितनी आ गई, वन बाई टू। अब ए क्यू, ए क्यू क्या है आपकी, रेडियस। अगर मैं ये निकालना चाहूं तो रेडियस आपकी सीधी सी निकल जाएगी पाइथागोरस थ्योरम से, कितना भाई, one minus one by four, clear. तो ये आ गई आपकी रूट थ्री बाई टू। तो टेक्निकली क्या हो रहा है, तो अब ये वाला डिस्टेंस, ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस, तो तीनों distance mod of u minus v, mod of v minus w और mod of w minus u, ये तीनों मैग्नीट्यूड सेम है। तो ये क्या कर रहे हैं, ये डिस्टेंसेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दो दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस है। इट मींस व्हाट, ये ट्राइंगल की जो तीनों साइड्स है ना, ट्राइंगल ए बी सी की जो तीनों साइड्स हैं वो कैसी होंगी, इक्वल होंगी। अब इक्वल होंगी तो वो क्या हो गया, इक्विलेटरल ट्राइंगल, ठीक है साहब। तो इक्विलेटरल ट्राइंगल हो गया, <clears throat> तो A B C is equilateral triangle, तो ऑफकोर्स ये क्यू उसका क्या हो गया, सरकम सेंटर। इक्विलेटरल ट्राइंगल में इन सेंटर, सरकम सेंटर सबको ले लो। अब जरा देखें, अब कुछ नहीं रह गया आपका, इसी राइट एंगल ट्राइंगल है, क्यू ए बी को पकड़ लो, क्यू ए बी, क्यू, अब कैलकुलेशन में कोई दम नहीं है, क्यू ए बी है ना। अब मैं क्या निकालने में इंटरेस्टेड हूं, मैं निकालने में इंटरेस्टेड हूं ए बी को, है ना, ए से लेके बी तक के डिस्टेंस को, ठीक है ना, हर साइड का। तो बहुत सीधी सी बात है, ये डिस्टेंस तो हमारे पास है, तो इसको निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, चाहे तो आप लोग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का यूज कर लें, ठीक है ना, नहीं तो कोसाइन फार्मूला यूज कर लो। तो 120 डिग्री इक्विलेटरल ट्राइंगल है आपका, तो ये minus one by two is equal to, ठीक है, तो यहाँ से ए बी स्क्वायर आ जाएगा आपका, है ना, ए बी स्क्वायर स्मूथली आता है और it comes out to be three by two. और यही आपकी क्या है, हर साइड की डिस्टेंस। तो यहाँ से अपन क्या करें, स्क्वायरिंग करी दोनों तरफ, और यहाँ से हमको क्या मिला फाइनली, यू डॉट वी। इसके बाद जो है पूरा का पूरा कैलकुलेशन रेगुलर है। तो वॉल्यूम कितना आया, यू वी डब्ल्यू का बॉक्स प्रोडक्ट है ना, पैरेललोपाइप्ड का volume. Now point to be noted, हमारे पास यू वी डब्ल्यू के लिए हमारा रेयर यूज होने वाला फॉर्मूला, इसका बॉक्स का स्क्वायर कितना होगा, इसके बॉक्स का स्क्वायर हो जाएगा आपका u dot u, u dot v, u dot w, ये आपका सबके वैल्यू रख दें, इसका वैल्यू आ जा रहा है आपका कितना nine root three by sixteen, तो एट्टी बाई दिस, तो answer comes out to be forty five. तो ये अपने आप में एक अच्छा खासा क्वेश्चन है, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ के यही समझ में नहीं आता कि what exactly they want to see. ठीक है साहब। और एक आखिरी क्वेश्चन और बचता है बायनोमियल से। तो बायनोमियल का ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा स्मूथ है, मेंस में इस तरह के क्वेश्चन बहुत आ चुके हैं। इसमें x की पावर कोएफिशिएंट पाँच का और इसमें x की पावर माइनस पाँच का कोएफिशिएंट कैसे सेम है, तो कुछ भी नहीं है, आपको जनरल दोनों का जनरल टर्म लिखना है। ये रहा आपका दोनों का जनरल टर्म, दोनों का जनरल टर्म लिखते हैं अपन, तो ये लो भाई, तो <clears throat> a x square plus this, तो इसका जनरल टर्म ये रहा। अब कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर आर, तो ये हो गया आपका कितना एट माइनस टू आर, और ये कितना हो गया, यहां से हमको मिल गया कितना r is equal to one, r is equal to one, तो एक्स की पावर पांच का कोएफिशिएंट कितना आ जाएगा, ये लो इसी में रख दिया। सिमिलरली इसका जनरल टर्म लिख दिया, इसका कोएफिशिएंट लिया अपन ने, इसका भी एक्स की पावर माइनस पांच का कोएफिशिएंट कैसा आ गया सेम, दोनों कैसे हैं बराबर हैं, दोनों बराबर हैं। कैलकुलेशन करोगे तो b is equal to three by two and they are demanding for the value of two b, it comes out to be three. Fine. तो ये आपके दो सेक्शन मल्टी करेक्ट और, अ, इंटीजर टाइप क्वेश्चन जो दो सेक्शन थे वो कंप्लीट करें, बचे हुए को मेरे दूसरे साथी करेंगे। Thank you.
हेलो यस बच्चों, अब बेटा आपके पास सेक्शन नंबर फोर है, जिसके अंदर बच्चों आपके पास मैचिंग टाइप के सवाल हैं और बच्चों इन सवालों को अटेम्प्ट करना बिल्कुल इजी होता है, ठीक है ना। बच्चों आपके पास इस सेक्शन के अंदर टोटल चार बच्चों मैचिंग टाइप के सवाल है, हर एक सवाल तीन मार्क्स का है। और बच्चों इसमें क्या अभी <clears throat> माइनस वन बच्चों आपके पास नेगेटिव मार्किंग बच्चों यहाँ पे रहेगी, ठीक है ना, राइट। आपके पास इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं। तो बच्चों आपके पास इसमें इस सेक्शन में टोटल बच्चों चार मैचिंग टाइप के सवाल हैं, ठीक है। तो बेटा पहला सवाल देखिएगा भैया ना बच्चों, पहला सवाल, ठीक है बच्चों, आपको एक सिस्टम और इक्वेशंस दे रखी है, ये वाला, let alpha beta and gamma be real numbers and बच्चों आपको एक सिस्टम ऑफ, uh, लीनियर बच्चों इक्वेशंस दे रखा है। तो पहला मेरे पास इक्वेशन क्या है, x प्लस का two y plus z equals to सात, x plus alpha z equals to ग्यारह, टू एक्स माइनस का थ्री वाई प्लस का बीटा जेड इक्वल्स टू बच्चों गामा, ठीक है ना। तो बच्चों आप डेल्टा निकाल लीजिए, यहाँ पे डेल्टा आपके पास बच्चों बनेगा एक दो एक एक जीरो अल्फा और बच्चों दो माइनस का तीन एंड बच्चों बीटा, ठीक है। आपने बच्चों यहां से डेल्टा निकाला तो तुम्हारे पास डायरेक्टली बच्चों डेल्टा बनेगा, डेल्टा बच्चों मेरे पास आ रहा ये रहा ना, सात अल्फा माइनस का टू बीटा माइनस का तीन, है ना, सात अल्फा माइनस का टू बीटा और बच्चों माइनस का तीन, ठीक है। अब बेटा देखो पहला ऑप्शन इसका पी बच्चों ऑप्शन पढ़ो भी, है ना। यदि बच्चों तुम्हारे पास बीटा ये रख दिया जाए, बीटा बच्चों हमने क्या रख दिया, एक बटा दो सात अल्फा माइनस का तीन रख दिया बच्चों, तो यार बीटा को आपने ये रखा, एक बटा दो से एक बटा दो कट गया, सात से बच्चों सात कट गया, माइनस तीन प्लस तीन हो गया। तो बच्चों आपके पास यदि बीटा तुम्हारे पास है ना, ये बीटा तुम्हारे पास बच्चों ये रख दें अपन एक बटा दो सात अल्फा माइनस का तीन, तो बच्चों दिस इंप्लाइज तुम्हारे पास डेल क्या बनेगा भाई, बच्चों बनेगा डेल बन जाएगा यहाँ पे बच्चों जीरो। अब बच्चों डेल जीरो बनने के बाद सिस्टम के पास क्या है, इधर no answer or system will have infinite number of solutions बच्चों, ठीक है ना। अब बच्चों को चेक करना पड़ेगा आपको delta x, delta y and बच्चों डेल्टा जेड चेक करना होगा आपको भी। अब बच्चों आपने डेल्टा एक्स यहां से निकाला भी, ठीक है ना बच्चों, डेल्टा एक्स आपने फाइंड किया तो डेल्टा एक्स भी तुम्हारे पास यहां से क्या आएगा भाई बच्चों, डेल्टा एक्स तुम्हारे पास यहाँ पे आएगा delta x, delta y and बच्चों डेल्टा जेड, ठीक है ना बच्चों। डेल्टा एक्स तुम्हारे पास यहां से बनेगा बच्चों, डेल्टा एक्स आपके पास बनेगा सात ग्यारह एंड गामा, क्या बनेगा भाई, सात ग्यारह एंड बच्चों गामा, ठीक है। एंड बच्चों क्या आएगा आपके पास, दो अल्फा माइनस तीन, है ना, दो अल्फा माइनस का तीन एंड बच्चों क्या आएगा यहाँ पे, दो अल्फा माइनस तीन एंड बच्चों सात सॉरी एक जीरो एंड बीच बीटा बच्चों, है ना, एक जीरो एंड बच्चों बीटा, ठीक है बच्चों। डेल्टा एक्स हमारे पास बच्चों यहां से बनने वाला है, डेल्टा एक्स बच्चों बनेगा आपका बेटा, ये डेल्टा एक्स रहा, ठीक है ना बच्चों। डेल्टा एक्स आप देख लीजिए यहाँ पे ये बनेगा भाई। अब बच्चों यहाँ पे ना यदि बच्चों इस डेल्टा एक्स के मैंने बीटा बच्चों ये रख दिया भाई, बीटा बेटा मैं यहाँ रख रहा हूँ भाई, वो सेम रख रहा हूँ भाई, वन बाई टू सात अल्फा माइनस का तीन, और बच्चों मैं गामा को यहां से अट्ठाईस रख दूं भाई, बच्चों गामा को यहां से अट्ठाईस रख दूं, तो बच्चों आप देखेंगे यार बीटा को तुमने क्या रख दिया, एक बटा दो सात अल्फा माइनस का तीन एंड बच्चों बीटा को गामा को आपने रख दिया अट्ठाईस, तो बच्चों ये पार्ट तुम्हारे पास जीरो बन जाएगा सीधा। और बच्चों ये वाला सेम बच्चों यहाँ पे वैल्यूज को यूज करने के बाद तुम्हारा डेल्टा वाई भी क्या बनेगा, सीधा बच्चों जीरो बनेगा एंड डेल्टा जेड भी तुम्हारे पास क्या बनेगा, जीरो। तो बिल्कुल बच्चों आपके पास यदि ये तुम्हारे पास है ना वैल्यूज हैं, ये बच्चों तुम्हारे पास वैल्यूज हैं, बीटा बराबर एक बटा दो सात अल्फा माइनस का तीन एंड गामा तुम्हारे पास बच्चों अट्ठाईस है एंड गामा तुम्हारे पास अट्ठाईस है, तो आपने देखा कि तुम्हारा डेल भी क्या है, जीरो है, डेल्टा एक्स भी क्या है, जीरो है, डेल्टा वाई भी क्या है आपका, जीरो है एंड बच्चों डेल्टा जेड भी तुम्हारे पास क्या है, जीरो है, है ना। यदि चारों चीज बच्चों जीरो आ रही है तो तुम्हारे पास सिस्टम के पास क्या होगा, system will have unique answer, sorry system will have infinite number of answers, ठीक है ना, system will have infinite answer. यदि बच्चों डेल भी जीरो है, डेल्टा एक्स भी जीरो है, डेल्टा वाई भी जीरो है एंड डेल्टा जेड भी जीरो है, so system will have infinite number of answers, ठीक है ना। तो बच्चों पहला पी वाला कहां पे मैच करेगा, पी वाला बच्चों आपके पास मैच करेगा, इसमें यहाँ पे साइड में पांच बच्चों ऑप्शन रखेंगे यार बच्चों, यहाँ पे आपके पास कहां मैच करेगा आपका, बच्चों ये पहले वाला मैच करेगा आपके पास इनफाइनाइट बच्चों आंसर पे, ठीक है ना। तो तुम्हारे पास बच्चों पी पे तो जाएगा तीन पे, तो ये वाला तो काट दो ऐसे सीधा, ठीक है ना। तो आंसर या तो पहला है दूसरा भी। अब बच्चों किसी और को देख लीजिए आप एक फटाफट, मतलब ये बच्चों है ना बिल्कुल लॉजिकल चीजें होती हैं यार, आप किन्हीं दो को अटेम्प्ट करके भी आप पूरे सवाल को अटेम्प्ट कर सकते हो भाई। आप इसमें देखिए यार, यदि बच्चों तीसरा पार्ट देखो इसका आर पार्ट, सॉरी तीसरा आर पार्ट कहां पे है बच्चों, यदि बीटा तुम्हारे पास ये नहीं है भाई बच्चों, बीटा आपके पास वन बाई टू, बीटा बराबर वन बाई टू इंटू सात अल्फा माइनस तीन था, तो तुम्हारे पास डेल जीरो था यार। तो बच्चों यदि बीटा तुम्हारे पास इसके बराबर नहीं है तो ऑब्वियस बात है डेल्टा आपके पास नॉन जीरो आएगा। एंड बच्चों यदि डेल्टा आपके पास नॉन जीरो आ रहा है, सो डायरेक्टली हम लोग जानते हैं सिस्टम के पास क्या आएगा, system will have unique answer, ठीक है ना। सो बच्चों आपके पास आर जो पार्ट है वो कहां पे जाएगा बच्चों, आर पार्ट तुम्हारे पास जाएगा इसमें, आर बच्चों आपका जाएगा, सॉरी कहां पे आ गए बच्चों, आर पार्ट तुम्हारे पास जाएगा इसमें यूनिक आंसर पे, ठीक है ना बच्चों, यूनिक आंसर ये रहा। तो बच्चों आर तीन एक पे जाएगा भाई, तो बच्चों आर एक पे गया तो बच्चों आर एक पे जा रहा है, बच्चों आर इसमें पांच पे पहुंचा रहा है, ठीक है, गलत बात हो गई। तो बच्चों पी तीन पे और आर बेटा एक पे जा रहा है, दो से बेटा आपके पास सवाल का आंसर बिल्कुल हमने राइट है ना, मतलब पिकअप कर लिया कि तुम्हारे पास सवाल का आंसर क्या बनेगा भाई बच्चों, आपके पास पहला आंसर सही है, बिल्कुल सही बात है, है ना। अब बच्चों नेक्स्ट सवाल पे आ जाओ आप, नेक्स्ट सवाल पे बेटा इसके अंदर बिल्कुल ये देखो ना स्टैट्स का एक बिल्कुल बहुत ही सिंपल सा आपके पास सवाल आ गया, ठीक है ना। ठीक है बच्चों, स्टैट का बिल्कुल आपके पास सिंपल सवाल आ गया, ठीक है। अब बच्चों इसके अंदर भी क्या भी the mean of the above data बच्चों, तो मीन इसका अपन फाइंड करेंगे यार। तो मीन तो बच्चों आपके पास सिंपल सा होता है कि एक्स बार क्या होता है, sigma X I F I upon बच्चों सिग्मा एफ आई। तो एक्स बार आपके पास बच्चों बनेगा, इनको आप इंटू कर दो यार, three into five plus eight into two plus ग्यारह इंटू थ्री प्लस दस इंटू दो प्लस पांच इंटू चार प्लस चार इंटू चार अपन बच्चों सिग्मा एफ आई। बच्चों एफ आई आपके पास बनेगा पांच तीन आठ दो दस और बच्चों ट्वेंटी। तो तुम्हारे पास ये बन गया डायरेक्टली बच्चों, आप इसको ऐड कर देखिए ना बेटा, तो तुम्हारे पास ये जाएगा भैया ना सिक्स बनेगा भैया ना, सीधा सिक्स बनेगा भाई, ठीक है। आप देख सकते हो सिंपल कैलकुलेशन पार्ट इसका बच्चों है, है ना। सीधा बच्चों सीधा आपके पास यहाँ पे मीन बच्चों छह बन जाएगा, ठीक है। तो बच्चों आपके पास मीन वाला पार्ट कहाँ पे जा रहा भाई बच्चों, सिक्स पे जा रहा भाई। तो बच्चों पी तुम्हारा जाएगा तीन पे, तो बच्चों पी तीन पे जाएगा सीधा सा। तो बच्चों ये तो कभी आंसर हो ही नहीं सकता अभी, ये तो डायरेक्टली बच्चों यहाँ पे कैंसिल बच्चों हो गया अभी। तो आंसर आपके पास क्या अभी, अब किसी एक को वापस से बच्चों मैच करवा लो, ठीक है।
बच्चों किसी को मैच करवा लीजिए आप। जैसे मैंने बेटा ये वाला चीज देखा भी है ना, about the, the mean deviation about the mean बच्चों, तो मीन डेविएशन का फॉर्मूला तुम्हारे पास ये होता है सिंपल सा, है ना, एफ आई है ना इंटू एक्स आई माइनस का मीन है ना, तो बेटा मीन सॉरी एक्स बार कर दो इसको भी अपॉन बच्चों सिग्मा एफ आई भी है ना, ये बच्चों तुम्हारे पास मीन डेविएशन आ जाएगा अबाउट द मीन भी, है ना। तो देख लीजिए आप, तो एक्स आपके पास बच्चों X I minus mean, mean क्या सिक्स है भाई, तो बच्चों यहाँ से ना आप बच्चों छह घटाएँगे भी, तो तीन में छह घटेगा तो माइनस तीन, उसका मोड बच्चों तीन हो गया, चार माइनस का छह दो, पांच माइनस छह एक, आठ माइनस का दो, सॉरी आठ माइनस का छह दो, दस माइनस का छह चार, ग्यारह माइनस का छह पांच बच्चों ये आ गया आपके पास। अब बच्चों इसको आप एफ आई से गुणा कर दो, बच्चों एफ आई से गुणा करने पे पंद्रह आठ ही आ गया भाई, ठीक है बच्चों, तो फिफ्टी फोर बन गया। तो तुम्हारे पास मीन डेविएशन का फॉर्मूला क्या भाई, फिफ्टी फोर अपॉन बच्चों आपके पास टोटल सम ऑफ फ्रीक्वेंसी, बच्चों सम ऑफ फ्रीक्वेंसी तुम्हारे पास बीस रहा भाई, आप इसको डिवाइड कर दें बेटा तो बनेगा तुम्हारे पास, ये बन जाएगा तुम्हारे पास फाइव पॉइंट फोर बाई टू, ये बन जाएगा बच्चों टू पॉइंट सात। टू पॉइंट सात बच्चों किसमें दिया देखिए भाई, बच्चों टू पॉइंट सात आपको दिया है, ये रहा बेटा टू पॉइंट सात। तो बच्चों मीन डेविएशन आर तुम्हारे पास जाएगा बच्चों चार पे, है ना, आर कहाँ पे जाएगा चार पे। तो बच्चों तुम्हारे पास पी तो जा रहा तीन पे और बच्चों आर जा रहा आपके पास चार पे। तो बच्चों ऐसा कहाँ पे भी पी तीन पे बच्चों आर चार पे भी, तो डायरेक्टली बच्चों ये आपके पास आंसर हो गया अभी। तो पहला पार्ट बच्चों तुम्हारे पास बिल्कुल सवाल का आंसर बच्चों हो गया। बाकी में फॉर्मूला लगा करके आपको टाइम खराब करके कोई फायदा नहीं है। आप बच्चों दो से बिल्कुल डायरेक्टली आप अपने आंसर को पकड़ सकते हैं यार कि हमारे पास कौन सा आंसर बनेगा, ठीक है ना। तो बच्चों बाकी फॉर्मूले लगा करके डायरेक्टली बच्चों बाकी चीजों को भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो भी, इसमें कोई दोहराई वाली बात बच्चों नहीं है। बेटा सोलह सवाल आपके पास है ना, let L one and L two be the lines, बच्चों ये आपका लाइन एल वन बच्चों, ये तुम्हारे पास बच्चों लाइन एल टू है, ठीक है ना। Let X be the set of all planes that contains the line बच्चों एल वन, है ना, मतलब बच्चों एल वन आपको दे रखा है, एल टू आपको दे रखा है, तो ऐसा प्लेन है जो बच्चों let X be the set of all planes H that contains the line L one, for a plane H let, बच्चों ये सब कुछ आपको डिफाइन करके देख रहा है ना, ठीक है। तो बच्चों आप यहाँ से प्लेन को किस फॉर्म में लेंगे, देखो भाई बच्चों प्लेन को आप इस फॉर्म में लेंगे आपके पास, ठीक है ना। तुम्हारे पास बच्चों प्लेन बन जाएगा, ठीक है, सिस्टम में बच्चों प्लेन तुम्हारे पास ऐसा बन जाएगा भाई, ठीक है ना, ए एक्स प्लस का बी वाई प्लस का सी जेड बच्चों बराबर जीरो। क्यों? क्योंकि बेटा ये लाइन कहाँ से पास करी, ओरिजिन से पास कर रही यार। तो बच्चों तुम्हारे पास इसके लिए क्या बोलो भाई, अब बच्चों ये लाइन इसको कंटेन करा भाई, तो तुम्हारे पास बच्चों A plus B plus C तुम्हारे पास बेटा जीरो बन जाएगा। और बेटा आपको दिया गया इसमें बच्चों आपके पास let delta H, sorry D H denote the smallest possible distance between the points of L2 and बच्चों H। मतलब यहाँ पे क्या बेटा And delta H naught denote is the maximum possible value of delta H as H varies over all the planes in H. तो बच्चों ना इस लाइन से मैक्सिमम डिस्टेंस के लिए तुम्हारे पास क्या होना चाहिए भाई, इसके पैरेलल आएगा भाई, जो प्लेन है बच्चों इस लाइन के पैरेलल होना चाहिए भाई। और प्लेन पैरेलल कब बनेगा भाई, जब तुम्हारा a प्लस सी बराबर जीरो भी है ना, ये वाला इसके डायरेक्शन रेशियो के साथ इसको आप इंटू कर देंगे यार, तो यहाँ से तुम्हारा b बन गया जीरो। जब बच्चों आपका b जीरो होगा अभी तो तुम्हारा ये प्लेन क्या बन गया अभी बच्चों, प्लेन आपका एच नोट यहाँ से बन जाएगा अभी x माइनस का z बराबर जीरो भी, क्या बन जाएगा बच्चों, x माइनस का z बराबर जीरो, ये तुम्हारा प्लेन आ गया अभी। अब इस ऑप्शंस पढ़ो सवाल के आप, the value of d of H naught. तो बच्चों यहाँ से आपके पास क्या है बच्चों, इस पॉइंट से दूरी निकाल लो अब इसका यार, ये पॉइंट तुम्हारे पास क्या भाई वन कॉमा जीरो कॉमा बच्चों वन, यहाँ से आप डिस्टेंस निकालेंगे इसमें भी, ठीक है ना। मतलब बच्चों आपके पास यहाँ से क्या भाई, आपको बच्चों यहाँ पे डेल्टा एस आ गया और यहाँ पे दे रखा ना सब कुछ, मतलब बच्चों आपके पास डेल्टा एस आपके पास बन जाएगा भाई डिस्टेंस ऑफ जीरो वन माइनस वन बच्चों, है ना। एल टू के साथ निकालना आपको भी, ठीक है, एल टू के साथ आपको बच्चों निकालना है, मतलब बेटा इस पॉइंट से निकालो आप, तो जीरो वन माइनस वन, एक पॉइंट इसके पास यहाँ पे आ गया है ना, पॉइंट बच्चों यहाँ पे आ गया अभी। तो बेटा इस प्लेन से इसकी दूरी क्या है बताऊँ, वन अपॉन रूट टू बन जाएगी बच्चों, ठीक है ना, वन बाई रूट टू। तो तुम्हारे पास इसका मान क्या बन गया अभी, वन बाई रूट टू पे आ गया। The distance of the point zero one comma two from the plane H two बच्चों, एच नोट है ना। तो बच्चों प्लेन मेरे पास एक्स माइनस का जेड बराबर जीरो है बच्चों, इस पॉइंट से इसकी दूरी क्या आएगी बताऊँ, जीरो माइनस का टू अपॉन अंडर रूट बच्चों टू बी, इसका मोड भी, तो क्या बन गया ये रूट टू बन गया अभी। तो बच्चों सेकंड पार्ट तुम्हारे पास कहाँ पे जा रहा है, रूट टू पे जा रहा है। तो बच्चों इससे आपके पास आंसर आ जाएगा अभी बच्चों, पी तुम्हारा जा रहा किस पे, पाँच पे, तो बच्चों ये तो आंसर आ ही नहीं सकते यार, तो पी पाँच पे जा रहा भाई। और बच्चों आपका क्यू किस पे जा रहा है, चार पे, तो बच्चों पी पाँच पे क्यू चार पे, इसी से मैच कर रहा भाई, तो ऑप्शन बी सही होगा, बिल्कुल सही होगा ऑप्शन, ऑप्शन बच्चों बी आपके पास बिल्कुल राइट अभी। नेक्स्ट पर बेटा लास्ट सवाल आपके पास है इस पेपर का, लेट जेड भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है ना, जो बच्चों एक समीकरण को सेटिस्फाई कर रहा है, एंड जेड बार यहां से कि आपके पास एक कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है, इस जेड नंबर का इसका कॉन्जुगेट बच्चों आपके पास आया हुआ है, ठीक है। एंड बच्चों let the imaginary part of Z be non zero बच्चों, ठीक है ना, कि मतलब बच्चों आपके पास क्या है, जेड का जो ना इसका इमेजिनरी पार्ट वो आपके पास जीरो नहीं है, ठीक है, जहां जेड बार जेड के है ना मतलब कॉन्जुगेट इसका आ रहा है आपके पास। तो बेटा एक समीकरण बना लीजिए आप, आपका समीकरण क्या है, मोड जेड का स्क्वायर, सॉरी मोड जेड का पावर तीन प्लस मोड जेड का पावर तीन और बच्चों प्लस का टू जेड स्क्वायर प्लस का टू जेड स्क्वायर और बच्चों आपके पास क्या अभी प्लस का फोर जेड बार प्लस का फोर जेड बार माइनस का आठ बराबर जीरो बच्चों, ठीक है ना। अब बेटा इसका कॉन्जुगेट क्या लेंगे अपन बताओ भाई, ये तो सेम ही आएगा, प्लस का टू जेड बार का स्क्वायर है ना, और बच्चों ये जाएगा फोर जेड माइनस का आठ बराबर जीरो बच्चों। आप इसको माइनस यहां से करेंगे भी तो बच्चों यहाँ पे बन जाएगा टू जेड स्क्वायर माइनस का जेड बार का स्क्वायर और बच्चों प्लस यहां से four into Z bar minus का जेड बच्चों बराबर जीरो भी, ठीक है ना। तो बेटा ये बन जाएगा तुम्हारे पास जेड माइनस का Z bar into Z plus का जेड बार और बच्चों प्लस का ट्वाइस, ठीक है ना। और बच्चों यहां से अपन बोल सकते हैं आपके पास जेड बार माइनस का जेड बराबर जीरो भाई। तो बच्चों आप यहां से देख पा रहे हैं माइनस कॉमन निकाल के जीरो पहुंचा दूंगा तो जेड प्लस का जेड बार ये बच्चों मेरे पास बन गया दो। और बच्चों आप लोग जानते हैं कि जेड प्लस जेड बार तुम्हारे पास क्या होता है, टू एक्स होता भाई, तो टू एक्स का मान टू आ गया भाई। तो बच्चों एक्स का मान आपके पास बन गया एक, एक्स का बच्चों आपके पास मान बन गया एक। तो बच्चों जो आपके पास जेड कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका रियल पार्ट तुम्हारे पास क्या रहा भाई बच्चों, उसका रियल पार्ट आपके पास एक आ रहा है, ठीक है ना। अब बच्चों आपके पास है ना इसका वाई पार्ट निकालने के लिए अपन क्या करेंगे यार, फिर से बच्चों यहाँ पे क्या कर दीजिए आप यार, बच्चों फिर से आप यहाँ पे एक्स को एक पुट कर दो भाई, तो बच्चों आपके पास जेड आपके पास बन गया वन प्लस आयोटा वाई, ठीक है ना। अब बच्चों यहाँ पे इसको पुट करेंगे आप मोड जेड की जगह भी, है ना, तो तुम्हारे पास ये बच्चों वाई का मान यहाँ से आपके पास आ रहा भी है ना, वाई बच्चों आपके पास आ जाएगा। देखो ये सोल्व कर रखा भी हमने, है ना, मैंने इसको पूरा सोल्व किया है। तो बच्चों यहाँ पे जेड आपके पास रखा, एक्स का मान मेरे पास एक आ रहा है, तो बच्चों यहाँ से ना ये समीकरण बन जाएगी यार, ये आपके पास क्या है वन प्लस वाई स्क्वायर का पावर थ्री बाई टू और बच्चों ये टू इंटू इसका मतलब कॉन्जुगेट का स्क्वायर और फोर इंटू बच्चों जेड और माइनस का एट बच्चों ना, तो ये समीकरण तुम्हारे पास आ रही है बेटा। इसको सोल्व करने से तुम्हारे पास वाई बन जाएगा इसका ना, वाई तुम्हारे पास आ रहा है प्लस माइनस का रूट तीन। तो बच्चों जेड तुम्हारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया वन प्लस प्लस माइनस, ठीक है, आयोटा और रूट थ्री बच्चों, ये आपके पास आ रहा भी है ना। इससे बेटा आप सवाल के आंसर निकाल सकते हो फटाफट। अभी देखो भाई जेड तुम्हारे पास क्या था one plus minus iota root three, तो मोड जेड यहां से क्या बनेगा इसका भाई दो बनेगा, तो मोड जेड का स्क्वायर तुम्हारे पास क्या बन गया भाई चार बन गया। तो इस वाले पार्ट का आंसर बच्चों जा रहा चार पे जा रहा है, तो पी वाला आंसर आपके पास बच्चों चार पे जाएगा, तो आपके पास पी वाला दो पे जा रहा अभी, तो बच्चों पी वाला दो पे जा रहा, तो बाकी का ऑप्शन तो डायरेक्टली कट गया अभी, तो पहला यहां से कैंसिल हो गया। अब उसके बाद दूसरी वाली बात, जेड माइनस का जेड बार तुम्हारे पास क्या आएगा बोलो भाई बच्चों, जेड तुम्हारे पास आ रहा है one plus minus iota root three और जेड बार तुम्हारे पास क्या आएगा बोलो भाई, मतलब वन माइनस का plus minus iota root three भाई। तो बच्चों जेड माइनस का जेड बार ये तुम्हारे पास आएगा two times of iota y, so it becomes two into iota into बच्चों, और वाई तुम्हारे पास क्या था भाई रूट थ्री आ रहा है क्या? यस। तो बच्चों तुम्हारे पास ये आपके पास आ गया अभी, है ना। तो बच्चों आपके पास <clears throat> ये बन गया जेड माइनस जेड बार। अब बच्चों इसका मोड बताओ भाई, तो जेड माइनस का जेड बार का मोड बच्चों ये बन जाएगा तुम्हारे पास, इसका स्क्वायर कर देंगे अपन तो बन जाएगा चार इंटू तीन भाई, तो क्या बन गया आपका पास बारह बन गया भाई। तो बेटा ये वाला पार्ट जो तुम्हारे पास क्यू वाला जो बच्चों पार्ट जा रहा है वो कहाँ पे जा रहा है अभी, वो सीधा बच्चों आपके पास बारह पे जा रहा है भाई। तो क्यू कहाँ पे जा रहा है, एक पे जा रहा है अभी। तो बच्चों क्यू तुम्हारे पास एक पे जाना चाहिए यार, तो क्यू तुम्हारे पास एक बच्चों इसी में जा रहा है अभी, है ना, केवल इसी में जा रहा है। तो प्यारे बच्चों इस वाले पार्ट का आपके पास आंसर होगा बी आंसर, ठीक है। आप डायरेक्टली बाकी के कैलकुलेशन भी यहां से कर सकते हो बच्चों, ये वाला निकाल सकते हो अभी, मोड जेड तुम्हारे पास क्या है आप जानते हो भी, जेड आपके पास ये रहा, मोड जेड निकाल सकते हो बच्चों। जेड प्लस का जेड बार, जेड प्लस का जेड बार तुम्हारे पास क्या आएगा अभी टू आएगा, उसका स्क्वायर जोड़ दो भाई। यहां से भी क्या आएगा बताओ, ये आपके पास कहां पे आ रहा था, चार आ रहा था, और बच्चों जेड प्लस का जेड बार वो तुम्हारे पास टू है ना, तो बच्चों टू का स्क्वायर चार, ये आठ पे जाएगा अभी। आप देख लीजिए यार, जो आर वाला पार्ट है वो किस पे जा रहा है अभी, तीन पे जा रहा है अभी, है ना, बिल्कुल मैच कर रहा है बच्चों। इसी प्रकार से आप जेड प्लस वन जोड़ देंगे आप इसमें, जेड प्लस वन बच्चों जोड़ देंगे आप तो ये हो जाएगा two plus minus iota root three भी। इसका मोड निकालेंगे भी क्या आएगा, चार प्लस का तीन बच्चों इसका मोड आ जाएगा भी, है ना, तो सात रूट सात इसका स्क्वायर बच्चों करेंगे तो आपके पास सात आ जाएगा, ठीक है ना बच्चों। देखो अभी यहाँ पे जा रहा अभी एस पांच पे जा रहा है तो बच्चों, लेकिन आप है ना डायरेक्टली बच्चों मैट्रिक्स मैचिंग टाइप भी आप क्या कर सकते हो, किन्हीं दो या तीन को ही यूज करके आप अपने सवाल का आंसर फाइंड कर सकते हो भी, है ना। तो उससे आपका टाइम भी बचेगा, पेपर में ना जो टाइम बच रहा है बाकी जगह पे आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो बच्चों ये आपके पास चार सवाल थे जो मैचिंग टाइप के सवाल थे, ठीक है ना। हर एक सवाल तुम्हारे पास तीन मार्क्स का था, और बच्चों जो मार्किंग पैटर्न है वो बच्चों तुम्हारे पास यहाँ पे प्लस थ्री एंड माइनस का वन था, ठीक है ना। आई होप बच्चों आपका पेपर वन बहुत अच्छा हुआ होगा, ठीक है ना। थैंक यू, जय CLC बच्चों।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मनीष डूडी, टीएम CLC केमिस्ट्री। बात करेंगे अपन JEE ADVANCED 2023 में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में क्या क्या क्वेश्चन आए हुए हैं। इस साल बेटा जो भी एडवांस के क्वेश्चन आए हैं, जो एडवांस में जो भी क्वेश्चन आए इनऑर्गेनिक के, वो सारे फुली एनसीईआरटी बेस्ड थे। सभी एनसीईआरटी की लाइनें उठाई कर दी गई हैं। जैसे हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये क्वेश्चन था मेटलर्जी से क्वेश्चन दिया गया था। करेक्ट स्टेटमेंट पूछे हैं इसमें। करेक्ट स्टेटमेंट में बात करें बेटा, एनसीईआरटी की सभी एनसीईआरटी की लाइन दी गई है। कह रहा है मेलाकाइट के भर्जन से क्यूप्राइट निर्मित होता है, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया बेटा। नेक्स्ट बात है, कैलामाइन के निस्तापन से जिंकाइट निर्मित होता है, बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। कॉपर पायराइटिस या फिर परावर्तनी भट्टी में कॉपर पायराइटिस को सिलिका के साथ गर्म करके आयरन को हटाया जाता है। आयरन को रिमूव करने के लिए क्या मिलाया जाता है, यहाँ सिलिका का मिलाया जाता है। ये क्या है, अम्लीय शुद्धि है। और ये क्या है, यहाँ आयरन किसमें रहेगा, अपने पास क्षारीय बेस में रहेगा। तो ये दोनों रिएक्शन करके रिएक्शन कर लेंगे, इनको रिमूव कर देंगे अपन। नेक्स्ट क्या रहा है, अशुद्ध सिल्वर को ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलीय केसीएन के साथ उपचारित किया जाता है, उसके बाद जिंक धातु द्वारा अपचेत किया जाता है। बिल्कुल सही बात है बेटा।
अपन इसमें एजी की रिएक्शन किससे कराते हैं, केसीएन से कराते हैं। केसीएन से कराने पर एक कॉम्प्लेक्स बनता है एजीसीएन का होल ट्वाइस, ठीक है। अपने पास इसकी रिएक्शन अपन जिंक से करा देते हैं, जिंक से कराने पर अपने को शुद्ध एजी मिल जाती है और बाहर साथ में कॉम्प्लेक्स मिल जाता है जेड सी एन का होल फोर माइनस टू मिल जाता है। तो यहाँ पर अपने को शुद्ध एजी मिल जाती है। तो अपने पास ऑप्शन कौन से कौन से राइट है, B C and D option right है। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन था बिल्कुल एकदम, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं।
सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। In the following reaction P Q R and S are the major product है कि इनमें से कौन सा मेजर प्रोडक्ट है, तो आपको रिएक्शन कंप्लीट करनी है, देन उसके बाद उनके, उनके बारे में आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताने हैं। जैसे फर्स्ट रिएक्शन है तो यहाँ पे वेल नोन रिएक्शन है साइनाइड की रिएक्शन। अगर आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से करवाओगे तो यहाँ न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो जाएगी और उसके बाद आपको हाइड्रोलाइसिस करवाना है तो कीटोन बन जाएगा। फिर कीटोन पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अगेन एडिशन हो जाएगा और वापस हाइड्रोलाइसिस से यहाँ एल्कोहल बन जाएगा। मतलब पी में जो फाइनल प्रोडक्ट आने वाला है वो आपके पास एल्कोहल आने वाला है। सेकंड रिएक्शन वेल नोन है, पी एच एच दिया हुआ है, बेंजीन है ये, है ना, और यहाँ पे एसिटाइल क्लोराइड एनहाइड्रस AlCl3, ये रिएक्शन भी वेल नोन रिएक्शन है। तो यहाँ से ये वाली जो रिएक्शन है वो फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन है, है ना, ये वाली रिएक्शन जो है वो है फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन। असाइलेशन के बाद आपके पास एसिटोफिनोन बन जाएगा। एसिटोफिनोन की रिएक्शन ग्रिग्नार्ड एजेंट से करवानी है, अगेन एल्कोहल बनेगा। ऐसे इस रिएक्शन में पहले आपको रिएजेंट दिया हुआ है डाई एल्किल कैडमियम, एनसीईआरटी का रिएजेंट है, है ना, और कीटोन बनाने का बेस्ट मेथड है, ग्रिग्नार्ड एजेंट यूज में नहीं लेते हैं क्योंकि वो फर्दर रिएक्ट कर सकता है। तो यहां पहले कीटोन बनेगा, कीटोन पे वापस ग्रिग्नार्ड एजेंट का एडिशन करवाना है। यहां एल्डिहाइड पे पहले ग्रिग्नार्ड एजेंट का आप एडिशन करवाओगे, एल्कोहल बनेगा। C R O three dilute H two S O four strong oxidising agent है, ऑक्सीडेशन कर देगा एल्कोहल का। फिर एच सी एन का एडिशन से हाइड्रोसाइड साइनोहाइड्रिन बनेगा। एच टू एस ओ फोर हीट से क्या होगा? तो प्रोडक्ट बना के हमें इन चार स्टेटमेंट के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन देनी है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखते हैं सॉल्यूशन क्या होगा। देखो जैसे मैंने अभी पीछे बताया, साइनाइड पे ग्रिग्नार्ड एजेंट ने जब एडिशन करवाया तो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन हो गई और सीएन ग्रुप हाइड्रोलाइसिस के बाद सीएन ग्रुप कन्वर्ट हो गया कीटोन में। सिंपल सी रिएक्शन है, आपको पता होगा ये वाली reaction C C triple bond N, इधर ग्रिग्नार्ड एजेंट का अटैक होगा और ये इधर से इधर जाएगा। फिर कीटोन पे इस पे वापस से ये नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियोफाइल का एडिशन हुआ, ये यहां से यहां गया और उसके बाद हमने इसका हाइड्रोलाइसिस करवा दिया तो यहां पे OH में कन्वर्ट हो गया। इसमें जो यहां तो कायरल सेंटर जनरेट नहीं हुआ, बट यहां पे ये कायरल सेंटर जनरेट हुआ है, मतलब P पे अपने पास कायरल सेंटर आया है।
पी ऑप्शन, हम ऑप्शन एक साथ देख लेंगे। पी पे कायरल सेंटर आया है। सेकंड रिएक्शन जो ये थी ये वाली, यहाँ पे ये एसिटोफिनोन बन गया था, फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन मैंने बाकायदा लिखा है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का वापस एडिशन होगा और यहाँ एल्कोहल बनेगा। ये वाला यहाँ पे कायरल सेंटर नहीं है बिकॉज ये दोनों ग्रुप सेम है, एसिमेट्रिक कार्बन नहीं है। ये वाला और ये वाला ग्रुप दोनों क्या है, सेम है, तो इसमें कायरल सेंटर नहीं आया है। पी में आया है, क्यू में नहीं आया। थर्ड रिएक्शन थी ये एसिड क्लोराइड की रिएक्शन हमने डाई एल्किल कैडमियम से करवाई तो हमारे पास ये कीटोन बना। कीटोन का ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ वापस एडिशन रिएक्शन हुआ और वापस से हमारे पास एल्कोहल बना और इसमें हमारे पास अगेन एक कायरल सेंटर जनरेट हुआ है। आर में कायरल सेंटर या एसिमेट्रिक कार्बन आया है। यहां ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन एल्डिहाइड से करवाई तो फिर यहां पे पहले एल्कोहल बन गया। एल्कोहल बनने के बाद ऑक्सीडेशन, जैसे लिखा है मैंने C R O three dilute H two S O four, जिसको आप जोन्स रिएजेंट भी बोलते हैं, जोन्स रिएजेंट भी इसको बोलते हैं। जोन्स रिएजेंट ने इस एल्डिहाइड का, इसकी, अ, 2 डिग्री एल्कोहल का ऑक्सीडेशन किया किसमें, कीटोन में। फिर कीटोन की रिएक्शन करवाई हमने HCN से, तो साइनोहाइड्रिन फॉर्मेशन हुआ, C N माइनस का टेक यहां होगा, O पे OH चला जाएगा। फिर H2SO4 हीट क्या करेगा, तो इसको मैं थोड़ा सा ओपन करके बता देता हूं क्या होगा। P H C H H और ये OH और ये पी एच और सी एन साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस करेगा H2SO4। JEE ने पहले भी इस रिएजेंट को यूज में लिया है। डाइल्यूट H2SO4 लिखना वो जरूरी नहीं है, एक बार उसने पहले भी एक बार क्वेश्चन पूछा है जिसमें 95% H2SO4 यूज में लेके साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस करवाया कार्बोक्सिलिक एसिड में। यहां भी वही करवाया है, साइनाइड हाइड्रोलाइज हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड में, तो यहां पे मैं लिख देता हूं कार्बोक्सिलिक एसिड, साथ में दी है हीट, हीट देगा तो यहां से डिहाइड्रेशन भी हो जाएगा, वाटर बाहर हो जाएगा, एसिडिक मीडियम में dehydration, that means E one mechanism से ये गया है, और फाइनली यहां पे प्रोडक्ट बन जाएगा वो ये बन जाएगा जिसमें कोई एसिमेट्रिक कार्बन नहीं है। एसिमेट्रिक कार्बन किसको बोलते हैं, sp3 कार्बन पे 4 डिफरेंट ग्रुप होने चाहिए, उसको हम sp3 कार्बन बोलते हैं, मतलब एसिमेट्रिक कार्बन बोलते हैं। ऑप्शन हम चेक करते हैं, ऑप्शन को अगर हम चेक करने जाएं तो both Q P and Q have asymmetric carbon, तो क्या P और Q दोनों के पास एसिमेट्रिक कार्बन था? नहीं, हमने देखा कि Q में एसिमेट्रिक कार्बन नहीं था। Both Q and R have asymmetric carbon, asymmetric carbon chiral carbon को बोलते हैं, तो वही Q में नहीं है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। Both P and R have asymmetric carbon, हाँ जी P और R के पास एसिमेट्रिक कार्बन था, ये स्टेटमेंट सही हो गया। P has asymmetric carbon, S does not have any asymmetric carbon, तो P में कायरल सेंटर था, एसिमेट्रिक कार्बन था, S तो अपने पास डबल बॉन्ड वाला आया है, इसमें नहीं है, तो ये डी वाला स्टेटमेंट भी क्या है, सही है। आंसर जो अपना आएगा वो आएगा C और D।
तो इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग अगर इंफॉर्मेशन दूं तो इस रिएक्शन, इसमें क्या क्या कार्बोनिल कंपाउंड से क्वेश्चन था। कार्बोनिल कंपाउंड में ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन इसने यूज में ली थी। सारे कंसेप्ट कार्बोनिल कंपाउंड से थे और सभी रिएक्शन एनसीईआरटी से बिलोंग कर रही थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड हम देखते हैं। Consider the following reaction scheme and choose the correct option for the major product R and S. इसमें क्या है, इसमें सबसे पहले स्टायरीन की रिएक्शन करवाई है। तो स्टायरीन इस कंपाउंड को बोलते हैं, आपको पता होगा, C H double bond C H two, this compound is called styrene. B two S six N A O H H two O two, well known reaction है एनसीईआरटी की, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। मतलब इसमें एक मैं डायलॉग बोला, बोला जाता है मेरी तरफ से, जैसे मैं इसकी ट्रिक एकदम सीक्वेंस से आंसर निकालना है तो सीधा सा है, OH वहां जाएगा जहां भीड़ कम होगी, उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे जाएगा जहां पे भीड़ कम होगी, स्टेरिक क्राउडिंग कम होगी। तो उसके बाद P बनेगा, P का हमें यह पता है कि यहां P एल्कोहल बनेगा जब H2 का, इसमें क्या होगा, एडिशन ऑफ H2O हो जाएगा। फिर हमारे पास वही वाला जोन्स रिएजेंट ऑक्सीडेशन करेगा, Cl2 रेड फॉस्फोरस से HVZ रिएक्शन होगी, H2O से Q बनेगा। फिर यहां इसने वापस P की रिएक्शन करवाई है, मतलब यहां से P की रिएक्शन करवाई है, जो P बना SOCl2 से, NaCN से हाइड्रोलाइसिस हीट और कंसंट्रेटेड SO4 और S। और आपसे पूछा है कि रिएक्शन में Q R S के रिगार्डिंग कौन सा सही है। इजी क्वेश्चन है, आ, मतलब मैं इसको इजी क्वेश्चन में ही कंसिडर करूंगा। पहला क्वेश्चन भी इजी था जो मैं अभी लास्ट में हमने किया है, ये क्वेश्चन भी इजी है। देखते हैं, देखो यहां मैंने लिखा है हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन स्टायरीन और OH वहां जहां भीड़ कम, इस कार्बन पे भीड़ कम है तो OH यहां पे जोड़ दिया। फिर CrO3H2SO4, इसको हम बोलते हैं जोन्स रिएजेंट, और यहां पे एल्कोहल का ऑक्सीडेशन हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड में, कार्बोक्सिलिक एसिड में। फिर यहां पे Cl2 रेड फॉस्फोरस, ये भी एनसीईआरटी की रिएक्शन है, HVZ है ना, हेल वेलार जलन्स की रिएक्शन, कार्बोक्सिलिक एसिड की अल्फा हाइड्रोजन हेलोजन से सब्स्टिट्यूटेड हो जाती है। तो यहां पे मैंने अल्फा हाइड्रोजन पे Cl सप्लाई कर दिया और ये वाला Q आपके पास बन गया, तो Q कंपाउंड अपने पास आ गया है। उसके बाद P की रिएक्शन, जो P ये बना था, P की रिएक्शन वापस SOCl2 से करवाई, तो पहले यहां पे एक स्टेप ये वाली आई है CH2 CH2 और ये Cl, फिर NaCN के साथ रिएक्शन करवाई ना तो SN2 रिएक्शन हुई है, Cn माइनस ने अटैक किया, Cl को क्या कर दिया बाहर, और अपने पास बन गया ये। फिर वापस देखो साइनाइड का वापस से अगेन उसने हाइड्रोलाइसिस करवाया है और ये कार्बोक्सिलिक एसिड में गया है। फिर कंसंट्रेट H2SO4 दिया तो एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, और वो भी कौन सी, इंट्रामोलिकुलर, कौन सी होगी, intramolecular aromatic electrophilic substitution reaction होगी। H2SO4 इस OH को हटाएगा और यहां से इलेक्ट्रोफाइल बनेगा, वो इसकी ऑर्थो पोजिशन पे अटैक कर जाएगा, तो फाइनली प्रोडक्ट अपने पास ये वाला आ जाएगा।
हमसे पूछा है, रिएक्शन में पूछा था हमसे कि क्यू आर एस है, तो देखो हमारे पास क्यू ये आया था, आर ये आया था और एस ये आया था, ठीक है, तो आंसर विल बी सेकंड। तो इसमें उसने कई कंसेप्ट कनेक्ट कर दिए, मतलब एल्कीन की रिएक्शन भी पूछ ली, उसके बाद यहाँ पे एल्कोहल का ऑक्सीडेशन भी पूछ लिया, कार्बोक्सिलिक एसिड पे लेके चला गया, S N one, S, S N two का कंसेप्ट भी पूछ लिया, साइनाइड का हाइड्रोलाइसिस भी पूछ लिया, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन भी पूछ ली। तो आप थोड़ा सा पैटर्न को चेक करें कि किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। एनसीईआरटी के रीजन को यूज में लेते हुए, एनसीईआरटी के रीजन को यूज में लेते हुए वो आपके कंसेप्ट चेक कर रहा है कि आपका प्रॉपर कन्वर्जन है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये अपना क्वेश्चन आया हुआ है, मैं ये अपना सोल्ट से क्वेश्चन आया हुआ है बेटा, सोल्ट बोल सकते हो या फिर इसमें डी ब्लॉक एंड सोल्ट को दोनों को मिक्स किया गया है। इसमें देखो ये वैसे क्वेश्चन अपना ऑप्शन के बेस पर क्वेश्चन हो सकता है। इसमें देखो बात करें, यहाँ तीनों ऑप्शन में एम एन है, एक ऑप्शन में सी आर है। अगर मैं यहाँ सी आर का हाईलाइट लेता हूँ, C R C L three लेता हूँ या M N C L three का हाईलाइट लूँ, M N C L two का हाईलाइट लूँ, तो अगर C R C L three का हैलाइड बनता तो सी आर ओ एच का होल थ्राइस बनता, जो कैसे कलर का मिलता अपने को, ग्रीन कलर का मिलता। तो ये स्टेटमेंट अपना रॉन्ग हो गया। तो अपने पीछे बचा कौन, एम एन बचा। कौन बचा, एम एन। तो यहाँ क्या बनेगा, एम एन ओ एच का होल ट्वाइस का व्हाइट पीपीटी अपने को मिलती है। कैसी मिलती है, व्हाइट पीपीटी मिलती है, ठीक है। तो ये पी है, इस पी को अपन ने यहाँ रखा, एम एन प्लस टू है, एम एन प्लस टू है, इसका अपन पीबीओ टू से क्या कराते हैं, पीबीओ टू से ऑक्सीडेशन करवाते हैं। क्या कराते हैं, पीबीओ टू। पीबीओ टू बेटा एम एन प्लस टू को किसमें चेंज कर देता है, M N, M N O four minus one permanganate में चेंज करता है। किसमें चेंज करता है, पर मैग्नेट में। ऐसा कोई ऑप्शन एक ही है अपने पास, आंसर आ जाता सी। क्या आ जाता, सी आंसर आ जाता। नेक्स्ट बात करते हैं।
Physical chemistry, plotting 1 by M against C molar conductance at aqueous solution of the monobasic acid H, resultant straight line, y axis intercept of P and slope is x. Dear students, electrochemistry का एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है जिसे हम इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में कोलरास लॉ में हम जिसे पढ़ते हैं। यहाँ कहा गया है कि आपको मोलर कंडक्टेंस और <clears throat> C of molar conductance and concentration और मोलर कंडक्टेंस के बीच में कर्व आपको प्लॉट करना है, जो आप लोगों को स्ट्रेट लाइन कर्व होगा और इस स्ट्रेट लाइन कर्व में आपको इंटरसेप्ट और स्लोप के बारे में डिस्कस करना होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, हम यहाँ डिस्कस करते हैं तो कोई भी वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए degree of ionization, degree of dissociation, degree of ionization, alpha इस तरह से हम दे देते हैं कि molar conductance at C concentration upon molar conductance at infinite dilution. Infinite dilution बोल देते हैं, जीरो कंसंट्रेशन बोल देते हैं। अगले ने इंडिकेट किया है कि इसका मतलब है molar conductivity, molar conductivity at infinite dilution और जीरो कंसंट्रेशन, सी का मतलब molar concentration, K dissociation constant of acid. तो ये अपने पास हो गया। साथ ही अपन जानते हैं कोई भी वीक एसिड है एच ए, अगर एच ए कोई वीक एसिड है और इसे H three H two ionized होता है तो ये बन जाएगा H three O plus plus A minus. यहाँ डिसोसिएशन कांस्टेंट के हो गया, ये सी हो गया वाटर के लिए, एक्टिविटी वन हो गई, ये जीरो और ये जीरो। इनिशियल ये C minus C alpha raise C alpha और ये क्या हो जाएगा, सी अल्फा अपने पास आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं यहां से कि K is equal to C alpha square upon one minus alpha. इन दोनों का कॉन्सेप्ट इसमें यूटिलाइज करना है। यहां से अल्फा की वैल्यू हमें पुट करनी है और अल्फा की वैल्यू पुट करके केवल स्ट्रेट लाइन इक्वेशन बनानी है। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो देखते हैं डियर स्टूडेंट्स, देखना ये अपने पास अल्फा इज इक्वल टू होता है molar conductance at C concentration upon molar conductance at zero concentration. तो K is equal to C alpha square upon one minus alpha, अभी अभी डिराइव की है, K is equal to, और यहां से अल्फा की वैल्यू पुट कर देते हैं, molar conductance at C concentration upon molar conductance at infinite dilution का स्क्वायर, और ये अपने पास आ गया one upon one minus molar conductance upon molar conductance at zero concentration. इसको इससे सोल्व किया तो molar conductance upon molar conductance at infinite dilution zero concentration, और ये अपने पास, तो ये अपने पास स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बन गई जिसको हमने y नाम दे दिया, ये स्लोप c हो गया और c मोलर कंडक्टेंस के बीच में प्लॉट किया गया। तो ये वैल्यू क्या हो गई, x, और ये वैल्यू किसको रिप्रेजेंट कर रही है, m को रिप्रेजेंट कर रही है। तो अपने पास जो अपने पास इंटरसेप्ट है वो P बराबर one upon lambda molar conductance at zero concentration हो गया, और अपने पास जो इसका स्लोप है, स्लोप हो गया one upon molar conductance at zero concentration का स्क्वायर इंटू के। इनका रेशियो कैलकुलेट करते हैं तो P upon S is equal to हो जाएगा K into M molar conductance at zero concentration. तो इस तरह से अपने इन, इनका दोनों का रेशियो हो जाएगा। और ऑप्शन अगर हम चेक करें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, इसमें अपने पास ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके सिंपल, नेक्स्ट चेक करते हैं।
सिक्स नंबर, सिक्स नंबर को चेक करते हैं। On decreasing the pH from 7 to 2, the solubility of sparingly soluble salt MX of weak MX of a weak acid HX increased from 10 to power minus 4 to 10 to power minus 3 mole per liter the pKa of HX. Dear students, solubility का बड़ा फेमस क्वेश्चन है जिसको हम हर बार क्लास में करते हैं और इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझते हैं। कॉन्सेप्ट अगर समझा हुआ है तो आपका आंसर बिल्कुल इजीली आ जाएगा। एक स्प्रिंगली सोल्यूबल सॉल्ट है, उसकी सोल्यूबिलिटी को एक बार पीएच सेवन, पीएच सेवन मतलब एच टू ओ में अपने को दी है और एक बार पीएच इक्वल टू 2 पर अपने को सोल्यूबिलिटी गिवन है। दो केसेस में सोल्यूबिलिटी गिवन है तो आराम से हम Ka का कैलकुलेट कर सकते हैं। सोल्यूबिलिटी पे एसिड बेस कॉन्सेप्ट अपने को अप्लाई करना होता है। ओके डियर स्टूडेंट्स, पहले पीएच सेवन में अपने को सोल्यूबिलिटी दी है। पीएच सेवन में अगर अपने पास सोल्यूबिलिटी है तो पीएच सेवन का मतलब होता है इन न्यूट्रल सॉल्यूशन वाटर में हम कैलकुलेट करते हैं। तो सोल्यूबिलिटी अपने पास <clears throat> टेन टू पावर माइनस फोर है। अपने पास स्प्रिंगली सोल्यूबल सॉल्ट एमएक्स है, एमएक्स ये सॉलिड हो गया, इसे एच टू में डिसोल्व करेंगे तो अपने पास एम प्लस एक्वस हो जाएगा प्लस एक्स माइनस एक्वस हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ केएसपी इसका हो जाएगा एम प्लस और एक्स माइनस, ये अपने पास KSP is equal to ten to power minus four, solubility given है into ten to power minus four, ten to power minus eight इसका सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट हो जाएगा। सोल्यूबिलिटी प्रोडक्ट ऑलवेज क्या रहेगा, सिमिलर रहेगा कांस्टेंट टेम्परेचर पे। अब इसकी सोल्यूबिलिटी पीएच 2 पे अपने पास डिसाइड की गई, पीएच 2 पे टेन टू पावर माइनस थ्री हो गई। तो हम इस क्वेश्चन को इजीली सोल्व कर सकते हैं। चेंजिंग इन पीएच सेवन टू टू, वही बात है, पीएच जब सेवन है तो KSP is equal to ten to power minus eight, अभी अभी ड्राइव किया है। अब पीएच इक्वल टू 2 है अपने पास, तो हम सोल्यूबिलिटी का कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं। पीएच 2 है तो इसकी सोल्यूबिलिटी एस डिसाइड कर ली हमने, एस हो जाएगी, और एक्स माइनस की जो कंसंट्रेशन है वो एक्स माइनस अपने पास इक्विलिब्रियम पे अटेन हो जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये इक्विलिब्रियम पे अपने पास अटेन हो जाएगी। जो x माइनस आएगा वो H प्लस के साथ रिएक्ट करेगा और HX बना लेगा, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट वन अपॉन के हो जाएगा। वन अपॉन के जैसे HX के लिए भी अभी लिखा, HX एक्वस है, H2O के साथ डिसोल्व करेंगे तो क्या बन जाएगा, H three O plus plus क्या हो जाएगा, एक्स माइनस। इसकी अपोजिट रिएक्शंस है तो वन बाई के हो जाएगा। एक्स माइनस एक्स माइनस के इक्वल रहेगा, pH ten to power minus two given है और एस के इक्वल ये अपने पास सोल्यूबिलिटी हो जाएगी। अब यहाँ अपने पास के एस पी क्या रहेगा, K S P is equal to M plus और X minus, ten to power minus eight is equal to S dash या एस, इसे हम चाहे एस डैश कह दें चाहे एस कह दें इंटू एक्स माइनस। तो ten to power minus eight into X minus, एक इक्वेशन अपने पास ये मिल गई। दूसरी इक्वेशन किसकी मिलेगी, के की। के इज इक्वल टू क्या हो जाता है, अगर के की बात करें तो x into H plus, K की बात करूंगा अपोजिट लिखूंगा इसके लिए, तो क्या हो जाएगा H plus multiply by X minus upon H X इसके लिए हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, एक इक्वेशन में अपने पास X minus ten to power minus two P H हो गई, एच प्लस आयन की, एस डैश अपने को कैलकुलेट, एस डैश हो गया ten to power minus three, नई सॉल्युबिलिटी कितनी होगी ten to power minus three, तो के इज इक्वल टू आ गया अपने पास ten to power minus four और पी के कितना हो जाएगा फोर अपने पास हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस अपने पास गिवन है। तो आंसर कितना हो जाएगा फोर। आंसर क्या लिखेंगे, आंसर हो जाएगा अपने पास फोर, आंसर अपने पास करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट।
ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। मैं इसको थोड़ा सा, अगर बच्चे की एनसीईआरटी पूरी क्लियर है, केमिस्ट्री एवरीडे लाइफ अगर उसको लाइन टू लाइन याद है तभी ये क्वेश्चन कर सकता है, क्योंकि रिएक्शन में एस बनाना इजी है, बट इस एस के रिगार्डिंग जो इंफॉर्मेशन पूछी है वो आपको एनसीईआरटी की लाइन याद होने पे ही आप इस क्वेश्चन को अटेंड कर सकते हो। ठीक है, देखते हैं। पी बोल रहा है कि, अ, अभी आपको गिन the reaction, reaction scheme P is phenyl alkyl ether, कोई भी फिनाइल एल्काइल ईथर हो सकता है, मतलब पी जो है वो पी एच ओ आर, ठीक है। Q is an aromatic compound, तो यहां हिंट दिया है कि एरोमेटिक कंपाउंड है, तो एच आई के साथ रिएक्शन एस एन टू रिएक्शन जाएगी, है ना, और रिएक्शन कैसे जाएगी वो मैं बता देता हूं। पी एच ओ आर और एच आई पहले प्रोटोनेशन होगा, पी एच ओ एच और ये प्लस और ये R, then I minus attack करेगा बाई एस एन टू पाथ और इसको बाहर कर देगा, तो ये पी एच ओ एच जो है वो अपना फिनोल है जो कि एक एरोमेटिक कंपाउंड है, दैट मींस क्यों ये है। फिर क्योंकि यहां पे रिएक्शन करवाई है वो करवाई है कोल्बे रिएक्शन, ये भी एनसीईआरटी की रिएक्शन है, नेम रिएक्शन है कोल्बे रिएक्शन, ऑर्थो पोर्शन पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ जाता है। उसके बाद उसका करवाया एसाइलेशन। इस हाइड्रोलाइसिस का वैसे कोई मतलब नहीं है, अगर नहीं भी देता तो भी हो जाता, क्योंकि बच्चा यहाँ कंफ्यूज ही हो रहा है हाइड्रोलाइसिस देके, क्योंकि एसाइलेशन से डायरेक्ट रिएक्शन हो रही है, है ना। तो एसाइलेशन हुआ है, उसके बाद एस बना है, एस जो बना हुआ आपका एस्प्रिन बनेगा, वेल नोन रिएक्शन है, सभी जानते हैं। एस्प्रिन के रिगार्डिंग स्टेटमेंट आपसे पूछा है, तो वापस एक बार मैकेनिज्म देख लेते हैं अपन, उसके बाद आगे बढ़ते हैं।
ये लो, ये मैंने फिनाइल एल्काइल ईथर लिखा, एच आई यहाँ एस एन टू से फिनोल बन गया, एन ए ओ एच मैंने लिखा कोल्बे रिएक्शन हो गई, एरोमेटिक कंपाउंड है, और ये वाला बन गया आपको पास सेलिसाइलिक एसिड। फिर यहाँ पे मैंने बोला acetic anhydride hydrolysis acylation reaction हुई है। एसाइलेशन कैसे करवाया है, C H three C O और ये सी एच थ्री और यहाँ से ये वाला बाहर हुआ है और ये वाला बन गया, ये कार्बन है C double bond O C H three, ये वाला बन गया है। ठीक है, एस्प्रिन ऑर्थो एसिटाइल सेलिसाइलिक एसिड नाम है इसका, ऑर्थो एसिटाइल सेलिसाइलिक एसिड नाम है, मतलब सेलिसाइलिक एसिड का ये सेलिसाइलिक एसिड है, इसके ऑर्थो पोर्शन पे एसिटाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो यहाँ पे सी ओ सी एच थ्री लगेगा। इसको बोलते हैं टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड बोल सकते हैं, टू एसिटॉक्सी बेंजोइक एसिड बोल सकते हैं, या फिर ऑर्थो एसिटाइल सेलिसाइलिक एसिड भी बोल सकते हैं। ठीक है, अब देखो इसके रिगार्डिंग जो इंफॉर्मेशन पूछी है, एस्प्रिन जो बना है इसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन हमसे पूछी है, तो पहले ऑप्शन में हमसे क्या पूछा है वो देखते हैं। It is primarily inhibit noradrenaline degrading enzyme, गलत स्टेटमेंट है। एनसीईआरटी में साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो एंटी डिप्रेशन ड्रग्स, ड्रग्स है वो वाला ये, वो वाली ड्रग्स ये काम करती है, है ना। Primarily inhibit noradrenaline degrading enzyme वो कौन करता है, एंटी डिप्रेशन ड्रग्स ये काम करती है, एस्प्रिन ये काम नहीं करता है। स्टेटमेंट गलत हो गया। It inhibit the synthesis of prostaglandin, जी हाँ ये बात सही है। ये नार्कोटिक और नॉन नार्कोटिक ड्रग्स का जहाँ एनसीईआरटी में क्लासिफिकेशन दिया हुआ है वहाँ पे नार्कोटिक ड्रग में पैरासीटामोल और एस्प्रिन दोनों के बारे में लिखा हुआ है, और एस्प्रिन के बारे में लिखा हुआ है कि ये इनहिबिट करती है प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को, तो ये वाला स्टेटमेंट सही है। इट इज नार्कोटिक ड्रग गलत बात है, ये नॉन नार्कोटिक ड्रग है। अगेन स्टार्ट करते हैं, बोला है कि इट इज नार्कोटिक ड्रग, गलत स्टेटमेंट में नॉन नार्कोटिक ड्रग है। कौन सी है? नॉन नार्कोटिक ड्रग है। It is ortho acetyl benzoic acid, गलत नेमिंग है, क्योंकि ऑर्थो एसिटाइल बेंजीन तो ये हो गया, बेंजोइक एसिड ये वाला हो गया, और ऑर्थो एसिटाइल ग्रुप लगाऊँगा तो ये वाला नाम हो गया, और आपको पता है ये वाला एस्प्रिन नहीं है, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया, ये भी गलत है। ये है ortho acetyl, acetyl benzoic acid. Aspirin का जो नेम है वो ऑर्थो एसिटाइल सेलिसाइलिक एसिड है, सेलिसाइलिक एसिड का एसिटाइल ग्रुप लगा हुआ होना चाहिए, तो ये भी गलत है। तो आंसर विल बी वो आएगा B, B is correct answer. Next question देखते हैं।
सिंगल चॉइस ये क्वेश्चन था।
सेक्शन सी में चलते हैं। सेक्शन सी में अपने पास, अ, question non negative integer type question है। नॉन नेगेटिव इंटीजर टाइप अपने पास क्वेश्चन है जिसमें नेगेटिव मार्किंग इसमें पास नहीं है, आंसर अपने पास इंटीजर आएगा। ओके, देखते हैं। The stoichiometric reactions of the fixed 61 gram dimethyl dichlorosilane with water result in the tetrameric cyclic product of yield 75% yield. The weight of X in obtained. अपने पास टेट्रामिथाइल सिलेन है, अपने पास डाइमिथाइल सी एच थ्री का होल ट्वाइस एस आई और सी एल टू, ये कोई सिलेन है। इसकी अपने पास वाटर के साथ रिएक्ट करवाते हैं और पॉलीमराइजेशन करते हैं, तो एक अपने पास क्या मिलता है, टेट्रामर मिलता है, और टेट्रामर मिलता है, इसकी एफिशिएंसी रिएक्शंस की फिफ-, अ, 75% है, इसकी एफिशिएंसी अपने पास 75% है, तो हमें प्रोडक्ट का मास कैलकुलेट करना है। सिंपल मोल कॉन्सेप्ट है, अगर मोल कॉन्सेप्ट की आउटलाइन अपन अप्लाई करते हैं तो आसानी से सोल्व हो जाता है। <clears throat> दी स्टूडेंट्स, यहाँ पे पास हमने टेट्रामेथाइल सिलेन हो गया, इसका हाइड्रेशन एंड पॉलीमराइजेशन कर दिया तो अपने पास ये वाला प्रोडक्ट मिल जाएगा। हम सिंपली सिलिकॉन के लिए POAC कंप्लीट कर देते हैं। मोल ऑफ द अपने पास डाईमिथाइल डाइक्लोरोसिलेन के मोल हो गए 516 डिवाइडेड बाई 129, 4 मोल अपने पास अवेलेबल आ गए। अगर हम POAC of silicon atom, silicon atom के लिए POAC अप्लाई करते हैं तो 1 into mole of this and 4 into यहाँ सिलिकॉन की स्टोकियोमेट्री, सिलिकॉन के कितने आगे 4 एटम आगे, तो सिलिकॉन एटम के लिए हम POAC अप्लाई करते हैं तो 4 इंटू मोल ऑफ टेट्रामर, यहाँ 4 मोल थे mole of silicon, 4 into mole of tetramer, तो मोल ऑफ टेट्रामर की यील्ड कितनी होगी 75%, तो 75% यील्ड होगी। एक मोल अपने पास बनना था तो मास कितना हो गया 222 ग्राम हो गया, 222 ग्राम। तो इसका अपने पास आंसर कितना हो जाएगा 222 ग्राम इसका आंसर हो जाएगा। ग्राम में अपने पास इसका आंसर होगा 222 ग्राम इसका अपने पास आंसर हो जाएगा। एक मोल कॉन्सेप्ट का सिंपल टाइप ऑफ क्वेश्चंस है जो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मींस इस बार JEE ADVANCED वालों ने बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव पेपर भी नहीं रखा है और कॉन्सेप्चुअल पेपर अपने पास आया है JEE ADVANCED का।
A gas has a compressibility factor 0.5 and the molar volume of 0.4 at a temperature of 800 Kelvin. Pressure is X atm. If so yield gas behave at same temperature, behave at the ideal at same temperature and pressure, the molar volume will be y decimeter cube mole inverse. The value of x. Dear students, पहले क्वेश्चंस की आउटलाइन को देखेंगे कि क्वेश्चंस किस तरह से बना है, किस तरह से फ्रेम किया गया है, फिर क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। अगर क्वेश्चंस की आउटलाइन देखते हैं तो ये कहा गया है कि रियल गैस से रिलेटेड क्वेश्चंस लिया है। एक बार गैस रियल गैस की तरह बिहेव कर रही है तो रियल गैस की तरह बिहेव कर रही है तो उसमें हमें क्या कैलकुलेट करना है, <clears throat> उसमें हमें एट टेम्परेचर प्रेशर कैलकुलेट करना है। अगर ये ग्रेसर, गैस सेम प्रेशर रखती है तो वॉल्यूम कितना होगा, और जिसमें से एक्स और वाई का हमें रेशियो पूछा है। एक बार हमें gas P V M is equal to Z N R T, Z N R T को अप्लाई करना है। अपने पास <clears throat> कॉम्प्रेसिबिलिटी फैक्टर 0.5 है एंड मोलर वॉल्यूम 0.4 है। कॉम्प्रेसिबिलिटी फैक्टर 0.5 है और मोलर वॉल्यूम 0.4 है। यहां से हमें प्रेशर कैलकुलेट कर लेना है। प्रेशर अगर कैलकुलेट कर लें तो ये अपने पास प्रेशर की वैल्यू कितनी है, एक्स एटीएम आ जाएगी, जो कि कितनी होगी, प्रेशर की वैल्यू एक्स होगी। अगर गैस सेम प्रेशर हो रखे और आइडियल की तरह बिहेव करे तो इसका वॉल्यूम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, और दोनों में एक्स और वाई का रेशियो कैलकुलेट करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, बिल्कुल अपने रियल गैस से एक अच्छा और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस यहां से आईआईटी ने पुटअप किया है। तो पहले P V M is equal to Z R T, N की वैल्यू मोलर वॉल्यूम की बात कर रहा है तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी डियर स्टूडेंट्स, 1 हो जाएगी। तो X is equal to X pressure हो गया, मोलर वॉल्यूम 0.4 हो गया, 0.5 आर टी। यहां से प्रेशर की वैल्यू कैलकुलेट की तो ये प्रेशर की वैल्यू अपने पास कितनी हो गई, 1000 आर हो गई। अगर गैस आइडियल गैस की तरह बिहेव करेगी तो PV is equal to R T हो जाएगी 1 मोल के लिए, तो PV is equal to R T। Pressure कितना होना चाहिए, 1000 आर होना चाहिए। तो Y यहां से कैलकुलेट करना है, R इंटू 800, यहां से अपने पास Y की वैल्यू आ गई। X और Y का रेशियो कैलकुलेट करते हैं तो X और Y का यहाँ रेशियो आ जाएगा, वो अपने पास 100 रेशियो आ जाएगा। तो 100 रेशियो अपने पास आ जाएगा तो हम इसे कैलकुलेट कर सकते हैं। कितना हो जाएगा अपने पास, ये 100 आ गया, तो X रेशियो Y कितना हो गया, 100 अपने पास हो जाएगा। तो आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 100।
ओके स्टूडेंट्स, सिंपल, देखते हैं नेक्स्ट। डी स्टूडेंट्स यहां देखिएगा, a plot एक log K versus 1 by T for a reversible reaction is show. Chemical equilibrium और केमिकल काइनेटिक्स का मिक्स करके एक अच्छा क्वेश्चन आपको दिया है आईआईटी ने, और अच्छा एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जिसपे अपन स्टेप बाय स्टेप चलें तो बिल्कुल इजीली सोल्व हो रहा है। लॉग के फॉरवर्ड और 1 बाई टी के बीच में कर्व हमें दिया है, और pre exponential factor the forward and backward reactions are 10 to power 15 and 10 to power 11 respectively. If the value of log K for the reaction is 500 Kelvin is 6 and the value of log Kb, Kb at 25 to 50 Kelvin, तो 250 केल्विन पे log Kb का हमें मोड कैलकुलेट करना है। डियर स्टूडेंट्स, मोड कैलकुलेट करना है। अब हमें बात कर रहा है K को दे रहा है equilibrium constant for the reactions, K forward equilibrium constant for forward reaction, K backward rate constant for the rate constant for the backward reactions. Dear student, एक सिंपल इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट अप्लाई करवाना चाहता है, जिसे हम जानते हैं कि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट K होता है वो फॉरवर्ड रिएक्शंस का rate constant upon backward reactions का रेट कांस्टेंट। अगर क्वेश्चंस की लाइन आउटलाइन अपन चेक करें तो क्वेश्चंस की आउटलाइन में ये दे रखा है 500 केल्विन पर के फॉरवर्ड और के बैकवर्ड की वैल्यू दे रखी है, एक्सपोनेंशियल फैक्टर की वैल्यू दे रखी है, तो हमें 250 पर बैकवर्ड रिएक्शंस के लिए हमें क्या कैलकुलेट करना है, रेट कांस्टेंट कैलकुलेट करना है। बड़ा आसान सा काम होता है। देखिए क्वेश्चंस पे अप्लाई करते हैं। वन बाई टी ग्राफ में हमें देखना वैसे दे रखा है और वन बाई टी दे रखा है zero point zero zero two. यहां से अगर हम इस टेम्परेचर, किस टेम्परेचर पे ये ग्राफ दे रखा है, तो वन बाई टी को सोल्व करें तो one by T is equal to one by T is equal to zero point zero zero two, मतलब T is equal to five hundred kelvin पर ये हमें ग्राफ दे रखा है। T बराबर 500 केल्विन पे हमें ये ग्राफ दे रखा है, तो हमने कहा T is equal to 500 kelvin आ गया। और 500 केल्विन पे log K is equal to अपने पास 9 गिवन है, और log फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शंस के लिए अपने पास जो रेट कांस्टेंट है, बैकवर्ड रिएक्शंस के लिए रेट कांस्टेंट है, उसकी वैल्यू अपने को दे रखी है टेन टू पावर थ्री।
ठीक है, तो ये दे रखी है टेन लॉग इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू दे रखी है 6, तो के इक्विलिब्रियम बराबर के फॉरवर्ड अपॉन के बैकवर्ड, के फॉरवर्ड टेन टू पावर नाइन है, के बैकवर्ड अपने पास कैलकुलेट करना है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू 6 है, तो के backward is equal to ten to power three आ गया, कितने केल्विन पे, 500 केल्विन पे। और ए बैकवर्ड दे रखा है pre exponential factor ten to power eleven at the 500 kelvin. तो क्या 500 केल्विन पे हम एक्टिवेशन एनर्जी की कैलकुलेशन कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। तो 500 केल्विन पे, 500 केल्विन पे ये अपने पास लगा दिया log K B is equal to log A B minus E A backward upon 2.303 R T. यहां से अपने 500 केल्विन पे कैलकुलेट किया तो 500 केल्विन पे ई ए अपॉन 2.303 आर की वैल्यू 4000 आ गई। अब 250 केल्विन पे हमें के कैलकुलेट करना है, सिंपल सी है, यही इक्वेशन हम कितने पे अप्लाई कर देते हैं, यहाँ टेम्परेचर कितना ले लेंगे, 250 केल्विन ले लेंगे, तो ये लॉग केबी की वैल्यू कितने पे आ जाएगी अपने पास, 250 केल्विन पे आ जाएगी। तो वही बात हमने पुट कर दी, ए की वैल्यू टेम्परेचर कुछ इंडिपेंडेंट मानते ही नहीं दिया हुआ है तो, तो ये अपने पास 11 माइनस 4000 अपॉन 250, तो ये अपने पास लॉग केबी की वैल्यू आ गई टेन टू पावर माइनस फाइव, जिसका मोड अपने पास 5 हो जाएगा। और ये 5 वैल्यू अपने पास किसकी आ जाएगी, लॉग केबी बैकवर्ड रिएक्शंस का रेट कांस्टेंट आ जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, तो आंसर क्या हो जाएगा, 5। आंसर क्या होगा, 5 इसका आंसर हो जाएगा। तो सिंपल एक केमिकल इक्विलिब्रियम को काइनेटिक्स से रिलेटेड करके क्वेश्चंस बनाया गया है। 1 mole of ideal monoatomic gas, 11 number question discuss करते हैं। 1 mole of an ideal monoatomic gas undergoes two reversible process A to B, B to C, show in the given figure. एक आइडियल मोनोएटॉमिक गैस, थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चंस है, देखते हैं क्वेश्चंस किस तरह से रिलेटेड। एक <clears throat> ग्राफ दिया है, फर्स्ट वाला ग्राफ अपने को एडियाबेटिक प्रोसेस है, ए से लेके बी तक हमें ग्राफ एडियाबेटिक प्रोसेस है, एडियाबेटिक प्रोसेस है, एडियाबेटिक प्रोसेस है तो क्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सेकंड वाला ग्राफ कैसा ग्राफ आ गया, आइसोथर्मल ग्राफ आ गया, B to C. A to B is adiabatic process if the total heat absorb entire process is A B is R T two L N ten, the value of the 2 log V3। हमें 2 log V3 की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सिंपल डियर स्टूडेंट्स, हमें इस तरह से log V3 कैलकुलेट करके, V3 कैलकुलेट करके 2 log V3 की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। सीपी अपने पास गिवन है फाइव बाई टू आर।
सिंपल है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यहाँ का टेम्परेचर कैलकुलेट करना पड़ेगा। यहाँ का टेम्परेचर अपने पास 600 गिवन है, यहाँ का टेम्परेचर कितना हो गया, 60 हो गया। यहाँ का वॉल्यूम और यहाँ का वॉल्यूम कैलकुलेट करें तो यहाँ का वॉल्यूम कितना है, 10 मीटर क्यूब है, और यहाँ का वॉल्यूम हमें इसके कॉरस्पॉन्डिंग वॉल्यूम चेक करना होगा। एडियाबैटिक प्रोसेस है तो मैं क्या अप्लाई कर सकता हूं इसके लिए, पी वी की पावर गामा अप्लाई कर सकता हूं, जिसको मैं किसके टर्म में लिख लूंगा, टी और वी के टर्म में पुट कर देंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, ए भी एडियाबैटिक प्रोसेस है, गामा फाइव बाई थ्री है, तो टी वी वन की power gamma minus one, T two V two की power gamma minus one. T one temperature कितना था, सिक्स हंड्रेड, वी वन अपने पास टेन और ये वी टू सिक्सटी हो गया था, V two five by three minus one, तो वी टू की वैल्यू अपने पास आ गई फाइव की five ten to power five by two. हमें एंटायर प्रोसेस में, इस पूरे प्रोसेस में, इस पूरे प्रोसेस में जितनी हीट है वो कैलकुलेट करनी है। तो हीट कैलकुलेट करने के लिए टोटल हीट कितनी हो जाएगी, Q is equal to Q A B plus Q B C. Q A B adiabatic process है तो Q A B कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। Q B C है वो W B C के बराबर हो जाएगा। तो आइसोथर्मल प्रोसेस है तो W is equal to minus N R T L N V two upon V one होगा। Okay, minus N R T L N V two upon V one हो जाएगा। और D is equal to Q plus D Q plus W हो जाएगा, Q प्लस W हो जाएगा अपने पास आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। तो Q बराबर हो गया माइनस W, तो W की वैल्यू पुट कर सकता हूं। तो W हमें पुट करना है R T two L N V two upon V one, R T two L N ten हो गया, आर टी टू टेन, तो आर टी टू हमें किसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी है, R T two L N ten की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, R T two L N ten की वैल्यू कैलकुलेट करनी, वी थ्री की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ये अपने पास आ गया R T two L N ten, तो R T two L N V three upon V two, इसको सोल्व किया तो ये आ गया टेन। अब V three is equal to ten V two और V three is equal to ten की पावर फाइव बाई टू, तो V three is equal to ten की पावर सेवन बाई टू, तो two log V three is equal to two upon seven by two, कितना आंसर आ जाएगा, सेवन अपने पास आंसर आ जाएगा। तो ओके डियर स्टूडेंट्स, कितना आंसर हो गया, इसका आंसर हो गया अपने पास सेवन, इसका आंसर हो जाएगा। ओके नेक्स्ट, डी स्टूडेंट्स क्वेश्चंस को फ्रेम किया है, क्वेश्चंस देखते हैं। 12 number, 1 litre flask 6 mole undergoes the reaction A to P, the progress of the product form at temperature T1 and T2 in show figure. Uh, T1 is 2T2 and delta G2 minus delta G1 is equal to R T2 ln x, then the value of x. Delta G1 naught and delta G2 naught are Gibbs free energy, R T2 ln x की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। डी स्टूडेंट्स एक रिएक्शन हो रही है, सिंपल थर्मोडायनेमिक्स का कॉन्सेप्ट, डेल्टा जी का कॉन्सेप्ट काम में लिया है। एक रिएक्शन हो रही है, एक बार T1 टेम्परेचर पे हो रही है, एक बार T2 टेम्परेचर पे हो रही है, और अपने पास यहाँ प्रोडक्ट के मोल बता रखे हैं, मतलब अलग-अलग टेम्परेचर पे रिएक्शंस में यील्ड बता रखी है, अलग-अलग टेम्परेचर पे रिएक्शंस में प्रोडक्ट के मोल बता रहे हैं। A gas to P gas ये रिएक्शन हो रही है, पी गैस ये रिएक्शन हो रही है। ए गैस स्टार्टिंग में एक के कितने मोल थे, 6 मोल ऑफ ए, ये 6 मोल ऑफ ए थे, और मैं एक बार T1 टेम्परेचर पे काम कर लेता हूं तो ये 0 था, ये 6 माइनस एक्स हो गया, ये एक्स हो गया, यहाँ पे ये एक्स की वैल्यू कितनी हो गई 4, तो अपने पास T1 टेम्परेचर पे ये कितना रह गया, 2 रह गया, ये कितना आ गया, 4 आ गया। सेम अगर यही काम T2 टेम्परेचर पे अप्लाई करेंगे तो T2 टेम्परेचर पे स्टार्टिंग में ये 6 था, ये 0 था, 6 माइनस एक्स और ये x, यहाँ T2 टेम्परेचर पे x की वैल्यू 2 आ गई, तो ये कितना हो गया x is equal to 2, तो ये तो कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। अलग अलग टेम्परेचर पे रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बारे में गिवन है, डेल्टा जी के बारे में गिवन है, तो simple delta G is equal to minus R T L N K. यहाँ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ले सकते हैं और यहाँ भी इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए delta G is equal to minus R T L N K, delta G one not equal to minus R T L N, minus R T L N अपने पास देखा तो के की वैल्यू कितनी आ गई फोर बाई टू, के की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर बाई टू हो जाएगी, तो के की वैल्यू फोर बाई टू हमने यहाँ पुट कर दी। Delta G two equal to minus R T L N two divided four by four, देखो कितनी आ गई टू डिवाइडेड बाई फोर, के इक्विलिब्रियम की वैल्यू होगी टू डिवाइडेड बाई फोर, तो टू डिवाइडेड बाई फोर को अपन ने यहाँ अप्लाई कर दिया। अब delta G two minus delta G one minus R T one by two, simplify R T L N K two, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये अपने पास 2 आ जाएगी, थोड़ा 2 आ जाएगी। इसको सोल्व करेंगे तो यहां से x की वैल्यू कितनी आ रही है, x की वैल्यू 8 आ रही है, तो आंसर कितना हो जाएगा 8 आंसर अपने पास हो जाएगा, ये अपने पास आंसर हो जाएगा इसका 8 आंसर हो जाएगा। ओके नेक्स्ट
ये लो, the total number of sp2 hybridized carbon atom in the major product P, a non heterocyclic compound, मतलब नॉन साइक्लिक कंपाउंड है ये, ठीक है। और रिएक्शन आपको दी हुई है। ये वाला चार साइनाइड लगाए, L I L H four क्या करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट है। एसिटोफिनोन एक्सेस में दिया, पी बोला है। ये रिएक्शन पहले ये साइनाइड का रिडक्शन करवा दिया तो एमीन बनेगी, फिर एमीन की रिएक्शन कार्बोनिल कंपाउंड से, एमीन की रिएक्शन कार्बोनिल कंपाउंड से इनामीन बनती है, आपको पता होगा, अमोनिया डेरिवेटिव के साथ रिएक्शन दी हुई है। तो देखो कैसे होगी रिएक्शन। पहले L I L H four excess में दिया हुआ है एच टू, तो हर साइनाइड का क्या हो जाएगा, रिडक्शन हो जाएगा, C H two N H two, C H two N H two, C N H two. फिर एसिटोफिनोन आपको एक्सेस में दिया हुआ है, तो ये जो प्रोडक्ट बनाना वो कुछ ऐसा बना है, एन एच टू, ये N H two, N H two. Mechanism तो यहां बताने की जरूरत मेरे हिसाब से लग नहीं रही है कि सी डबल बॉन्ड ओ और ये P H C H three और यहां से एच टू बाहर हुआ है, फिर यहां से भी P H C C H three double bond O, यहां से भी एच टू बाहर हुआ है, फिर C double bond O P H C H three, यहां से भी एच टू बाहर हुआ है, एच टू बाहर हुआ है सॉरी, और यहां से डबल बॉन्ड ओ और ये P H C H three, यहां से भी एच टू बाहर हुआ है। तो प्रोडक्ट बना ये वाला। अब मैंने पी एच को ओपन कर दिया, बेंजीन रिंग है ये। हमसे पूछा total number of sp2 carbon कितने हैं, तो देखो मैं जिनको स्टार कर रहा हूं, S carbon double bonded carbon sp2 होता है, ये sp2 है, ये sp2 है, ये sp2 है, ये sp, जी वापस से कंटिन्यू करते हैं। sp2 कार्बन है तो सिक्स तो बेंजीन रिंग के हो गए, एक कार्बन ये हो गया, तो यहां पे अपने पास सेवन है और वही सेवन यहां पे है, वही सेवन यहां पे है और वही सेवन यहां पे है। तो टोटल sp2 कार्बन जो पूछे हैं वो होंगे 28। सिंपल क्वेश्चन, रिएक्शन के बाद आपको बॉन्डिंग की तरफ लेके चला गया। Next question, section 4 matching list set है।
ये पी ब्लॉक से क्वेश्चन दिया गया था, बहुत सिंपल एनसीईआरटी की सारी की सारी एनसीईआरटी की रिएक्शन है। जैसे पी टू ओ थ्री से अपन ने एच टू ओ की रिएक्शन कराई तो यहाँ अपने पास क्या बनेगा, एच थ्री पी ओ थ्री बनता है। देखिए बेटा ये किसका एनहाइड्राइड है, ये प्लस थ्री का है तो प्लस थ्री एसिड बनेगा। यहाँ बात करें फेमस रिएक्शन है एनसीईआरटी की, यहाँ पर क्या बनेगा, फॉस्फीन प्लस फॉस्फीन बनता है plus N A H two P O two का फॉर्मेशन होता है। यहाँ बात करें P O C L three plus C S three C O O C L बनता है, जबकि यहाँ बात करें अपन S three P O four का फॉर्मेशन होता है plus A G plus एच एन ओ थ्री बनता है। अब देख लेते हैं अपन इनमें कौन सा कौन सा है। देखो P two O five plus three H two O S three P O three बनता है, तो एस थ्री पी ओ थ्री ये दे रखा है, तो अपना आ जाएगा पी का सेकंड आ जाएगा, पी का सेकंड बेटा दो में दे रखा है, तो ये ऑप्शन अपना करेक्ट गलत हो गया, ये ऑप्शन भी अपना गलत हो गया, अपने पास ए और बी ऑप्शन ही बचे हैं। नेक्स्ट बात करें P four plus three N S N U H plus H two O, ये क्या बनेगा, यहाँ फॉस्फीन बन रही है और सोडियम हाइपोफॉस्फाइट बन रहा है, तो अपने पास तीसरा आ गया, तो क्यू का क्या आ जाएगा तीसरा, क्यू का तीसरा एक ही ऑप्शन में है, ये इसमें भी है क्यू का तीसरा बेटा, इसमें भी ये दो तो कैंसिल हो गए थे, ठीक है। तो ये P का टू, P का टू इसमें भी है, P, Q का थ्री, Q का थ्री इसमें भी है। नेक्स्ट बात करें PCl5 की रिएक्शन इससे कराते हैं तो क्या बन रहा है POCl3 और ये बन रहा है, ये तो नहीं बनेगा, तो POCl3 ये रहा, तो P का आ जाएगा, R का आ जाएगा अपने का फोर, R का फोर यहाँ भी दे रखा है, यहाँ, यहाँ वन दे रखा है, तो अपना आंसर आ गया बेटा फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट का देख लेते हैं, एस थ्री पी ओ टू है, इसकी ए जी एन ओ थ्री के साथ रिएक्शन करा रहे हैं तो क्या बन रहा है एस थ्री पी ओ फोर बन रहा है, तो इसका पांच आ जाएगा, एस का पांच दे रखा है तो अपना आंसर आ जाएगा डी, ठीक है बेटा। पी, ये पी ब्लॉक की सारी रिएक्शन थी, एनसीईआरटी की रिएक्शन है सारी की सारी। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, ये कोऑर्डिनेशन से क्वेश्चन पूछा गया था बेटा, इसमें अपन सीएफ कोऑर्डिनेशन में सीएफटी के बारे में बात करी हुई है। यहाँ देखें इसमें प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट दे रखी है, कितने दे रखी है प्लस टू, प्लस टू में यहाँ कितना होगा डी सिक्स होगा, वीक फील्ड लिगेंड है, हाइब्रिडेशन आएगा एस पी थ्री डी टू आएगा, एम एन है प्लस टू दे रखा है तो क्या आएगा डी फाइव आएगा, हाइब्रिडेशन वीक फील्ड लिगेंड है एस पी थ्री डी टू आ जाएगा। कोबाल्ट के लिए बात करें स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है प्लस थ्री है, क्या है प्लस थ्री, डी सिक्स आ जाएगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है D two S P three hybridization आएगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, F E C L four plus three है बेटा, क्या है प्लस थ्री, तो यहाँ भी डी फाइव आएगा, पर यहाँ देखो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है चार है, तो यहाँ एस पी थ्री हाइब्रिडेशन आएगा, कौन सा एस पी थ्री। बात करें यहाँ C O C L four minus two plus two है, तो यहाँ क्या आएगा बेटा डी सेवन आ जाएगा, क्या आ जाएगा डी सेवन आ जाएगा, और यहाँ भी एस पी थ्री अपने पास हाइब्रिडेशन आएगा। अब चेक कर लेते हैं अपन, पी में दे रखा है कि टी टू जी में सारे हैं, ऐसा कब आएगा जब स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड हो, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड यहाँ एक ही जगह मिल रहा है इन ऑक्टाहेड्रल में, ये ऑक्टाहेड्रल मिलेगी और ये दोनों क्या मिलेंगे टेट्राहेड्रल मिलेंगे। ऑक्टाहेड्रल में क्या होता है, इनको क्या बोलते हैं इजी, इनको बोलते हैं टी टू जी, और इसमें क्या होता है इसमें तीन ऊपर रहते हैं और दो नीचे रहते हैं, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं ई, इनको बोलते हैं टी टू, ठीक है बेटा। अब देखते हैं पी में क्या दे रखा है, तो पी का आ जाएगा अपने पास स्ट्रॉन्ग फील्ड तीन, पी का तीन, ये तो इसमें तो है नहीं और इसमें भी है नहीं, तो ये दोनों में बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात कर रहा है T two G three and E G, total पांच इलेक्ट्रॉन है, पांच इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कहाँ दे रखे हैं इसी में दे रखे हैं, यहाँ तो छह आगे वीक फील्ड लिगेंड में ऑक्टाहेड्रल तीन ही तो है अपने पास, इनमें देखे क्यू में टू, क्यू में टू, तो ये क्यू में टू यहाँ भी है और क्यू में टू यहाँ भी है। फिर नेक्स्ट देखना पड़ेगा, देखिए यहाँ देखो ई पहले लिख रखा है और फिर टी टू बाद में लिखा था, मतलब टेट्राहेड्रल है ये, तो ई में दो और टी में तीन है, तो ऐसे ये दोनों ही टेट्राहेड्रल टोटल, टोटल कितने हैं, पांच हैं, तो ये तो होगा नहीं, तो इसका क्या होगा, चार होगा। आर का फोर, आर का फोर इसमें सही है, इसमें आर का फाइव दे रखा है, ये रॉन्ग हो गया, ठीक है, अपना आंसर आ गया डी, ठीक है, अपना आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट बात करते हैं, दिखा भी रखा है बेटा कि ये कब बनेगा, स्ट्रॉन्ग फील्ड में, ये वीक फील्ड में, ये टेट्राहेड्रल है, वीक फील्ड में बनेगा अपने पास। यहाँ भी ये दिखा रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, और ये क्या दिखा रखे हैं इनमें, इनमें हाइब्रिडेशन दिखा रखा है, इनका बता रखा है आपको। नेक्स्ट बात करते हैं,
ये वाला, ये अच्छा क्वेश्चन है, मतलब अच्छे का मतलब ये नहीं है कि डिफिकल्ट है, मतलब कंसेप्ट चेक कर रहा है अगला। ये match the reaction in list first list with the features of the their product in list second and choose the correct option. मतलब आपको ये दिया है कि वन ब्रोमो टू इथाइल है ना, और यहां लिखा हुआ है माइनस, मतलब सिंगल स्टीरियो सिंगल एनांशियोमर है। इसका मतलब क्या हुआ, सिंगल एनांशियोमर है। एक्वस NaOH के साथ रिएक्शन करवाई, SN2 रिएक्शन करवानी है और बोलाना है कि जब प्रोडक्ट बनेगा उसकी स्टीरियो क्या रहेगी। ऐसे सेकंड में ये वाला SN2 बाकायदा लिख के दिया है, यहां भी SN2, यहां SN1 रिएक्शन करवानी है और स्टीरियो पूछा है कि क्या होगा और करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहां मैंने इसको सॉल्यूशन किया है। देखो पहले जो रिएक्शन है P जो दिया हुआ है उसमें नेगेटिव सिंगल स्टीरियो NaOH SN2, तो यहां पे रिएक्शन होगी ये बी आर ये बी आर, मतलब इस कायरल सेंटर के रिगार्डिंग ये L था या माइनस था, तो प्रोडक्ट बना ये। तो इस कायरल सेंटर पे तो रिएक्शन हुई नहीं, कायरल सेंटर तो अपना रिटेन रह गया, उस पे तो कोई थ्री डी अरेंजमेंट चेंज हुआ ही नहीं, साइड में रिएक्शन हुई है। जब तक कायरल सेंटर पे रिएक्शन नहीं होगी तब तक हमें इन्वर्जन ऑब्जर्व नहीं होगा। दैट मींस यहां पे retention in configuration same ditto यहां रिटेंशन होगा। SN2 में रिटेंशन हुआ है। अब बच्चे का गलत इसलिए में हो सकता है कि बच्चा सोचे SN2 में इन्वर्जन होता है, बट इन्वर्जन के लिए कंडीशन है कि वो कायरल सेंटर पे रिएक्शन होनी चाहिए, यहां कायरल सेंटर पे रिएक्शन नहीं हुई है। सेकंड आपको दिया वापस NaOH करवाया है, तो यहां पे देखो इसका ये कायरल सेंटर है, इस पे OH माइनस अटैक करेगा बैक साइड और Br बाहर होगा, तो यहां इन्वर्जन होगा, थ्री डी अरेंजमेंट चेंज होगा, इन्वर्जन इन कॉन्फ़िगरेशन, यहां इन्वर्जन होगा, क्यू में इन्वर्जन होगा। नेक्स्ट यहां पे बात करें एक्वस NaOH SN2 करवाइए, तो ये पहले कायरल सेंटर है, तो SN2 तो किससे होगी, कार्बोकैटायन से होगी, तो यहां पे ये वाला ये वाला, उसके बाद इधर इथाइल लगा हुआ है और इधर मिथाइल लगा हुआ है और ये कार्बोकैटायन बना। अब जो OH माइनस आएगा वो अबाउ द प्लेन भी आएगा, बिलो द प्लेन भी आएगा, मतलब मिक्सर ऑफ एनांशियोमर, या आप बोल सकते हो कि यहां पे आपके पास रेसेमिक मिक्सर बनने वाला है।
यहाँ पे रेसेमिक मिक्सर बनने वाला है, ठीक है। फिर यहाँ पे सिंगल एनाइंसोमर दिया हुआ है, ठीक है, मतलब इसका सिंगल एनाइंसोमर है। एक्वस NaOH वापस SN2 करवाई तो इस पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। यहाँ पे जब अटैक होगा Br का, Br बाहर आएगा तो जब OH आएगा तो वो अबाउ द प्लेन भी आएगा, बिलो द प्लेन भी आएगा। तो एक बार OH मैंने अबाउ द प्लेन लगाया, एक बार मैंने OH बिलो द प्लेन लगाया, तो इस सेंटर पे तो कॉन्फ़िगरेशन सेम है और यहाँ चेंज हुआ है। मान लो कि अगर माना कि इसका आर कॉन्फ़िगरेशन था तो यहाँ भी वो तो आर ही रहा है, यहाँ भी आर ही रहा है, बट आर के साथ एक बार यहाँ एस और एक बार आर माना है मैंने, तो आर एस आर आर मतलब मिक्सर ऑफ डायस्टीरियोमर, यहाँ पे अपने पास डायस्टीरियोमर बनेगा। तो ऐसे ऑप्शन को चेक करना है तो ऐसे ऑप्शन को अगर हम चेक करने जाएँगे तो बी आंसर सही आएगा। यहाँ पे देखो बी ऑप्शन में पी में टू, हमारे पास पी में टू मतलब रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन हुआ था, ये वाला बनेगा। क्यू में वन, क्यू में वन इन्वर्जन इन कॉन्फ़िगरेशन हुआ था एस एन टू में। यहाँ पे फिर आर में थ्री, एस एन वन और यहाँ मिक्सर ऑफ एनांटियोमर ये वाला, और इसमें पेयर ऑफ डायस्टेरोमर ये वाला। मतलब कंसेप्ट पूछा S N one S N two का, उनकी स्टीरियो के रिगार्डिंग क्वेश्चन है, स्टीरियो का यही क्वेश्चन है पूरे पेपर में, यही क्वेश्चन आया स्टीरियो का, जिसमें उसने इन्वर्जन रिटेंशन जो एनसीईआरटी में एक्सप्लेन किए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये नेम रिएक्शन एनसीईआरटी की बड़ी सिंपल सी क्वेश्चन है, है ना। The major product obtain from the reactions, भाई इस रिएक्शन में ये जो आगे आपको रिएक्शन दी हुई है इसमें क्या बनेगा, यहाँ एक प्रोडक्ट बनेगा। In list second are the reactant for the named reaction, वो किस रिएक्शन का रिएक्टेंट बनेगा, मतलब इन रिएक्शन में जो प्रोडक्ट आएगा वो प्रोडक्ट इनमें से किस रिएक्शन का रिएक्टेंट बनेगा। जैसे इटार्ड रिएक्शन है तो टोलुइन की रिएक्शन है तो टोलुइन जिसमें बनेगा वो इटार्ड रिएक्शन का रिएक्टेंट हो जाएगा। गाटरमान रिएक्शन है वो डायजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन आपने पढ़ी होगी, कॉपर क्यूप्रस हेलाइड की रिएक्शन एचएक्स से करवाते हैं तो हेलोजिनेशन होता है रिंग पे, ये वाली वेल नोन रिएक्शन। और गाटरमान कोच रिएक्शन, ये वाली रिएक्शन बेंजीन रिंग की रिएक्शन है, CO plus CO plus HCl की रिएक्शन AlCl3 से करवाते हैं तो एल्डिहाइड बन जाता है। रोजनमुंड रिएक् रोजनमुंड रिडक्शन, रोजनमुंड रिडक्शन की अगर हम बात करेंगे तो रोजनमुंड रिडक्शन कौन देता है, एसिटाइल क्लोराइड ये वाला देता है। तो इधर वो जो प्रोडक्ट बनेंगे वो उधर मैच करने हैं। तो पहले रिएक्शन हम देख लेते हैं। देखो फर्स्ट रिएक्शन ये थी acetophenone zinc amalgam concentrate HCl, सबको पता है कि क्लेमेंसन रिडक्शन है, एनसीईआरटी की नेम रिएक्शन है क्लेमेंसन रिडक्शन, जिसमें CO ग्रुप CH2 में रिड्यूस हो जाता है। तो इसमें फर्स्ट में तो ये बना है, तो ये तो किसी रिएक्शन का रिएक्टेंट हुआ नहीं है। यहाँ एनहाइड्रस AlCl3 ये रिएक्शन गया और ये Friedel Craft, Friedel Craft alkylation reaction हो गई, एल्काइलेशन।
और ये इटार्ड रिएक्शन देगा। ये कौन सी रिएक्शन देगा? इटार्ड रिएक्शन देगा। इटार्ड रिएक्शन आपको सबको पता होगा, C R O two C L two C H two का हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं तो एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाता है, इटार्ड रिएक्शन ये वाली है। फिर ये केमोनोफोर के O H S O C L two, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, सी एच थ्री को ऑक्सीडाइज करेगा कार्बोक्सिलिक एसिड में, तो पहले ये बनेगा सी ओ एच। इसकी रिएक्शन S O C L two से करवाऊंगा तो फिर ये रोजनमुंड रिडक्शन देगा। और रोजनमुंड रिडक्शन क्या है? P D B A S O four H two. Rosenmund पूछा नहीं अपन से, तो बोला कि किसका रिएक्टेंट बनेगा, तो ये एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। और ये N A N O two S C L, ये N H two S O D, N A N O two S C L diazonium salt बनेगा, गाटरमान रिएक्शन देगा, और वो सी यू एक्स और एच एक्स के साथ जहां एक्स बराबर सी एल और बी आर होगा और यहां पे हेलोजन जुड़ जाएगा, ये वाली गाटरमान रिएक्शन है। जिंक ये डीऑक्सीजनेटिंग एजेंट है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है, है ना। माइनस जेड एन ओ बाहर होगा, बेंजीन बनेगी, और बेंजीन की रिएक्शन C O plus H C L और A L C L three से करवाएंगे तो गाटरमान रिएक्शन होगी और एल्डिहाइड बनेगा। तो इसके अकॉर्डिंग अगर ऑप्शन चेक करते हैं तो ऑप्शन अपना डी सही आता है, पी में थ्री, क्यू में आर, आर में फाइव और एस में टू। तो ऑप्शन को चेक कर लेते हैं एक बार। पी में थ्री मतलब पी जो है वो बेंजीन, वो वाली ये इटार्ड रिएक्शन हो जाएगी यहाँ पे। क्यू में फोर गाटरमान रिएक्शन एनिलीन की रिएक्शन है। आर में फाइव फिनोल की रिएक्शन, गाटरमान कोच रिएक्शन, फिनोल से बेंजीन बनेगी उसकी रिएक्शन, और रोजनमुंड रिडक्शन अपने पास बन रहा है, वो बन रहा है इस रिएक्शन में, मतलब एस का टू। तो इजी क्वेश्चन, नेम रिएक्शन अच्छी तरह से आनी चाहिए। नेक्स्ट की बात करते हैं।